हाँ जी। <clears throat> Good morning to all of you. तो आज रिवीजन होगा हमारा, और सर क्या टॉपिक रिवीजन करवाने जा रहे हैं और स्पेशली कौन से अटेम्प्ट के लिए? अटेम्प्ट का बोलने की ज़रूरत नहीं है, ये है नवंबर 2023 के लिए, और जो चैप्टर है जिसका नाम है मर्जर। सिंपल चैप्टर है बिल्कुल, मर्जर एंड एक्विजिशन, और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। अप्रॉक्स कोशिश ये रहेगी कि दो घंटे में हम सारा कवर कर लें। और क्वेश्चंस कितने रहेंगे? सारे ही क्वेश्चंस रहेंगे, तो ये वाली चिंता नहीं है कि यार कोई क्वेश्चन छूट जाएगा। बहुत सारे बच्चे जो ऐस, उनको ऐसा लगता है वो खुद से बनाने की कोशिश कर रहे हो, तो भाई सारे ही क्वेश्चन से बना रहे हो तो फिर थोड़ी सी मुश्किल आएगी। रिवीजन में ये काम करना कि जो क्वेश्चंस आसानी से आपसे बन जाएँगे, देखते ही कैलकुलेटर चला के बन जाएँगे। एक बार क्वेश्चन रीड किया और समझ में आ गया कि यार ये क्वेश्चन कैसे बनना है, बात खत्म, उसको बनाने की जरूरत नहीं। कौन क्वेश्चंस कौन से बनाओगे जो देखकर हमें समझ में नहीं आ रहा कि इसको करना कैसे, उसको पेन उठाइए, कॉपी उठाइए और बनाने की कोशिश कीजिए। क्योंकि रटने का सेंस नहीं है कि यार हम क्वेश्चन रट लेते वापस बनाकर देखते, वापस बनाकर मत देखिए। रिवीजन का यही तरीका है कि कैलकुलेटर उठाना है, जो क्वेश्चन देखते ही हमको समझ में आ गया बन गया तो बन गया, जो नहीं बना या जो सोचने में टाइम लग रहा है उसको बनाकर देख लेते हैं, ठीक है। तो सर मर्जर एंड एक्विजिशन में क्या होता है? कुछ नहीं होता, बिल्कुल सिंपल है। एक कंपनी दूसरी कंपनी को खरीदने का सोच रही है, एक company A limited B limited को खरीदने का सोच रही है। तो सर खरीदे तो खरीदे या नहीं खरीदे, उस कंपनी को हम एक्वायर करें, अच्छी लैंग्वेज बोलिए सर, हाँ, उस कंपनी को हम एक्वायर करें या नहीं करें, ये डिसाइड करना होता है। दिस इज मर्जर दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से। पहला जिसका नाम मैं बोलूंगा परचेसिंग कंपनी या फिर एक्वायरिंग कंपनी, एक्वायरर कंपनी, जो बोलना है बोल सकते हो। मैं बोल रहा हूँ परचेसिंग कंपनी। मुझे सामने वाली कंपनी को खरीदना है तो उससे मुझे फ्यूचर में क्या फ़ायदा होने वाला है, फ़ायदा होने वाला नहीं है, एक्विजिशन, ये एक तो आपको किसके एंगल से बात करनी पड़ेगी, परचेसिंग कंपनी। दूसरा हमें किसके एंगल से बात करनी पड़ेगी, टारगेट कंपनी या वेंडर कंपनी, जो कंपनी बिक रही है। वो भी तो सोचेंगे यार कि हमारी कंपनी बिक रही है तो हमारे शेयर्स तो खत्म, तो उसके बदले में हमें शेयर्स मिल रहा है या उसके बदले में हमें कैश मिल रहा है, और वो सही मिल भी रहा है कि नहीं मिल रहा है, सामने वाली कंपनी के साथ हमें मर्ज होके कुछ फायदा होगा कि नहीं होगा, ये डिसाइड करना होता है।
ठीक है, तो हमें यहाँ क्या पढ़ना है कि यार एक है परचेसिंग कंपनी और सामने वाली कंपनी है टारगेट कंपनी, और ये डिसाइड करना है कि टारगेट कंपनी को खरीदना है तो डील किसमें की जाए। डील शेयर्स में भी हो सकती है कि मैं सामने वाली कंपनी के शेयर होल्डर को बोलूं कि सुनो भाई शेयर्स के बदले में शेयर्स ले लो, इसको बोलते हैं स्टॉक डील। दूसरा कैश में भी हो सकती है कि भाई एक काम करो अपने शेयर्स हटाओ और बदले में हमसे कैश ले जाओ, खत्म करो और ये कंपनी हमारी, एक ये भी तरीका हो सकता है। तो सिंपल टॉपिक है। टोटल मिलाकर मुझे इस टॉपिक में क्या-क्या पढ़ना है। एक तो मर्जर, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक, मर्जर। अगर मैं कहूँ कि ज़्यादातर टॉपिक यही है, यही मेन है, नाम ही मर्जर एक्विजिशन, जो लिखना है लिख लो, कॉर्पोरेट स्ट्रक्चरिंग वगैरह। डी मर्जर का एक ही क्वेश्चन है तो चिंता वाली बात नहीं, मतलब सर सारे क्वेश्चंस मर्जर के हैं, यस। और इस चैप्टर में एक बात यह है कि बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट, और रिपीट क्वेश्चन को करने का सेंस नहीं बनता, तो मैंने बहुत सारे क्वेश्चन इसमें होमवर्क दे क्योंकि रिपीट है यार, वही पोस्ट मर्जर ईपीएस वो मैं समझाऊँगा। और सर लेवरेज बाई आउट का एक ही क्वेश्चन है। और रेसिडुअल क्या है, रेसिडुअल कुछ नहीं है, जो बचे हुए क्वेश्चन कुछ में कुछ उसमें यूनिक बात होगी वो होगा। It means जो भी मेजर पार्ट है वो कौन सा है, मर्जर। सर ये सिनर्जी क्या होता है ये समझाऊँगा, तो अभी मैं सिनर्जी के विषय में बात ना करूँ तो ज़्यादा अच्छा, ये क्वेश्चन के साथ में पढ़ाऊँगा, ठीक। इस मैटर पे बात नहीं की, बात की जाएगी इस मैटर पे कि हमें अगर दूसरी फर्म को टेक ओवर करना है तो हमारे पास दो मेथड्स हैं, या तो हम स्टॉक में बात कर लें या तो हम कैश में बात कर लें। सर कैश डील और stock deal, yes cash deal का एक ही क्वेश्चन है, तो टोटल मिलाकर जो बात करेंगे वो बात करेंगे स्टॉक डील, ठीक। स्टॉक डील मतलब शेयर्स के बदले में शेयर्स। तो एक एग्जाम्पल लेते हैं, वो एग्जाम्पल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर वो एग्जाम्पल बन गया तो आगे दिक्कत नहीं होगी। अच्छा, स्टॉक डील में और एक बात है और वो क्या है, स्वैप रेशो। स्टॉक डील में स्टॉक डील क्या होता है ये समझाने की जरूरत नहीं है, सबसे है इंपॉर्टेंट है शेयर एक्सचेंज रेशियो या swap ratio. Sir swap ratio क्या होता है, हम सामने वाली कंपनी को खरीद रहे हैं तो उसके एक शेयर्स के बदले में हम अपनी कंपनी के कितने शेयर्स देंगे, this is swap ratio.
तो सर ये डिसाइड कैसे होता है? वैसे तो ये बैठकर डिसाइड हो जाता है सामने वाले, पर फिर भी कुछ बेसिस तो चाहिए ना यार। अब बैठकर डिसाइड होता है, नेगोशिएशन होता है, तो सर नेगोशिएशन के लिए भी कैसे हवा में थोड़ी नेगोशिएशन, कुछ तो चाहिए बेसिस। यस, तो एक एग्जाम्पल के तौर पे बोल रहा हूँ एमपीएस के बेसिस। सर ये क्या होता है? मैं कह रहा हूँ कि सामने वाली कंपनी के शेयर का प्राइस है पचास रुपए, मन से बोल रहा हूँ पचास रुपए, ठीक है। आप हो शेयर होल्डर और आपके शेयर का प्राइस है फिफ्टी रुपीज। ये किसका है सर? वेंडर कंपनी बोल सकते हो, टारगेट कंपनी बोल सकते हो, यस। और परचेसिंग कंपनी के शेयर का प्राइस है दस रुपए। सर इतना कम, मान लो दस रुपए, क्या फर्क पड़ा। अब मैं कहता हूं यार आपके एक शेयर के कितने का, फिफ्टी रुपीज का, तो फिफ्टी के बदले में मेरे पास से दस दस के कितने शेयर्स लोगे सर? फाइव। यस, कुछ थोड़ी ना, fifty divided by five, fifty rupees के शेयर के बदले में टेन टेन के कितने शेयर्स लोगे? Five. This is swap ratio. पांच शेयर दूंगा मैं उनके एक शेयर के बदले में। और हमेशा फॉर्मूला सिर्फ बैंक वाला क्वेश्चन आएगा उसको छोड़ के फॉर्मूला बन गया वेंडर पर value per share of vendor company divided by value per share of purchasing company, ठीक है। तो फॉर्मूला याद रखना, एमपीएस ऑफ वेंडर कंपनी, अगर बात किस पे है, अगर है मार्केट प्राइस के बेसिस पे। दूसरा ये भी होता है ईपीएस के बेसिस पे, मतलब सर, सर हमको मार्केट प्राइस से मतलब नहीं है, उस कंपनी की अर्निंग से मतलब है, तो वैसे कर लीजिए। और फॉर्मूला याद रखना, ऊपर हमेशा क्या रहेगा, वेंडर कंपनी, हमेशा vendor. Book value per share के बेसिस पे भी हो सकता है, यस। तो यहाँ हमेशा क्या रहेगा, ऊपर वेंडर कंपनी, ठीक। यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या सर? यहाँ तक कोई दिक्कत। अच्छा, वैल्यू क्या हो सकता है? वैल्यू बोले, ये वैल्यू लिख तो दिया मैंने वैल्यू पर शेयर, तो बोले वैल्यू क्या हो सकता है? बोले इंट्रिंसिक वैल्यू भी हो सकता है, ठीक है। Net asset value per share भी हो सकता है sir. Net asset value per share और इंट्रिंसिक वैल्यू पर शेयर एक ही बात है। बुक वैल्यू पर शेयर भी हो सकता है, अधिकतर बुक वैल्यू पर शेयर भी दे देता है क्वेश्चन में। सर ठीक है, अगर क्वेश्चन में बोला कि कैलकुलेट स्वैप रेशो और कुछ नहीं बताएं तो किस बेसिस पे काम करेंगे, इंपॉर्टेंट है, तो फिर हम एमपीएस के बेसिस पे काम करेंगे, ठीक है जी, ठीक है सर। तो sir asset, net asset value per share कैसे निकालते? सिंपल है, net asset value per share आज से नहीं निकाल रहे हो ना जाने, हम सीए इंटर से निकाल रहे हैं, कब से निकाल रहे हैं? Assets, net asset value, intrinsic value per share क्या है? अगर आज ही हम कंपनी बंद करते और सारी लायबिलिटी का पेमेंट कर दे, तो लास्ट में इक्विटी शेयर होल्डर को क्या मिलेगा। और आज ही अगर हम बंद कर दे, मतलब सारी एसेट्स बेचोगे, किस पे बेचोगे? मार्केट वैल्यू पे। आउटसाइड लायबिलिटी का पेमेंट करोगे, पेबल वैल्यू होना चाहिए, ये मार्केट वैल्यू लिखा, ठीक है। और प्रेफरेंस शेयर होल्डर का भी पेमेंट करेंगे और उसके बाद जो बचेगा divided by number of shares करेंगे, तो ये आ गया इंट्रिंसिक वैल्यू पर शेयर। दूसरा, बुक वैल्यू पर शेयर क्या होता है ये समझाने की जरूरत नहीं, ये हमने कई जगह पढ़ा है। Equity share capital plus reserve and surplus divided by number of equity share, इसको बोलते हैं बुक वैल्यू पर शेयर। ठीक है जी, हाँ सर। चलो बनाए क्वेश्चन, एग्जाम्पल से बात करते, थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट समझा, आखिर इसमें आता क्या है। जो जो भी आता अधिकतर अगर ये एग्जाम्पल कर लेते हैं तो आपका मर्जर का सेवेंटी परसेंट क्वेश्चन हो गए, समझ लो। इतना सिंपल है मर्जर। चलो समझते हैं कि क्या लिखा है एग्जाम्पल। लिखा A limited wants to take over B limited. पहली बात, जब भी शब्द आती है इस तरह से ए लिमिटेड, तो हमेशा मैं लिख देता हूँ, मुझे समझने में आसानी होती है। ये कंपनी है परचेसिंग कंपनी, यह है टारगेट कंपनी, या इसी को बोल सकते हो आप vendor company. Number of shares, number of shares, इस कंपनी में दस हजार शेयर्स हैं, इस कंपनी में दो हजार शेयर्स है, two thousand. Paid up value per share लिखा हुआ है, तो इसका मतलब ये है कि टेन थाउजेंड को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे, टू थाउजेंड को टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो इक्विटी शेयर कैपिटल आ जाएगा। सर ये तो क्वेश्चन में दिया रहेगा ना, बाई चांस नहीं दिया रहे तो, इसलिए मैं एग्जांपल को थोड़ा ढंग से पढ़ रहा हूँ, आराम से पढ़ रहा हूँ, धीरे धीरे बात करेंगे। और क्वेश्चन में रिजर्व एंड सरप्लस दिया, अगर इन दोनों को जोड़ दिया जाए, इन दोनों को, तो सर ये आ गया हमारा नेटवर्थ कितना, बारह लाख और twenty four thousand. Earning after tax दिया है one lakh fifty thousand and sixteen thousand. अगर, अगर ईपीएस निकल सकता है कि सर अर्निंग आफ्टर टैक्स दिया है, वैसे तो दिया है ईपीएस क्वेश्चन में, नहीं दिया होता तो अर्निंग आफ्टर टैक्स को डिवाइड कर देते हम नंबर ऑफ शेयर्स से, ईपीएस आ जाता। बिल्कुल सही। तो ये ईपीएस निकाला और ये भी twenty four thousand divided by two thousand, calculator भी चला लिया करो।
तो बारह, सॉरी नहीं सर, सिक्सटीन थाउजेंड, तो आठ ही रुपये आएगा। एमपीएस दिया हुआ है वन फिफ्टी थर्टी टू। एक रेशो काम आएगा जनरली, जिसका नाम है प्राइस, प्राइस ऊपर प्राइस नीचे अर्निंग, कॉन्सेप्ट डिस्कस हो चुका, price earning ratio. तो प्राइस अर्निंग रेशो सर ये आ गया, ठीक है। तो ये टेन टाइम्स है और ये फोर। नेटवर्थ मैंने पहले ही बता दिया था। कभी कभी क्वेश्चन में बुक वैल्यू पर शेयर निकालना आ सकता, तो net worth divided by number of shares, तो ये आ गया book value per share. Calculate पहले नंबर पे मांगा है कि आपको निकालना है शेयर एक्सचेंज रेशियो, तो किस बेसिस? बोले एकाध बेसिस नहीं है, तीन बेसिस, बेसिस और क्या लिखा है वेट्स। बोले एमपीएस के बेसिस पे भी निकाल लेना, हमने कहा ठीक है। ईपीएस के बेसिस पर भी निकाल लेना, हमने कहा वो भी ठीक है। और बुक वैल्यू पर शेयर के बेसिस पर भी निकाल लेना, और जो भी आएगा उसका हम वेटेड एवरेज करेंगे, और जो आएगा उसके बेसिस पे हम नेगोशिएशन करेंगे सामने वाले से कि हम एक शेयर के बदले में कितना शेयर देंगे। चाहे एमपीएस करो, चाहे ईपीएस करो, चाहे बुक वैल्यू पर शेयर करो, फॉर्मूला क्या है? फॉर्मूला है सर वेंडर कंपनी ऊपर और परचेसिंग कंपनी नीचे। क्या हमें एमपीएस पता है? अगर मैं फॉर्मूले की बात करूं इस क्वेश्चन में, हाँ सर, तो क्या बनेगा 32 डिवाइडेड बाय 150। क्या ईपीएस पता है? यस सर, एट बाय फिफ्टीन। क्या बुक वैल्यू पर शेयर पता है? Yes sir, 12 divided by 120। तो यही किया होगा सबसे। तो सर ये किसके बेसिस पे निकाला? एमपीएस के बेसिस पे निकल गया, ईपीएस के बेसिस पे निकल गया, बुक वैल्यू पर शेयर के बेसिस पे निकल गया। और फिर फाइनली हमने क्या कर दिया, वेटेड एवरेज कर दिया। एमपीएस के बेसिस पे जो आया उसको वेट दे दिया और ये वेटेड आ गया और ये आ गया point three is to one. इसका मतलब सर एक के बदले में हम पॉइंट थ्री शेयर्स देंगे, एक के बदले में पॉइंट थ्री शेयर्स। सर अजीब सा नहीं लग रहा? लग रहा है, लग जाने दो। सर पॉइंट थ्री शेयर्स कैसे हो गए बेटे? वो फ्रैक्शन में आ-, होता नहीं है, पर हम ऐसे ही बोलते हैं। हम और दूसरे लैंग्वेज में कि यार हर तीन शेयर के बदले में एक शेयर देंगे, ऐसा भी बोल सकते थे, पर ठीक है ऐसे ही लिखा जाता है। सामने वाली कंपनी के एक शेयर के बदले में हम पॉइंट थ्री शेयर्स देंगे। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम है क्या? नहीं, यहाँ तक तो काम हो चुका।
आगे क्या मांगा है, तो फाइनली हो गया point three. Number of shares to be issued by A limited to share holder of B limited. चलो फाइनल हो गया कि एक के बदले में हम पॉइंट थ्री शेयर्स देंगे, ठीक है। तो आखिर कितने शेयर्स दोगे? तो भाई सामने वाली कंपनी में शेयर्स कितने हैं? सर सामने वाली कंपनी में नंबर ऑफ शेयर्स है टू थाउजेंड, तो बताइए कितने शेयर्स देंगे? सिंपल है, two thousand divided by point three, तो सिक्स हंड्रेड शेयर्स इश्यू। तो वही पूछा है, बताइए नंबर ऑफ शेयर्स कितने इश्यू करेंगे। फॉर्मूला लिखा है पर फॉर्मूले लिखने की जरूरत नहीं है, सीधा सीधा भी काम हो सकता है कि हम कितने शेयर्स इश्यू करेंगे, two thousand into point three, तो छः सिक्स हंड्रेड शेयर्स इश्यू करेंगे सामने वाले। ये पूछता है एग्जाम में, विश्वास नहीं होता यार ऐसे क्वेश्चन आते हैं सर। ठीक है जी, चलते हैं आगे। तो पॉइंट नंबर टू निकालना है पोस्ट मर्जर ईपीएस, मर्जर के बाद ईपीएस ये कैसे निकलेगा? तो सबसे पहले देखो सामने वाली कंपनी के अर्निंग आफ्टर टैक्स कितना था। सर सामने वाली कंपनी में अर्निंग आफ्टर टैक्स है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड हमारी कंपनी का, और सर सामने वाली बी लिमिटेड का भी तो हमारा ही हुआ, यस। तो टोटल देखा जाए तो one lakh fifty thousand plus sixteen thousand, total मिलाकर अब अर्निंग आफ्टर टैक्स हो गया one lakh sixty six thousand merger के बाद। और मर्जर के बाद नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं सर? हमारे तो टेन थाउजेंड है ही है, और इनके टू थाउजेंड मत ले लेना, टू थाउजेंड मत, क्योंकि हम कितने शेयर्स इश्यू कर रहे हैं, two thousand into point three, हम तो छह सौ शेयर्स इश्यू कर रहे हैं ना, तो अब टोटल मिलाकर हमारे टेन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड शेयर्स हो गए हैं। ठीक, आराम से हो जाएगा सर। और आंसर कितना आ गया, फिफ्टीन पॉइंट सिक्स सिक्स। ये क्या आ गया, पोस्ट मर्जर ई, ये भी हो। अब आ रहा impact on, impact on EPS due to merger and impact on earnings. Impact on earnings तो नहीं पूछता, इंपैक्ट ऑन ईपीएस पूछता, तो इसको ध्यान से करना पड़ेगा कि मर्जर से पहले ईपीएस क्या था, मर्जर के बाद ईपीएस क्या हुआ, और उसमें ईपीएस हमारा बढ़ा कि कम हुआ, और दोनों के एंगल से आपको बताना होता। ठीक है सर, देखिए क्या ध्यान से समझना, यही है, बस समझने की कोशिश करना।
अब बात करते हैं हम ए लिमिटेड ए लिमिटेड का मर्जर से पहले ईपीएस था फिफ्टीन रुपीस और मर्जर के बाद ईपीएस हो गया फिफ्टीन पॉइंट सिक्स सिक्स। इसका मतलब यार पॉइंट सिक्स सिक्स से क्या हो गया, बढ़ गया। बी लिमिटेड का मर्जर से पहले था ईपीएस आठ रुपए। अब ये मत बोल देना कि फिफ्टीन पॉइंट सिक्स सिक्स हुआ, नहीं, क्योंकि यार ये ईपीएस जो है ये कितने शेयर्स का है, एक, और इस ईपीएस के लिए हमें कितने शेयर्स देना पड़ रहा है, थ्री। याद है ना यार, भाई सेक्रीफाइस तो थ्री शेयर्स कर रहा, इक्विवेलेंट करना पड़ेगा उसको। इक्विवेलेंट के दो तरीके, या तो ये 15.66 वन बाय थ्री कर लीजिए, या तो एट इंटू थ्री कर लीजिए। इक्विवेलेंट ये दोनों को बराबर करना पड़ेगा। पहला तरीका है कि यार ये जो है इसके, ये जो कमाया जा रहा है ये तो तीन शेयर्स पे कमाया जा रहा है, बोलो ना हाँ हाँ, तो इसको भी मैं तीन शेयर्स के बराबर कर लूं, या तो इसको ऐसे ही रहने दूं एट और इसको मैं स्वैप रेशो से मल्टीप्लाई कर दूं, तब इक्विवेलेंट आ जाएगा। और जनरली ऐसे किया जाता है। ओके सर, इसलिए मैंने ये बात लिखी है कि 15.66 मतलब सर एक शेयर बराबर हो गया पॉइंट थ्री शेयर्स, यस एक शेयर्स बराबर हो गया पॉइंट थ्री शेयर्स। तो यहाँ पहले ईपीएस था आठ रुपए, अब है थ्री पॉइंट थ्री जीरो टू, तो ये क्या हो गया, ये डिक्रीज हो गया। मतलब यहाँ मुझे क्या निकालना पड़ेगा, मुझे निकालना पड़ेगा इक्विवेलेंट ईपीएस। बस यही बच्चों से गलती हो सकती है, बाकी इस टॉपिक में ऐसा कुछ नहीं कि गलती होगी। और इक्विवेलेंट ईपीएस कैसे निकालते, बोले पोस्ट मर्जर ईपीएस ले लेना और उसको स्वैप रेशो से मल्टीप्लाई कर देना। ठीक है सर, हो जाएगा, हो जाएगा बच्चों। आगे चले, इम्पैक्ट ऑन अर्निंग्स। अर्निंग्स की दिक्कत नहीं है, ये पूछता भी नहीं है, पर फिर भी कभी ऐसा पूछ लिया कि इम्पैक्ट ऑन अर्निंग्स बताइए, इसलिए। <clears throat> इसका अर्निंग्स पहले था पंद्रह लाख, अब कितना हो गया, मान लो दस हजार शेयर्स और एक शेयर का ईपीएस है, उन्हीं दस हजार शेयर्स की मैं बात करूंगा, ए लिमिटेड का दस हजार शेयर्स पर टोटल अर्निंग पहले कितना था, उन्हीं टेन थाउजेंड शेयर्स पे अब अर्निंग कितना हो गया, तो ये क्या हो रहा है, इंक्रीज। और इसका अर्निंग्स पहले कितना था, सिक्सटीन थाउजेंड, अब सिक्स हंड्रेड शेयर्स है इंटू फिफ्टीन पॉइंट सिक्स सिक्स, तो नौ हजार चार सौ का अर्निंग्स। आप इसको और एक तरीके से कर सकते हो, वो आपको पता है।
यार उन्हीं शेयर्स पे इन्हीं लोगों की बी लिमिटेड के पहले शेयर्स कितने थे, जितने भी थे 2000 इंटू किया तो 16,000 की अर्निंग्स थी, और अभी अर्निंग, अब वो टू थाउजेंड शेयर्स तो बचे नहीं, अब उनके पास तो 600 शेयर्स ही है। और एक सर ये इक्विवेलेंट कर दिया कि इस बार मैंने नंबर ऑफ शेयर्स को इक्विवेलेंट कर दिया, डजेंट मैटर, ठीक है, कभी पूछा नहीं इसलिए मैं इस मैटर पे ज्यादा बात नहीं। अब क्या बोल रहा है, अब सर पूछ रहा है पोस्ट मर्जर एमपीएस बताइए, मर्जर के बाद का MPS. Sir post merger MPS का फॉर्मूला क्या है? EPS into price earning ratio. तो सर मर्जर के बाद का प्राइस अर्निंग रेशियो दिया रहेगा कि हाँ जी, हमेशा दिया रहेगा। और सर भगवान ना करे नहीं दिया है तो, अगर नहीं दिया है तो बी लिमिटेड तो खत्म हो चुकी है, बस ए लिमिटेड बचेगी, इसी का प्राइस अर्निंग रेशियो यूज कर लिया जाएगा। इंपॉर्टेंट नोट है, जब जब भी पोस्ट मर्जर एमपीएस निकालना रहे तो मर्जर के बाद का प्राइस अर्निंग रेशियो दिया रहेगा, अगर नहीं दिया है तो हम ए लिमिटेड का प्राइस अर्निंग रेशियो यूज कर लेंगे। पर इस बार क्वेश्चन में दिया हुआ है तो मर्जर पोस्ट मर्जर ईपीएस हमको पता है, उसको हमने इससे मल्टीप्लाई किया तो 187.92 आ गया। अगर post merger price earning ratio नहीं दिया है तो क्या करेंगे? तो बोले हम प्राइस अर्निंग रेशियो यूज करेंगे, किसका इंपॉर्टेंट है, परचेसिंग कंपनी का जो मर्जर से पहले है वो मर्जर से पहले। इसके बाद क्या पूछेगा, इसके बाद इंपैक्ट ऑन एमपीएस, तो इंपैक्ट ऑन एमपीएस निकाल लेंगे। मर्जर से पहले एमपीएस कितना था 150, और मर्जर के बाद कितना हो गया सर 187, तो सर ये तो इंक्रीज हो गया एमपीएस। इसका तो कितना था 32, 32, और मर्जर के बाद 187 पर इक्विवेलेंट करना पड़ेगा 0.3 से मल्टीप्लाई, तो ये भी क्या हो गया इंक्रीज। जबकि ये दोनों इंक्रीज हो रहा है, ए लिमिटेड को भी फायदा बी लिमिटेड को भी फायदा है, तो सर मर्जर करना चाहिए कि नहीं, कर लेना चाहिए। मजा आया बस, और क्या पूछा, इंपैक्ट बता दिया। Calculate market value of A limited, इसको बोलते हैं मार्केट कैप। मार्केट कैप क्या होता है सर? मार्केट कैप मतलब number of shares into MPS. और कब पूछ रहा मार्केट वैल्यू, मतलब सर नंबर ऑफ शेयर्स तो बढ़ गया, पहले 10,000 था अब 600 और हो गया, तो 10,600 इंटू एमपीएस से मल्टीप्लाई करेंगे तो मार्केट कैप आ जाएगा, और उसका इंपैक्ट बोल रहा है तो वो भी कर लेंगे।
तो नंबर ऑफ शेयर्स है टेन थाउजेंड एट सिक्स हंड्रेड और one eighty seven point nine two से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ गया मार्केट कैप या मार्केट वैल्यू। अब यार मार्केट वैल्यू का इंपैक्ट पूछ रहा है सर, करना क्या, कुछ नहीं, जैसे अर्निंग मतलब सर उन्हीं दस हजार शेयर का पहले था मार्केट प्राइस फिफ्टीन लाख, अभी वही दस हजार शेयर्स है। अभी मैं बात पूरे ए लिमिटेड के सारे शेयर्स की बात नहीं कर रहा हूँ, टेन थाउजेंड टेन थाउजेंड का कंपैरिजन कर रहा हूँ। तो सर वन एटी सेवन, तो सर ये मार्केट कैप बढ़ गया, मार्केट वैल्यू बढ़ गया, इसका भी सेम करेंगे। और यहाँ six hundred into one eighty seven, six hundred क्यों किया, क्योंकि दो हज़ार के बराबर सिक्स हंड्रेड हो गया, इक्विवेलेंट ऑलरेडी कर चुका हूँ। ओके, तो यहाँ भी वैल्यू इंक्रीज हो गई, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं। लास्ट, और ये वाला पॉइंट जो मैं करवाने वाला जा रहा हूँ, ये पॉइंट अक्सर आता है। क्या पॉइंट है सर, अब ध्यान से समझना, ये वाला पॉइंट अक्सर, सर इतने सारे पॉइंट एक ही क्वेश्चन में आएंगे नहीं आएंगे, पर एग्जाम्पल में मैं कोशिश कर रहा हूं कि सब कुछ कवर करवाते हुए चलो, टेंशन खत्म हो जाए। Calculate swap ratio, swap ratio निकालना है सो that A limited का ईपीएस जो मर्जर से पहले था, मर्जर से पहले ईपीएस कितना सर, फिफ्टीन रुपीज। ऐसा स्वैप रेशियो बताइए कि मर्जर से पहले जो ईपीएस था मर्जर के बाद भी वही ईपीएस होगा। EPS before merger is equal to EPS after. दो तरीके हैं करने के, दोनों ही तरीके। हमसे पूछ क्या रहा है सर, ईपीएस किसका, ए लिमिटेड का, मर्जर से पहले जो था मर्जर के बाद भी वो होना चाहिए। सर मर्जर से पहले तो फिफ्टीन था शायद, तो पोस्ट मर्जर ईपीएस निकाला कैसे जाता है आखिर? कुछ नहीं, सिंपल है, दोनों की कंबाइंड अर्निंग हो जाता है और post merger number of shares, मतलब पहला वाला तो दस हजार हमको मालूम है और नए शेयर्स कितने इश्यू कर रहे हैं वही तो नहीं मालूम हमको, सामने वाली का स्वैप रेशियो नहीं मालूम ना यार। स्वैप रेशियो तो सर स्वैप रेशियो जो भी होता है, जैसे दो हजार शेयर्स थे और पॉइंट थ्री था तो हम पॉइंट थ्री से मल्टीप्लाई, अभी एक्स से मल्टीप्लाई कर लेंगे, हाँ तो भी चल जाएगा। और इन फॉर्मूले का आंसर कितना आना चाहिए, फिफ्टीन। एक तरीका तो ये है। तो हमने स्वैप रेशियो को क्या माना, एक्स, और काम किया।
और काम करने से आ गया point five three three one. तो दूसरा अल्टरनेटिव, दूसरा अल्टरनेटिव जब जब भी ऐसा बोलेगा कि swap ratio EPS, EPS equal होना चाहिए मर्जर से पहले और मर्जर के बाद, तो हम अल्टरनेटिव तरीके से बोलेंगे। अगर बोलेगा ईपीएस शुड बी मेंटेन, तो आप स्वैप रेशो ईपीएस के बेसिस पे निकाल लेना, दैट्स इट, आंसर वही आएगा। तो नंबर मिलेगा कि हाँ जी नंबर मिल जाएगा, टेंशन मत। चले जी आगे। अब क्या रिक्वायरमेंट है सर, पढ़ लेते हैं, लास्ट बचा हुआ है। Calculate swap ratio so that EPS of B limited. अब ईपीएस ऑफ ए लिमिटेड की बात नहीं कर रहा है, अब बोल रहा है भैया मर्जर से पहले ईपीएस और मर्जर के बाद का ईपीएस एक जैसा होना चाहिए, लेकिन बात किसकी कर रहा है, बी लिमिटेड। बी लिमिटेड ये कह रहा है कि देखो भाई आप क्या कर रहे हो क्या नहीं कर रहे हो हमको मतलब नहीं, हमको इससे मतलब है कि मर्जर से पहले हमारा ईपीएस 8 था, यस, तो मर्जर के बाद भी 8 ही होना चाहिए, हमको कोई लॉस नहीं होना चाहिए यार ईपीएस में। मतलब सर क्या मतलब है, मतलब यह है कि वो ये कहना चाहते हैं कि देखो भाई हम नहीं जानते क्या करोगे, ये जो आपने इम्पैक्ट ऑन ईपीएस निकाला था ना, यहाँ तो हमारा 8 था ना, कुछ भी करो कैसे भी करो यहाँ 8 आना चाहिए। मतलब सर इक्विवेलेंट ईपीएस 8 आना चाहिए, हाँ हमको कोई लॉस नहीं होना चाहिए, वो ये मेंटेन करने के लिए बोला। बनाएँगे सर क्वेश्चन, चलो बनाते हैं ना। अब देखो कैसे निकाल, 15,000, 16,000, 10,000, 2,000 एक्स, ये निकलेगा सर पोस्ट मर्जर ईपीएस, और इसको मल्टीप्लाई करूँगा मैं स्वैप रेशो से। क्यों कर रहा है, क्योंकि मैं इक्विवेलेंट ईपीएस निकाल रहा हूँ, और आंसर आना चाहिए 8। मेरे ख्याल से समझ में आ गया। तो देखोगे तो आंसर उतना ही आया 0.53। अल्टरनेटिव आप ऐसे कर सकते। तो सर कहने का मतलब ये हुआ कि अगर वो बोलेगा ईपीएस मेंटेन रहना चाहिए, चाहे वो परचेसिंग कंपनी का बोल दे, चाहे वो वेंडर कंपनी का बोल दे, किसी के भी एंगल से बोले कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर वो कहेगा कि ईपीएस मेंटेन रहना रखना है, मतलब मर्जर से पहले का ईपीएस और मर्जर के बाद का ईपीएस सेम होना चाहिए, तो सीधी बात यह है कि हम फॉर्मूला लगाएँगे, स्वैप रेशो निकलेगा ईपीएस के बेसिस पे। यस, बस मैं यही कहना चाहता था, बाकी ठीक है। तो ये पहला एग्जाम्पल हमारा खत्म हो। टाइम लगना ही था क्योंकि इसमें मैं समझाते हुए काम कर रहा हूँ, आगे टाइम नहीं लगे।
क्वेश्चन नंबर सेवन, तो सीधा क्वेश्चन नंबर सेवन, सीधा क्वेश्चन नंबर सेवन नहीं, बीच में क्वेश्चन नंबर वन टू थ्री है वो करवाऊँगा, पहले क्वेश्चन नंबर सेवन इसलिए करवाया प्रैक्टिस। सर इसमें कुछ खास बात थी क्या? कोई खास बात नहीं थी। और इसमें कोई खास बात नहीं थी। और इसमें क्या था, EPS a listed company with self by means of stock swap. B Limited agree to plan under which A Limited offer the current market price. मतलब सर इसमें एमपीएस के बेसिस पर स्वैप रेशियो निकालना था, अभी तक तो मुझे यही समझ में। ठीक है सर, एमपीएस के बेसिस पे ही। सबसे पहले आपको क्या निकालना, आपको प्री मर्जर ईपीएस निकालना। तो सर ये तो आसान काम है, दिस डिवाइडेड बाय दिस करेंगे तो प्री मर्जर ईपीएस आ जाएगा, दिस डिवाइडेड बाय दिस करेंगे तो प्री मर्जर ईपीएस आ जाएगा। प्राइस अर्निंग रेशियो निकालना तो MPS divided by MPS divided by EPS करेंगे तो प्राइस अर्निंग रेशियो हो जाएगा। अब बोल रहा कि बी लिमिटेड का अगर प्राइस अर्निंग रेशियो टेन है, इसका अच्छा क्वेश्चन है, पहले समझना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, घुमाने वाला है, ठीक है ना सर। हम काम करते हैं और हम काम कैसे करेंगे, तो सबसे पहले चलो, तो मैं क्या कह रहा था आप सुनना ध्यान से। सर काम क्या करना है, काम ये करना है कि सबसे पहले जो मांगा, ये वाला पॉइंट की वजह से मैं क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूं, नहीं तो क्वेश्चन छोड़ देता, ठीक है सर। पहले मांगा है प्री मर्जर ईपीएस, मर्जर से पहले का ईपीएस, वो तो निकाल ही सकते हो, कैलकुलेटर है ना आपके पास, यस। तो सर दस लाख डिवाइडेड बाय चार लाख, तो सर ये आ गया टू पॉइंट फाइव, तो दो लाख पचास हज़ार डिवाइडेड बाय ये आ गया वन पॉइंट टू फाइव, ठीक है। और क्या मांगा है, price earning ratio, price earning ratio sir MPS divided by EPS, तो fifty divided by two point five, twenty, और twenty divided by one point two five, sixteen. मेरे ख्याल से पहले पॉइंट में कुछ था नहीं यार, यस फर्स्ट वाले पॉइंट में कुछ नहीं।
Sir two point five, one point two five और प्राइस अर्निंग रेशियो भी निकाल लिया होगा, प्राइस अर्निंग रेशियो भी यहाँ निकाल लिया होगा, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं, निकाल लेना price earning ratio. Price earning ratio मांगा था ना, यस, प्राइस अर्निंग रेशियो भी मांगा था, निकाल लोगे, ठीक है। पॉइंट नंबर टू इंपॉर्टेंट है, बस उसी की वजह से डिस्कस करो। अब सुनो क्या बोल रहा, अब सुनना क्या बोल रहा। लिखा है if B limited price earning ratio है टेन, बोले हमें बी लिमिटेड के इस प्राइस से मतलब नहीं है, हमारी नजरों से उसका प्राइस अर्निंग रेशियो टेन है, तो बताइए मार्केट प्राइस क्या होगा। वाह, ये तो सिंपल हो गया सर। तो सर एक काम करेंगे फिर तो one point two five to ten, उस हिसाब से देखोगे तो सर मार्केट प्राइस आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, यस ट्वेंटी फाइव। आगे क्या लिखा लो बताओ, एक्सचेंज रेशियो क्या होगा, किस बेसिस पे? बोले एमपीएस के बेसिस पे, और तो कुछ लिखा नहीं है। तो फिर एमपीएस सर ट्वेंटी लेंगे कि ट्वेंटी फाइव लेना पड़ेगा, ट्वेंटी फाइव डिवाइडेड बाय फिफ्टी लेना पड़ेगा, बस ये एक खास बात। और फिर पोस्ट मर्जर ईपीएस निकाल लेंगे। ओके सर, तो बस यही आपको समझना। तो ट्वेंटी फाइव नहीं आया था, गलत हो गया, ये आ गया था ट्वेल्व पॉइंट फाइव। ठीक है सर, तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव के हिसाब से काम करोगे, शेयर एक्सचेंज रेशियो निकल, एमपीएस एमपीएस, और ये निकल जाएगा हमारा स्वैप रेशियो। और स्वैप रेशियो के बाद क्या मांगा था, स्वैप रेशियो के बाद सर हमसे मांगा था पोस्ट मर्जर ईपीएस, तो number of shares to be issue निकल जाएगा, पोस्ट मर्जर ईपीएस निकल जाएगा। यस, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं। और बोल रहे ईपीएस सेम रहना चाहिए, तो सिंपल फॉर्मूले से हम काम कर देंगे। अब सुनो सुनो एक बात और समझ, आईसीएआई कैसे काम किया, आईसीएआई कैसे काम किया, प्लीज सुनना ध्यान से। वो क्या करता है, जब भी बोलेगा कि ईपीएस सेम रहेगा तो हम लोग ठीक है ईपीएस के बेसिस पे हमने स्वैप रेशियो निकाला, उसके बाद वो क्या करता, वो पोस्ट मर्जर ईपीएस भी निकाल देता। और it means वो कहता कि देखो यार ईपीएस के तो आंसर देखो हमारा टू पॉइंट फाइव जीरो आ रहा है। मैं क्या कहना चाहता हूँ काश आप समझ जाओ। सबसे पहले स्वैप रेशियो जब भी बोलेगा कि ईपीएस मेंटेन रहना चाहिए, स्वैप रेशियो ऐसे निकालोगे, EPS of vendor company divided by EPS of purchasing. इसमें कोई दिक्कत की बात है क्या? नहीं। लेकिन उसके बाद, उसके बाद हमेशा पोस्ट मर्जर ईपीएस निकाल लिया करो। स्टेप मार्किंग है तो यार एक आध नंबर एक्स्ट्रा मिलेगा या एक, एक आध नंबर काट लेगा, उसकी अपेक्षा दे दे। It means ये निकाल लिया करो और आंसर आ रहा है दो रुपये पचास। ठीक, हालाँकि बेवकूफी है पर निकालने में क्या दिक्कत है।
चलो जी, अब एक क्वेश्चन बनाने जा रहा है, क्वेश्चन नंबर थ्री। अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थ्री। अब सारे ही क्वेश्चन अच्छे, एक बार रीड करो question. The ABC Limited is company operating in software industry. It is considering the acquisition of XYZ. ABC हो गई परचेसिंग कंपनी और XYZ हो गई हमारी वेंडर कंपनी या टारगेट कंपनी, ठीक है। अर्निंग आफ्टर टैक्स दिया है nine lakh, two lakh forty thousand, number of shares दिया one lakh fifty thousand, sixty thousand और price earning ratio number of times, times में ही दिया रहता है फोर्टीन और टेन। अच्छा क्वेश्चन है भाई, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। ABC is planning to offer a premium of 25% over the market price of XYZ. बस यही एक पॉइंट है जिसकी वजह से मैं बोले ऐसा है सर कि वेंडर कंपनी के शेयर का प्राइस कितना है, प्राइस ही तो नहीं मालूम, एक बार प्राइस निकाल लेंगे तो अर्निंग से ये करो तो सर देखो नौ lakh divided by one lakh fifty thousand, ये आ गया हमारा ईपीएस इंटू फोर्टीन करोगे तो यहाँ शेयर का प्राइस आया एटी फोर और two lakh forty thousand divided by sixty thousand जो भी आए इंटू टेन, तो सर यहाँ शेयर का प्राइस आया फोर्टी रुपीज़, चालीस रुपये। उनका ये कहना है कि हम जब एक्स वाई जेड लिमिटेड को ऑफर करेंगे तो हम चालीस में बात नहीं करेंगे क्योंकि हमारी नज़रों से उस कंपनी के शेयर का प्राइस फोर्टी रुपीज़ नहीं है, उससे ज़्यादा है, ट्वेंटी फाइव परसेंट ज़्यादा है, प्लस ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो कितना ज़्यादा है, तो बोले फोर्टी प्लस ट्वेंटी फाइव परसेंट, बोले हमारी नज़रों से ये मार्केट प्राइस काम का नहीं है, हमारी नज़रों से फिफ्टी रुपीज़ हम मार्केट प्राइस लेकर चलेंगे और इस हिसाब से हम स्वैप रेशियो निकाल फिफ्टी मानकर, ठीक, तो फिफ्टी मान के निकाल लोगे, fifty divided by eighty four, answer आ गया पॉइंट फाइव नाइन, ऐसा कुछ आएगा, ठीक, या फिफ्टी डिवाइडेड बाई एटी फोर करके कर लेंगे वो। उसके बाद number of shares to be issued निकल जाएगा, उसके बाद पोस्ट मर्जर ईपीएस हो जाएगा सर, और इम्पैक्ट बताना है, तो फिर तो क्वेश्चन में कुछ नहीं है। क्वेश्चन में क्या खास बात थी इस क्वेश्चन में, बस यही बात थी, आपको यहाँ फिफ्टी लेकर काम करना। उसके बाद determine the post merger MPS, और बोले आ, अगर ये डिक्लाइन हो फिर तो हो जाएगा, क्वेश्चन में कुछ नहीं है, यस फिर तो रिपीट, ठीक है सर।
क्वेश्चन नंबर फोर। तो मैं ना आपको पूरा क्वेश्चन नहीं करवाऊँगा मर्जर में यार, अननेसेसरी हम ज़्यादा टाइम क्यों बर्बाद करें, जो की पॉइंट्स है वो डिस्कस करूँगा, अधिकतर क्वेश्चंस में वही होगा। तो चलते क्वेश्चन नंबर फोर पे का। बड़े क्वेश्चन नंबर फोर, यस। बोले B limited wants to acquire किसको? एस लिमिटेड। तो हम कौन हैं? बी लिमिटेड। हम किसको एक्वायर करने का सोच रहे हैं? एस लिमिटेड। और स्वैप रेशो दे दिया है, जबरदस्ती का टाइम पास नहीं करेंगे, तीन के बदले में टू शेयर्स, ठीक। मतलब सर ये हो गई हमारी परचेसिंग कंपनी और ये हो गई vendor company. Profit after tax दिया है, profit after tax four lakh fifty thousand और ट्वेंटी वन लैक्स, ठीक है। ये क्वेश्चन ही है, नंबर ऑफ शेयर्स दिया है तो भाई साहब ईपीएस उसने निकाल कर दे दिया, और नहीं भी दिया था तो हम निकाल लेते। प्राइस अर्निंग रेशियो दिया है, price quoted per share on BSE, तो इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करोगे तो एमपीएस भी दिया है, सब तो दिया है, तो मांग क्या रहा है पता नहीं। ओहो, बड़ा रिक्वायरमेंट है यार। Number of shares to be issued by B limited for acquisition of S limited. वो लोग कितने शेयर्स इश्यू करेंगे, तो आसान हो गया। सामने वाली कंपनी में नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं सर? सामने वाली कंपनी में वन लाख एटी थाउजेंड, तो one lakh eighty thousand into two by three, sir one lakh twenty thousand issue करेंगे, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। हमारी कंपनी में ऑलरेडी नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं? छः लाख, तो टोटल मिलाकर seven lakh twenty thousand share, तो one lakh twenty thousand. Post merger EPS मांगा, ईपीएस आफ्टर मर्जर मांगा, पोस्ट मर्जर ईपीएस, तो combine earning divided by number of shares. तो सर ये तो आ गया 3.54, इसमें कोई दिक्कत नहीं, होना भी नहीं चाहिए। फिर इक्विवेलेंट ईपीएस मांगा एस लिमिटेड का, तो sir share action S limited पता है ना यार, एस लिमिटेड मतलब ये इक्विवेलेंट मांगा है तो स्वैप रेशियो से मल्टीप्लाई कर देना जो भी पोस्ट मर्जर ईपीएस आया, तो 3.54 इंटू टू बाई टू पॉइंट थ्री सिक्स आ गया मेरे ख्याल से ये भी। और गेन और लॉस बोला तो मर्जर के पहले का ईपीएस कितना था सामने वाली कंपनी? सर मर्जर से पहले का था, पहले का था, पहले का था ईपीएस, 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 ईपीएस निकालना पड़ेगा, चार लाख पचास हजार divided by one lakh eighty thousand, तो मर्जर से पहले का था दो रुपये पचास पैसे, अभी कितना, तो सर ये तो लॉस हो गया या सर डिक्रीज हो गया, डिक्रीज कितने से हो गया, पॉइंट वन फोर से डिक्रीज। आगे क्या बोल रहे, what is the MPS, MPS मांगा है अगर प्राइस अर्निंग रेशियो सेम रहे। ईपीएस निकला था कि यस सर 3.54 और उसको मल्टीप्लाई किससे कर देना, 10 से, तो आंसर आ जाएगा एमपीएस। ये आ गया 35.40। ठीक, market value of merged firm, market value of merged firm, तो total number of shares into MPS. Sir ये आ गया मार्केट वैल्यू ऑफ मर्ज्ड। यहाँ तक कुछ समझाने वाली बात नहीं थी, अगर मैं यहाँ तक चाहता तो आपको इस क्वेश्चन को पक्का यहाँ नहीं डालता, सिर्फ इस क्वेश्चन को मैंने डाला है इस पॉइंट की वजह से। ये बोलना क्या चाह रहा है बस ये समझने की कोशिश। After the announcement of merger, अभी मर्जर हुआ नहीं है, मर्जर का अनाउंसमेंट हो गया, मर्जर का अनाउंसमेंट हुआ, इसकी वजह से एस लिमिटेड का शेयर 10% से बढ़ गया। वाह सर, पहले शेयर का प्राइस कितना था? तो पहले था सत्रह रुपए, नहीं पहले शेयर का प्राइस कितना था निकाला है कहीं? सर पहले शेयर का प्राइस था फोर्टी रुपीस। हाँ ये कौन सा क्वेश्चन आ गया, पहले शेयर का प्राइस कितना था, कितना था, हाँ प्राइस ही तो सर सत्रह रुपए, तो जैसे ही सत्रह रुपए पचास पैसे था शेयर का प्राइस, अनाउंसमेंट हुआ मर्जर का तो सत्रह रुपये पचास पैसे प्लस दस परसेंट, तो बढ़ के ये हो गया नाइनटीन पॉइंट फाइव, उन्नीस रुपये पच्चीस पैसे शेयर का प्राइस हो गया। मर्जर का अनाउंसमेंट हुआ और शेयर का प्राइस बढ़ गया, कौन बना और मैं खुश यार शेयर का प्राइस तो बढ़ गया। अगर मैं अब सुनना ध्यान से, अगर मैं रहने देता हूँ, एक मेरे पास दो ऑप्शन है, या मार्केट में शेयर का प्राइस बढ़ाना बेचो, बेचकर उन्नीस रुपये पच्चीस पैसे तो मिलेगा और उसको कहीं और लगा दीजिए, एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका है कि यार 19.25 रहने दीजिए, कल को क्या होगा, शेयर एक्सचेंज होगा, पर इक्वी-, इस पे हम इक्विवेलेंट ईपीएस तो कमाएँगे। इक्विवेलेंट ईपीएस कितना है सर, 2.36। अगर मैं इसको ऐसे ही रहना देता हूँ कंपनी में तो 2.36 रुपीस में कमाऊँगा, इस पर इक्विवेलेंट निकाला है तो परसेंटेज में बताओ कितने की कमाई है, 2.36 डिवाइडेड बाय 19.25 इंटू 100। उस हिसाब से देखा जाए तो अगर इसको मैं रहने देता हूँ, इसको बेचता नहीं हूँ, तो मेरी जो कमाई हो रही है वो कमाई हो रही है 12.26% होगी फ्यूचर में। ये इक्विवेलेंट ईपीएस निकला है। उसकी अपेक्षा मैं आज ही बे-, बेचकर बाहर निकल जाता हूं तो मेरा कुछ परसेंटेज दिया है कि यस कितने परसेंट की कमाई होगी, 14% की। तो सर मत रहो कंपनी, क्योंकि आपका परसेंटेज कम है। मार्केट में बेचकर मार्केट में कमाओगे तो 14% की कमाई होगी। तो आपको क्या करना चाहिए, आपको ऑफलोड द शेयर्स करके मार्केट में पैसा लगा देना चाहिए। यही वाला पॉइंट था जो पूछा था। ठीक है, ठीक है, समझा दिया हूँ मैं। ठीक है सर, बात समझ में आ गई। एक और टॉपिक आता है, वह है maximum exchange ratio and minimum exchange ratio. वो भी मुझे समझाना है, उसके लिए मैंने एक एग्जांपल करवाया, अक्सर आ रहा है आजकल, इसलिए। क्या टॉपिक है? Maximum and minimum exchange ratio. इस पर भी आजकल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैक्सिमम एंड मिनिमम। ठीक है, डिस्कशन करते हैं आराम से। चलो जी आगे बढ़े। यस, तो मैंने कहा कि मुझे डिस्कशन करना है मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो और मिनिमम एक्सचेंज रेशियो, इस पे क्वेश्चन भी आते हैं। एक्चुअली सर कॉन्सेप्ट क्या है, कॉन्सेप्ट मैं डिस्कस कर रहा हूँ, उतना मुश्किल कॉन्सेप्ट नहीं है। देखा, A limited wants to take over B limited, मतलब सर ये हो गया हमारा परचेसिंग कंपनी और ये हो गया हमारा vendor company. Number of shares दिए हुए हैं, नंबर ऑफ शेयर्स है 1 लाख और फोर्टी थाउजेंड नंबर ऑफ शेयर्स है, ठीक है। ईपीएस दिया है फिफ्टीन रुपीज़, नाइन रुपीज़, एमपीएस दिया है नाइन्टी और ट्वेंटी सेवन, तो इस हिसाब से प्राइस अर्निंग रेशियो आ गया 6 और 3। और नंबर ऑफ शेयर से ईपीएस को अगर मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो अर्निंग आफ्टर टैक्स दोनों का दिया हुआ है। एक बार मैं फिर भी अर्निंग आफ्टर टैक्स देख लेता हूँ, फोर्टी थाउजेंड इन।
नाइन। ठीक है, सबसे पहले बोला minimum exchange ratio acceptable by A limited, ये शब्द इंपॉर्टेंट है। अगर वो ये शब्द बोलेगा कि मिनिमम एक्सचेंज या मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो की ईपीएस शुड बी मेंटेन, तो मतलब ईपीएस के बेसिस पे फिर हमको ज्यादा दिमाग नहीं चलाना। अगर क्वेश्चन बोलेगा maximum exchange ratio acceptable by A limited, sir इसका मतलब क्या है? एक एक्सचेंज रेशियो कोई भी ले लेते, एक बात बताओ, एक्चुअल में मैं बात कर रहा हूं ए लिमिटेड के पॉइंट ऑफ व्यू से, जरा सुनना। किसी भी चीज की कीमत नेगोशिएशन कैसे होता है? नेगोशिएशन सर, नेगोशिएशन ऐसे होता है कि जो परचेसिंग कंपनी है वो खरीद रही है इसको, यस, तो वो ज्यादा से ज्यादा कितना देंगे, मैक्सिमम, मैक्सिमम निकालेंगे, भाई इससे ज्यादा हम नहीं दे सकते। और जो बेच रहा है, जो बेच रहा है वो कहता है कि भाई इससे कम में तो हमको बात नहीं बनेगी। बात समझने की कोशिश करो मैं क्या बोल रहा हूँ। बार्गेनिंग होती ही ऐसी है कि एक कहता है कि इससे ज्यादा हम देंगे कि नहीं, और दूसरा कहता है इससे कम हम लेंगे नहीं। ठीक है, कोई चीज बेची जा रही है तो अगर मैं परचेसिंग कंपनी हूं तो मेरे एंगल से बात होगी कि मैं मैक्सिमम कितना दे सकता हूं, और जो बेच रहा है वो उसके एंगल से बोल रहा है कि मैं मिनिमम इससे कम तो लूंगा नहीं। तो बात बस मैं इतनी सी बोल रहा हूं कि अगर बात आती है परचेसिंग कंपनी के एंगल से तो निकाला जाएगा maximum exchange ratio. It means maximum exchange ratio जो निकाला जाएगा वो किसके एंगल से, परचेसिंग कंपनी। और मिनिमम एक्सचेंज रेशियो किसके एंगल से निकाला जाएगा, वेंडर कंपनी के एंगल से। ठीक है सर, यहां तक तो बात खत्म है। अभी क्या, अभी बस टारगेट एक ही रखना कि एमपीएस में कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, दैट्स इट। यस, एमपीएस में फर्क नहीं। इट मीन्स अगर परचेसिंग कंपनी बोलेगी कि मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो क्या, बोले भाई मेरे शेयर का प्राइस प्री मर्जर एमपीएस है 90, तो पोस्ट मर्जर एमपीएस भी 90 रुपीज होना चाहिए मर्जर के बाद भी। और बी लिमिटेड वेंडर कंपनी बोलेगी कि यार मर्जर से पहले 27 था तो मर्जर के बाद भी 27 होना चाहिए, दैट्स इट. उससे मतलब हमारे मार्केट प्राइस में कोई डिक्रीजिंग नहीं, डिक्रीज नहीं होना चाहिए, दैट्स इट, खत्म। तो बात करें तो minimum and maximum exchange ratio, maximum exchange ratio, maximum exchange ratio is calculated from the point of view of purchasing company. ये तो बात मैंने समझ में बता दिया था। In maximum exchange ratio, MPS of purchasing company before merger should be same after merger. तो सर फॉर्मूला क्या लगाएंगे? फॉर्मूला सिंपल है और ये फॉर्मूला आता है। ये क्या है sir? Post merger earnings divided by post merger number of shares, और यही तो मुझे निकालना, तो इसको ले लिया मैंने एक्स।
ठीक है सर, इसको लिया है मैंने तो ये जो निकला, ये क्या निकला? Post merger EPS. Price earning ratio से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तभी तो प्राइस अर्निंग रेशियो कितना लिखा है कि कहीं कि सिक्स लेना है, प्राइस अर्निंग रेशियो कुछ नहीं दिया जाएगा तो यही वाला लेना होगा सिक्स। आंसर आ जाएगा और आंसर आ गया पॉइंट सिक्स इस टू। ऐसे ही किसका? Minimum exchange ratio. Minimum exchange ratio किसके पॉइंट ऑफ व्यू से बात होगा सर? ये बात होगा वेंडर कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू और वही है कि प्री मर्जर एमपीएस और पोस्ट मर्जर एमपीएस सेम होना चाहिए। याद रखना यहाँ जो बात होगी वो होगी इक्विवेलेंट एमपीएस। तो वही इसको एक्स मान लेना, इंटू सिक्स करना। और सर ये क्या है? यही तो है, याद रखना आपको इक्विवेलेंट एमपीएस निकालना होता है तो हमें यहाँ किससे मल्टीप्लाई करना होता है? स्वैप रेशियो, और आंसर आ जाएगा, ये आ गया पॉइंट टू सिक्स सेवन ठीक है, आएगा कॉन्सेप्ट उस समय हम कर लेंगे, बाकी क्वेश्चन में कुछ है नहीं है, आराम से। सर ये वाला क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन क्यों करवाया था आपने? कुछ नहीं, ऐसी प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन करवाया लिया था। इस क्वेश्चन पे क्या मांगा है? पोस्ट मर्जर ईपीएस मांगा है, इम्पैक्ट ऑन ईपीएस मांगा है। ये क्वेश्चन आपसे आराम से हो जाएगा, इस पे मैं टाइम खराब नहीं करूँगा। मेरे पास तो टाइम ही टाइम है, मैं तो इसको चार घंटे तक खींच लूँ, पर मैं जानता हूँ इस पर टाइम खराब होगा आपका, इस पर मैं आपका टाइम खराब नहीं। क्वेश्चन नंबर टेन पे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन अच्छा है। Question number ten, sir minimum exchange ratio और मैक्सिमम एक्सचेंज रेशियो वाला कोई क्वेश्चन होगा तो मैं करवा दूँगा। है वैसे क्वेश्चन, पर हो सकता है मैंने बच्चों को क्योंकि कॉन्सेप्ट समझा दिया तो होमवर्क दे दिया होगा, पर ठीक है देख लेते हैं। लिखा बीए लिमिटेड, सर हमको इस बुक का सॉफ्ट कॉपी चाहिए विद सॉल्यूशन, मिल सकता है क्या? डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, क्यों टेंशन ले रहा। तो लिखा बीए लिमिटेड और DA limited both the company operate in the same industry. ये क्वेश्चन अच्छा है, कई बार आया हुआ है, ठीक है। The financial statement of both the companies for the current financial year are as follows. Balance sheet दिया हुआ है, करंट एसेट, फिक्स एसेट और ये सब दिया हुआ है। Sales, COGS, GP, interest, earning after tax, tax, additional information में number of shares, dividend pay out ratio और market price per share. Sir speed से क्यों पढ़ा? क्योंकि ये क्वेश्चन आपके एक बार देखा हुआ होगा तो, नहीं तो फिर मुझे गहराई से पढ़ना पड़ेगा, उतना हमारे पास टाइम नहीं है गहराई से पढ़ने का। ये क्वेश्चन आपका देखा हुआ, मांग क्या रहा है जरा ये पढ़ते।
Assume that both companies are in process of negotiating a merger through exchange of equity share. ठीक है, बोले मर्जर करना चाहते हैं। You have been asked to assist in the establish equitable exchange term and required to. मांग क्या रहा भाई, ये बोलो ना यार, कहानी क्यों सुना रहे हो? बोले डिकम्पोज कीजिए, अलग अलग कीजिए, किसको? बोले शेयर की प्राइस को। बोले किस किस से? बोले EPS into price earning ratio. कहना क्या चाहता? बोले देखो एमपीएस जो बनता है, किधर एमपीएस? वो दो चीजों से मिलकर बनता है। कौन कौन सी चीज? बोले ईपीएस और प्राइस अर्निंग रेशियो। तो बोले निकाल कर बताओ ईपीएस और प्राइस अर्निंग, निकाल लेंगे। तो सर ईपीएस ईपीएस निकालना पड़ेगा, कहीं कुछ तो दिया होगा सर, ये दिया हुआ है अर्निंग आफ्टर टैक्स दो लाख दस हजार, और नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं भाई? नंबर ऑफ शेयर्स सर एक लाख है तो ईपीएस आ जाएगा, यस, और एमपीएस दिया तो प्राइस अर्निंग रेशियो भी आ जाएगा, वही काम किया होगा। ईपीएस आ गया, ठीक, एमपीएस दिया तो हमने प्राइस, मतलब हमने ईपीएस निकाल लिया दोनों का और प्राइस अर्निंग भी रेशियो भी निकाल लिया दोनों का। मेरे ख्याल से यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? ईपीएस और प्राइस अर्निंग रेशियो। और फिर बोले ईपीएस को भी सेग्रीगेट कीजिए, अलग है सर, करवा क्यों रहा वो मैं बाद में समझाऊंगा। बोले ईपीएस को भी अलग अलग कीजिए और उससे क्या निकालिए, रिटर्न ऑन इक्विटी और book value per share. Sir EPS का फॉर्मूला क्या होता है वैसे, या रिटर्न ऑन इक्विटी का फॉर्मूला क्या होता है? रिटर्न ऑन इक्विटी का फॉर्मूला होता है EPS divided by book value per share. ये पहले भी बताया हूं मैं आपको सिक्योरिटी। ईपीएस, क्या ईपीएस मालूम है? यस। क्या बुक वैल्यू पर शेयर मालूम किया जा सकता है? Yes sir. Book value per share कैसे निकालते हैं? Net worth divided by number of shares. Sir net worth ये दिखाई दे रहा है, यस, और divided by number of shares करेंगे तो बुक वैल्यू पर शेयर आ जाएगा। यस सर, ये आ गया नेटवर्थ, ये आ गया बुक वैल्यू पर शेयर, और फॉर्मूला रिटर्न ऑन इक्विटी का है तो ये मांगा था उसने, ये मांगा था और हमसे ये भी। चलो भाई ठीक है, आगे चले। पॉइंट नंबर वन में तो इतनी चीज मांगा था, पॉइंट नंबर टू में मांगा क्या? देखो क्या क्या निकाला उसने। ईपीएस मांगा सर, ईपीएस बिल्कुल गहराई से क्योंकि जरूरत पड़ेगी। अब सुनो, ईपीएस किसका ज्यादा है सर? हमारी कंपनी का ईपीएस ज्यादा, मैं इसको परचेसिंग कंपनी मान के चल रहा हूँ और इसको मैं मान के चल रहा हूँ vendor company. It means BA limited का ईपीएस ज्यादा है, बीए लिमिटेड का प्राइस अर्निंग रेशियो ज्यादा है, बीए लिमिटेड का बुक वैल्यू पर शेयर ज्यादा है और बीए लिमिटेड का रिटर्न ऑन इक्विटी भी ज्यादा है। आर और क्या मांगा? बोले क्या आप ग्रोथ रेट निकाल सकते हो? हाँ sir, B into R. B का मतलब क्या होता है? रिटेंशन रेशियो। आर का मतलब क्या होता है? Return on equity. क्या रिटर्न ऑन इक्विटी हमको पता है? यस। और क्या हमें डिविडेंड पे आउट रेशियो दिया हुआ है? यस। तो क्या इसकी मदद से हम रिटेंशन रेशियो निकाल सकते हैं? Yes sir. तो रिटर्न रेशियो यहाँ सिक्सटी परसेंट, फोर्टी परसेंट और आर से मल्टीप्लाई कर देंगे। Yes, dividend pay out ratio मालूम है, रिटर्न रेशियो आर से मल्टीप्लाई किया तो ये क्या आ गया? ग्रोथ। क्या ग्रोथ रेट भी बीए लिमिटेड का ज्यादा है? यस। तो बीए लिमिटेड का ईपीएस ज्यादा है, ग्रोथ रेट ज्यादा है, प्राइस अर्निंग रेशियो ज्यादा है, रिटर्न ऑन इक्विटी ज्यादा है, बहुत कुछ। मतलब यार ये कंपनी किसी भी एंगल से अच्छी कंपनी है बीए लिमिटेड। मांग क्या रहा है? Point number third, this is most important. Four और फाइव तो इजी है, थर्ड वाला मुझे समझाना है, इसी पे मेहनत करवानी है। पॉइंट नंबर, ठीक है सर, थर्ड पे बात हो जाए कि यस। पॉइंट नंबर थ्री में बोल क्या रहा, बोले based on expected operating synergy. Synergy का मतलब, सिनर्जी का मतलब सब बच्चों को पता है, हम दोनों मिलकर जब दोनों अलग-अलग कमा रहे, सिनर्जी का मतलब क्या होता है, एक रफली बात, मैं हूं परचेसिंग कंपनी, मैं कमा रहा हूं दो लाख, आप हो वेंडर कंपनी, आप अपना चला रहे हो, आप कमा रहे हो वन लाख। तो अगर देखोगे तो अलग-अलग देखोगे तो मैं टू लाख और वो वन लाख थ्री लैक्स, पर अगर दोनों मिल जाएँगे ना तो हो सकता है कि हमारा थ्री लाख फिफ्टी थाउजेंड कमाए। वैसे तो थ्री लाख होना चाहिए मर्ज करके, पर फिफ्टी थाउजेंड ज्यादा, तो जो फिफ्टी थाउजेंड ज्यादा है ना वो सिनर्जी है। अच्छा, मिलेंगे तो एक्स्ट्रा कमाएँगे। तो उसी ऑपरेटिंग सिनर्जी को ध्यान में रखते हुए बीए लिमिटेड को ऐसा लग रहा है कि डीए लिमिटेड में एक्चुअल इंट्रिंसिक वैल्यू ट्वेंटी रुपीज है। अब बच्चों का कहना सर इंट्रिंसिक वैल्यू तो हमने ऑलरेडी निकाला है, ऑलरेडी निकाला है, बोले अभी उसको भूल जाइए, वो तो इंडिविजुअल अलग-अलग निकाला। अब बोल रहा है कि ऑपरेटिंग सिनर्जी को ध्यान में रखते हुए हमको मालूम है कि सामने वाली कंपनी की वैल्यू ट्वेंटी रुपीज है। You are required to develop a range of justifiable equity share exchange ratio that can be offered by BA Limited to the shareholder of DA Limited based on your analysis in part 1 to 2. Would you expect the negotiation? Sir क्या बोल रहा है सुनो सर, सुनो, अंग्रेजी पढ़ने की जरूरत नहीं, बोल क्या रहा बस इतना बता दो। देखो भाई, सामने वाली कंपनी के शेयर का प्राइस एक्चुअल में कितना, अगर मैं इसके एक्चुअल प्राइस बोलूं सर, एक्चुअल प्राइस ये दिख रहा है फिफ्टीन और फोर्टीन। तो स्वैप रेशो की बात करें कि यस, Fifteen by forty MPS के बेसिस पर, फिफ्टीन बाय फोर्टी मतलब पॉइंट थ्री सेवन फाइव। भाई इससे कम में तो सामने वाली कंपनी मानेगी ही नहीं। क्यों? क्योंकि उनके शेयर का आज मार्केट में भाव कितना चल रहा है सर? पंद्रह रुपए, फिफ्टीन रुपीज। तो वो पंद्रह रुपए से कम में आपसे डील करने को तैयार ही नहीं होगी सामने वाले, क्योंकि यार देखो यार आप पंद्रह के हिसाब से पेमेंट कर रहे हो, ठीक है, उससे कम का करोगे तो मैं मार्केट में शेयर बेच दूँगा ना यार। मतलब मुझे मेरे शेयर का प्राइस, मैं डीए लिमिटेड में डीए लिमिटेड का शेयर होल्डर हूँ, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, तो मुझे मेरे शेयर पे फिफ्टीन रुपीज चाहिए चाहिए। अब बीए लिमिटेड ये वाली कंपनी सोच रही है यार सुनो यार, उस कंपनी को अगर हम एक्वायर करें तो फायदा है, और हमारे हिसाब से इस कंपनी के शेयर का प्राइस उनको बताते नहीं है, लेकिन हमको मालूम है कि यार पंद्रह रुपए यहाँ अंडर प्राइस है, एक्चुअल में इनके शेयर का प्राइस फिफ्टीन नहीं इससे ज़्यादा है, और हमारे हिसाब से इनकी वैल्यू ट्वेंटी रुपीज़ है। उस हिसाब से exchange ratio point five is to one हमको मालूम है, हम पॉइंट फाइव दे देंगे, दिस इज मैक्सिमम, इसके ऊपर नहीं देंगे क्योंकि हमारे हिसाब से बीस से बीस रुपए कीमत, और सामने वाला तो इससे कम में मानेगा नहीं। अब यार नेगोशिएशन होगा, मैं बैठूँगा, मैं कौन हूँ, बीए लिमिटेड का, और आप बैठे हो डीए लिमिटेड के, आप मुझे साफ साफ बोलोगे पॉइंट थ्री सेवन फाइव से कम में बात मत करना, और मुझे मन ही मान-, मालूम है कि यार पॉइंट फाइव इससे ऊपर मैं दूँगा नहीं। अब पूछ रहा है कि बताओ जब नेगोशिएशन होगा तो किस रेट के ज्यादा करीब होगा, इसके ज्यादा करीब होगा कि इसके ज्यादा करीब होगा, और वो किस बेसिस पे बताना कि पॉइंट नंबर वन में जो आपने काम किया है और पॉइंट नंबर टू में जो काम किया, जो कैलकुलेट किया, उसके जो एनालिसिस किया उसके हिसाब से बताओ। तो क्वेश्चन ये है कि भाई देखो, हम समझाएँगे कि देखो भाई कौन हो आप, डीए लिमिटेड के शेयर होल्डर, प्लीज आप इस पे मान जाइए। बोले क्यों माने, हम तो मार्केट में भी बेचेंगे तो फिफ्टीन का बिकेगा ही बिकेगा। क्या सुनो सुनो मेरी बात, आप हमारी कंपनी में आ जाइए ना यार, हमारी कंपनी में आ जाते तो प्राइस अर्निंग रेशियो ज़्यादा है हमारा, ठीक है, और भी देखोगे तो और चीज़ बता सकते हैं हम लोग, हमारी कंपनी में रिटर्न ऑन इक्विटी ज़्यादा है, हमारी कंपनी का ईपीएस ज़्यादा है, हमारी कंपनी का ग्रोथ रेट ज़्यादा है, तो आप तो खुश हो जाओगे हमारे साथ आ जाते हो। तो जो डील क्लोज होगी वो किसके पास क्लोज होगी, वो होगी point three seven five is to one पे क्लोज हो जाएगी, ठीक, ये पूछा था ये। तो ये maximum exchange ratio, minimum exchange ratio.
लिखा the negotiation term to be closer to lower exchange because EPS price earning ratio, ROA, book value per share and growth rate of BA Limited is more than TA Limited. That's it. अच्छा पॉइंट था। इसके बाद यार पोस्ट मर्जर ईपीएस निकालना, शेयर एक्सचेंज रेशियो दिया है और इम्पैक्ट निकालना है। ऐसे ही फिर शेयर एक्सचेंज रेशियो ये दिया हुआ है सर, तो शेयर एक्सचेंज रेशियो होना चाहिए किसके क्लोज, पॉइंट थ्री सेवन फाइव होना चाहिए, लेकिन एक्चुअल में डील फाइनल हो गई और डील कितने पे फाइनल हुई होगी, बोले point four is to one पे। तो बोले पोस्ट मर्जर ईपीएस निकालिए और इम्पैक्ट ऑन ईपीएस निकालिए, ये कर लोगे, और पोस्ट मर्जर एमपीएस निकालिए और इम्पैक्ट ऑन एमपीएस निकालिए, ये भी कर लो। अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में भी आया हुआ, तो प्लीज इस क्वेश्चन को पक्का पक्का कर लें। Question number fourteen, question number fourteen, The CEO of a company thinks that shareholder always look for EPS. ये लो भाई, बोले जो कंपनी के शेयर होल्डर्स है वो सिर्फ किसको पर फोकस करते हैं, तो इनका कहना सिर्फ ईपीएस टारगेट है भैया, इसके अलावा कुछ नहीं। और बोले ईपीएस मैक्सिमम होना चाहिए, ठीक है। अभी प्रॉफिट कितना है, अस्सी लाख, और प्राइस अर्निंग रेशियो है टेन पॉइंट फाइव, ठीक है। ईपीएस पर शेयर निकल सकता है। और हम दूसरी फर्म को खरीदना है, उसकी इनकम है फिफ्टीन पॉइंट सेवन फाइव और उसका प्राइस अर्निंग रेशियो है ten. What is the maximum exchange ratio which CEO should offer so that he could EPS at the current level? बोले ईपीएस सेम रहेगा, ईपीएस एक बार निकाल ले क्या, तो कैसे निकाला ईपीएस, अस्सी लाख और पंद्रह लाख पचहत्तर हजार दिया हुआ है, यस अस्सी लाख और पंद्रह लाख पचहत्तर हजार, प्राइस अर्निंग रेशियो से डिवाइड कर दिया होगा, नहीं एमपीएस दिया हुआ है कि फोर्टी टू और एक सौ पाँच, इस किधर से निकाली, अच्छा ये लास्ट में लिख, एमपीएस दिया है, अगर एमपीएस दिया है तो ईपीएस निकल गया होगा, एमपीएस दिया प्राइस तो ईपीएस निकल गया, और ईपीएस दिया है तो क्या नंबर ऑफ शेयर्स निकल गया, नंबर ऑफ शेयर्स, अर्निंग मालूम है, नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड किया आ गया नंबर, और ईपीएस मेंटेन रहेगा, मतलब ईपीएस डिवाइडेड बाय ईपीएस, तो आंसर आ गया two point six two five is to one, और पोस्ट मर्जर ईपीएस निकाल कर बता दिया। इस पॉइंट में दिक्कत नहीं, दूसरे पॉइंट का आंसर लिखा नहीं है पर अब करना पड़ेगा दूसरा पॉइंट। तो दूसरा पॉइंट कहाँ है इस क्वेश्चन, एक लोन वाला पॉइंट है जो हो, इस पॉइंट की मैं बात करूँ, ये मुझे समझाना। सीईओ कहता है कि भाई साहब ऐसा है, हम बोरो करेंगे पंद्रह परसेंट के हिसाब से और टारगेट कंपनी को बाय आउट कर लेंगे। मतलब मतलब यार आपको हम शेयर्स नहीं दे रहा, हम पैसा दे देंगे, बात खत्म। और इतना पैसा देंगे कि हमारा प्री मर्जर और पोस्ट मर्जर ईपीएस सेम होना चाहिए। तो देखो अब जुगाड़ कैसे करना, ध्यान से समझना बेटे, ध्यान से मेरी बात। अब मैं काम क्या कर रहा हूँ यार, ये तो चार ही होना चाहिए, चार, अर्निंग तो इतना ही रहेगा, यस, अस्सी लाख प्लस पंद्रह लाख पचहत्तर हजार, ninety five lakh seventy five. Yes sir, तो टोटल अर्निंग आ गई ninety five lakh seventy five. देख लेना आप कैलकुलेशन। और नंबर ऑफ शेयर्स ये नहीं आएँगे क्योंकि हम शेयर्स के बदले में शेयर्स नहीं दे रहे हैं। हमारे पहले शेयर्स बीस लाख थे, आगे भी बीस लाख ही रहेंगे, क्योंकि सामने वाली कंपनी में हमारे नंबर ऑफ शेयर्स नहीं बढ़ेंगे, सामने वाली कंपनी को हम कैश देंगे। तो सर यहाँ डिवाइडेड बाय क्या जाएगा, बीस लाख ही आएगा, बट माइनस करना पड़ेगा। अर्निंग्स है पर यार हम, हम जो सामने वाली कंपनी को पैसे दे रहे हैं ना, वो पैसे हम लोन लेकर दे रहे हैं, तो उस पर इंटरेस्ट तो देखना पड़ेगा, आफ्टर टैक्स ले लेना। सर कितने रुपए है सामने वाली कंपनी, सामने वाली कंपनी को कितना देना है वही तो हमको निकालना है। तो सर इंटरेस्ट कितना, इंटरेस्ट एक्स ले लो, और कोई ऑप्शन नहीं है, इंटरेस्ट माइनस करना पड़ेगा ना हमको। तो यहाँ मैं इंटरेस्ट कर ले लूंगा, यहाँ ये नहीं बताया है, यहाँ ये निकालना है कि कितना रुपए है, पंद्रह परसेंट है तो फिफ्टीन परसेंट क्या करना है, आप चाहो तो यहाँ आप एक्स ले लेना, एक्स आफ्टर टैक्स ले लेना, तो यहाँ वन माइनस कितना हो जाएगा, पॉइंट सेवन हो जाएगा, वन माइनस पॉइंट थ्री मतलब point seven zero x minus करेंगे तो सर एक्स निकल जाएगा। एक्स क्या निकलेगा, इंटरेस्ट का अमाउंट, यस सर, और इंटरेस्ट को अमाउंट को डिवाइडेड बाय फिफ्टीन परसेंट कर लेंगे तो काम आ जाएगा। मेरे ख्याल से कर लोगे ये, इसका सॉल्यूशन मैं दे दूंगा। मैं आपको एक बात बता दिया, नीचे नंबर ऑफ शेयर्स बीस लाख ही आएगा, प्लीज इसको देख लेना, देख लेना, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक शेयर कर दूंगा। मेरे टाइपिस्ट ने यहाँ जो भी किया वो उन्होंने सेकंड पॉइंट का आंसर नहीं लिखा है, पर प्लीज़ आप कर लोगे, मुझे पूरी उम्मीद। ठीक है, ठीक है, इसका आंसर डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, बुक उससे आप देख लें।
ठीक है सर, अगला क्वेश्चन करें। Yes, question number 23। Question number 23 अलग क्वेश्चन है, जितने भी अलग क्वेश्चन हैं सब मैं करवाने जा रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 20 लिखा टी लिमिटेड एक्वायर किसको कर रहा है? ई लिमिटेड। तो टी लिमिटेड एक्वायर कर रहा है E limited are in the same industry. The former is in negotiation for the acquisition of latter. मतलब सर टी लिमिटेड हो गई परचेसिंग कंपनी, ई लिमिटेड हो गई वेंडर कंपनी। ठीक है, और दोनों का इंफॉर्मेशन दिया है, दोनों के नंबर ऑफ शेयर्स दिया है। ये है परचेसिंग कंपनी, ये है वेंडर कंपनी। दोनों का इक्विटी शेयर कैपिटल दिया, डेट दिया हुआ है, 10% डिबेंचर है, 12.5% इंस्टीट्यूशंस लोन है और earning before interest depreciation and tax दिया। ऐसी अर्निंग जिसमें इंटरेस्ट भी माइनस नहीं हुआ, इबडा बोलते थे पर इन्होंने E B I D T A हम लिखते थे, इन्होंने ऐसा लिखा, कोई फर्क नहीं पड़ा। चले, और मार्केट प्राइस भी दे दिया है 220 और 11। ठीक है सर, अब यहाँ समझना टी लिमिटेड क्या बोल रहा है। T limited, T limited plans, जो टी लिमिटेड है भाई दो अलग अलग कंपनी है, हो सकता है परचेसिंग कंपनी अपने एंगल से बात करेगा और वेंडर कंपनी अपने एंगल से बात करेंगे, तो पहले बात करेंगे हम परचेसिंग कंपनी टी लिमिटेड। ठीक है सर, तो देखिए कि टी लिमिटेड क्या बोल रहा है। यस, टी लिमिटेड बोल रहा है कि हम ऑफर करेंगे किसको, ई लिमिटेड को, सारा बिजनेस खरीद लेंगे, होल बिजनेस। और हम बिजनेस की वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो लिख रहा है बिजनेस की जब वैल्यू निकालेंगे ना, तो जो अर्निंग बिफोर इंटरेस्ट डेप्ट जो भी है उससे 7 गुना ज्यादा ले लेंगे। वैल्यू कैसे निकालोगे, बोले जो भी इबडा है उससे इंटू 7 कर देना और इसमें से डेट माइनस कर देना, जैसा बोलेंगे वैसा करना, बस हमको कोई ज्यादा दिमाग नहीं चलाना। और वो निकलेगी बोले वैल्यू ऑफ बिजनेस, और जितनी भी वैल्यू निकलेगी हम उसको अपने शेयर्स इश्यू कर देंगे। किसके हिसाब से, मार्केट प्राइस, और हमारे शेयर का मार्केट प्राइस है 220 रुपये। किसकी बात है, यह है टी लिमिटेड की।
मतलब उन्होंने वैल्यूएशन का कुछ और तरीका बताया। ठीक है जी, हम तैयार हैं। अब बात किसकी करते हैं? ई लिमिटेड। ई लिमिटेड बोलते भाई इतना तामझाम नहीं, अब ई लिमिटेड अपनी बात बता रहा, बोले हमें चाहिए हर दो शेयर के बदले में एक शेयर, दो के बदले में एक, और बेसिस क्या रहेगा? बोले मार्केट प्राइस, मतलब दो के बदले में एक, तो जितने भी शेयर है मार्केट प्राइस से मल्टीप्लाई कर देना, वही आ गया वैल्यू ऑफ बिजनेस। और टैक्स का रेट है तीस percent. Calculate and show the following under both alternative, T limited के हिसाब से और ई लिमिटेड के। तो बोले पहले एक काम करो, टी लिमिटेड ने जो प्लान बनाया उसके हिसाब से आप ये सारी चीजें निकालिए और राउंडेड ऑफ करना है आपको दो डेसिमल प्लेसेस तक। काम करें जी। सबसे पहले बताइए नेट कंसिडरेशन कितना, मतलब वैल्यू ऑफ बिजनेस। तो देखो उन्होंने टी लिमिटेड के एंगल से जो भी एबिडा आया उसको सेवन से मल्टीप्लाई करना बोला है ऐसा। तो मतलब यार सामने वाली कंपनी का ये है, इसको सेवन से मल्टीप्लाई कर देना, कर दिया, और उसमें से बोले डेट माइनस कर देना। तो डेट कितना है सर? डेट है 240, वो भी माइनस कर दिया। तो ये आ गया बोल रहे हैं हमारा वैल्यू बिजनेस या नेट कंसिडरेशन हमको कितना। और बोले जब आप शेयर्स इश्यू करोगे तो किस रेट पे करना, जो बोले मार्केट प्राइस होगा। चेक करोगे मार्केट प्राइस कितना है सर? मार्केट प्राइस है 220, तो 220 से डिवाइड कर देना, इतने शेयर्स इश्यू हो। तो जो जो मांगा है वो हम काम कर। सबसे पहले क्या मांगा था? Net consideration, net consideration payable वो हमारा निकल गया, नंबर ऑफ शेयर्स भी निकल गया। अब बोले पोस्ट मर्जर ईपीएस निकालोगे, ये भगवान, पोस्ट मर्जर ईपीएस के लिए दोनों कंपनी का कंबाइन अर्निंग करना पड़ेगा, पर अर्निंग्स दे नहीं रखा है। आपको दिया क्या है? आपको दिया है एबिडा। तो अब इसमें से सबसे पहले हमको इंटरेस्ट माइनस करना पड़ेगा, डेप्रिसिएशन तो है नहीं है, टैक्स माइनस करना पड़ेगा, तब आएगा अर्निंग आफ्टर टैक्स, और दोनों को फिर हम क्या करेंगे, कंबाइन कर लेंगे। तो चलो पोस्ट मर्जर ईपीएस, एबिडा किया माइनस इंटरेस्ट किया तो ईबीटी आ गया, माइनस टैक्स किया तो अर्निंग आफ्टर टैक्स आ गया, और इन दोनों को आप जोड़ सकते ठीक है। और दोनों को जोड़ के जो आया divided by post merger number of shares किया तो ये आ गया पोस्ट मर्जर ईपीएस। अभी किसकी बात हो रही? अभी टी लिमिटेड प्लान के हिसाब से काम चल।
ठीक है सर, मार्केट प्राइस बोला, पोस्ट मर्जर मार्केट प्राइस बोला है भाई, तो मार्केट प्राइस तो हमको क्या करना पड़ेगा, हमें, हमें तो वो भी नहीं मालूम price earning ratio. Sir price earning ratio किसका लेना, प्राइस अर्निंग रेशियो कुछ नहीं बोला है तो टी लिमिटेड का ही लेना होता, पर प्राइस अर्निंग रेशियो के लिए हमें और डेटा चाहिए, हमें निकालना पड़ेगा प्राइस अर्निंग रेशियो। देखा पोस्ट मर्जर एमपीएस, जब भी प्राइस अर्निंग रेशियो नहीं दिया है तो यूज परचेसिंग कंपनी, उसका अर्निंग हमको मालूम है, उसके नंबर ऑफ शेयर्स मालूम है, तो ट्वेंटी आया और इसको ट्वेंटी से ही मल्टीप्लाई कर दिया। ट्वेंटी सर प्राइस अर्निंग रेशियो नहीं आया, ट्वेंटी आया ईपीएस, ठीक है। और प्राइस अर्निंग रेशियो होता एमपीएस, एमपीएस कितना था दो सौ बीस डिवाइडेड बाय ट्वेंटी, तो एमपीएस आया इलेवन टाइम्स, उसको ठीक कर लेना आप। आंसर आ गया टू टू सिक्स पॉइंट वन। इसके हिसाब से बात किया आपने अभी, अभी सर हमारा जो डिस्कशन चल रहा है वो टी लिमिटेड के हिसाब से चल रहा है। अब दूसरा क्या बोल रहा है, ई लिमिटेड बोल रहा है हमारे हिसाब से, और उसने क्या बोला था दो के बदले में एक शेयर्स देंगे, उस हिसाब से छह लाख के बदले में हमारा कितना शेयर्स इश्यू होगा सर, तीन लाख, और एक शेयर तो दो सौ बीस का है, तो नेट कंसिडरेशन आएगा हमारा ये, नंबर ऑफ शेयर्स तीन लाख ही आएगा। पोस्ट मर्जर ईपीएस निकाल सकते हो, पोस्ट मर्जर एमपीएस भी निकाल सकते हो, ठीक। बस कुछ था नहीं क्वेश्चन में, सिंपल क्वेश्चन था बस। वो एक कैश डील वाला क्वेश्चन प्लीज बना लेना कैसे भी करके, नहीं तो फिर वो रह जाएगा ना यार कि यार वो वाला पॉइंट छोड़ दिया था जबकि हमने मर्जर में सारा ही रिवीजन किया। अब हमारा दूसरा पॉइंट सर मर्जर ही चल रहा है कि मर्जर ही चलेगा। दूसरा पॉइंट क्या है सर, दूसरा पॉइंट ये है कि क्वेश्चन में आता है कुछ प्रमोटर्स होल्डिंग, कुछ आता है फ्री फ्लोट मार्केट कैप, वो सब समझना पड़ेगा कि क्या होता है प्रमोटर्स होल्डिंग, क्या होता है फ्री फ्लोट मार्केट कैप, ठीक है। तो इस एग्जाम्पल से वही चीज़ हम समझने की कोशिश करते हैं कि फ्री फ्लोट मार्केट कैप क्या होता है, प्रमोटर्स होल्डिंग क्या होती है, पोस्ट मर्जर प्रमोटर्स होल्डिंग कैसे निकाली जाती है, ये सब कुछ करने। बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, प्लीज़ कर लेना, इंपॉर्टेंट है। इस एग्जाम्पल्स में, एग्जाम्पल से हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अच्छा क्वेश्चन है।
A limited wants to take over B limited. A limited है, ये बी लिमिटेड है सर, ये हो गई purchase company, vendor company. Number of shares दिया हुआ है एक लाख और इसके चालीस हजार। ठीक है, मैं धीरे धीरे करूंगा, धीरे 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 करूंगा। इसका कैलकुलेशन आता है, यहाँ तो मैंने सब कैलकुलेशन करके दे दिया, पर आता वो एक क्वेश्चन के साथ डिस्कस करूंगा, पर आपको चीजों को धीरे धीरे करना पड़ेगा। तो नंबर ऑफ शेयर्स दिया है एक lakh, paid up value per share दिया टेन और हंड्रेड। अब यार नंबर ऑफ शेयर्स से मल्टीप्लाई कर देंगे हम पेड अप वैल्यू का, आंसर आ जाएगा शेयर कैपिटल दस लाख और चार लाख। रिजर्व एंड सरप्लस दिया है तो इन दोनों को ऐड करके नेटवर्थ आता है, आप भी जानते हो। और नेटवर्थ को अगर मैं डिवाइड करता हूँ नंबर ऑफ शेयर्स से तो sir book value per share आ जाता है, बिल्कुल सही। ठीक है सर, ईपीएस दिया है पाँच रुपए और दो रुपए। ईपीएस को अगर हम नंबर ऑफ शेयर से मल्टीप्लाई कर देते हैं, ईपीएस इंटू तो अर्निंग आफ्टर टैक्स आ जाता है। ठीक है सर, ये भी पता लग गया हमको। प्राइस अर्निंग रेशियो दिया है टेन टाइम्स, अगर EPS into price earning ratio multiply करें तो एमपीएस आ जाता है। ये सब क्यों करवा रहा हूँ, क्योंकि इनकी जरूरत पड़ेगी। ये तो हालांकि अभी दिया हुआ है क्वेश्चन में, तो दिक्कत। मार्केट कैप कैसे आता है सर? सर एमपीएस मालूम है और नंबर ऑफ शेयर से मल्टीप्लाई करोगे तो मार्केट कैप आ जाएगा। यस, और दूसरा मालूम है और एक तरीका मार्केट कैप, हाँ ये मार्केट कैप कैसे आता है, और एक तरीका तो अर्निंग आफ्टर टैक्स है क्या? यस, उसको मल्टीप्लाई कर दो प्राइस अर्निंग रेशियो से तो भी मार्केट कैप आ जाता है। सीरियसली सर करके देख लो ना भाई, प्रॉफिट इंटू सिक्स आ गया। ठीक है sir, promoters holding, sir promoters holding क्या होता है? अधिकतर क्या होता है कि कंपनी के शेयर्स, जैसे, अ, हमारा रिलायंस है, तो रिलायंस के कुछ शेयर्स जो होते हैं वो मुकेश अंबानी ने होल्ड करके रखा होगा। यस सर, वो फ्रीली ट्रेड नहीं होता, वो निकलते ही नहीं बाहर, वो जैसे होता है ना जमाखोरी नाम सुनोगे, मतलब उन्होंने अपने पास रख लिया, वो प्रमोटर्स का होल्डिंग। जबकि यार जो मार्केट बढ़ता कम होता है वो होता है फ्री फ्लोट मार्केट कैप से, डिमांड एंड सप्लाई वहां से क्रिएट होती है, प्रमोटर्स होल्डिंग से नहीं। प्रमोटर्स होल्डिंग तो यार वो फ्रीली ट्रेड ही नहीं होते, फ्रीली ट्रेड कौन से वाले होते हैं? अदर देन प्रमोटर्स होल्डिंग, उसको बोलते हैं फ्री फ्लोट मार्केट कैप।
मैंने आपको ये भी बताया था सेंसेक्स और निफ्टी और इनका जो भी किया जाता है वो फ्री फ्लोट मार्केट कैप का वेटेड एवरेज किया जाता है, वो काम की चीज़ नहीं। दो अलग अलग शब्द है, प्रमोटर्स होल्डिंग और जो फ्रीली ट्रेड होते हैं मार्केट में, इन सब का कैलकुलेशन पूछता है, कैलकुलेशन पूछता है, उसका बहुत ज्यादा कॉन्सेप्ट है नहीं है हम लोग। तो बोले ए लिमिटेड में प्रमोटर्स ने थर्टी परसेंट होल्ड करके रखा है, ठीक है, और सर बी लिमिटेड में फिफ्टी परसेंट प्रमोटर्स होल्ड करके रखे, ये दिया है, तो क्या नंबर्स में निकल सकता है? हाँ सर, एक लाख शेयर से थर्टी परसेंट होल्ड करके रखे तो थर्टी थाउजेंड शेयर्स हो गए, और फोर्टी थाउजेंड शेयर से प्रमोटर ने फिफ्टी परसेंट होल्ड करके रखा तो ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स हो गए, सिंपल है। तो, तो बता सकते हो free float market cap percentage में कितना है sir? Seventy percent, fifty percent. Number of shares में बता सकते हो कि ये सर थर्टी थाउजेंड, एक लाख में से थर्टी थाउजेंड प्रमोटर्स ने होल्ड करके रखा है, तो फ्रीली कितने ट्रेड हो रहा है? सेवेंटी थाउजेंड। सेम यहाँ होगा। क्या free float market cap rupees में बता सकते हो कि यस सर, आराम से काम हो सकता है। सेवेंटी थाउजेंड शेयर्स है, मल्टीप्लाई कर दो एमपीएस से, और ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स है, मल्टीप्लाई कर दीजिए एमपीएस से, आंसर आ जाएगा free float market cap, free float market cap. अब मांग क्या रहा, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे पहले बोल रहा है स्वैप रेशियो निकालो। किस बेसिस पे भाई? अगर कुछ नहीं बोला है तो, अगर कुछ नहीं बोला है तो किस बेसिस पर? एमपीएस बेसिस पर होता है। अब पता नहीं किस बेसिस पे वो मांग रहा, या एग्जाम्पल है तो मैंने किस बेसिस पे निकाला मुझको खुद को याद नहीं है। सिंपल सी बात है, कुछ नहीं बोला है तो एमपीएस के बेसिस पे, और एमपीएस के बेसिस पे हमने स्वैप रेशियो निकाल लिया, और एमपीएस ऑलरेडी निकला था हमारा ट्वेल्व बाय फिफ्टी। यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? आगे चले। इसके बाद पहला पॉइंट तो हो गया, पोस्ट मर्जर ईपीएस निकालो, निकल जाएगा। ट्वेल्व बाई फिफ्टी तो number of shares swap ratio कितना आया था? पॉइंट टू फोर। तो नंबर ऑफ शेयर्स कैसे आएगा सर? हमारी कंपनी में एक लाख है और ये twenty thousand into point two four कर देंगे, और कंबाइन अर्निंग तो हमको मालूम है ये है फाइव लाख एटी थाउजेंड, तो पोस्ट मर्जर ईपीएस निकल गया फाइव पॉइंट। यहाँ कोई दिक्कत की बात नहीं। Post merger MPS price earning ratio नहीं दिया है तो कौन सा वाला प्राइस अर्निंग रेशियो यूज करेंगे? यही वाला, तो बस मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर आ जाएगा। आंसर आ गया फिफ्टी पॉइंट नाइन। यहाँ तक भी कोई समस्या नहीं।
Market cap after merger, market cap भी निकल जाएगा। कैसे निकलेगा market cap? Sir total number of shares into MPS, MPS निकला हुआ है, नंबर ऑफ शेयर्स तो हमको मालूम है 1 लाख, ये 109600 ये निकला हुआ। इसमें भी कोई दिक्कत है क्या? इसमें भी कोई दिक्कत नहीं, यहाँ तक तो कोई दिक्कत वैसे भी नहीं, यहाँ से दिक्कत, ये वाले 3 पॉइंट ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इस पे मुझको टाइम लगाना लगेगा, टाइम लग जाने दो, इस पे टाइम लगना। पहले मांग रहा है book value per share, book value after merger, this is most important, most important जो हमको समझना है, इसको समझने में टाइम लगेगा। तो sir book value per share कैसे निकाला जाएगा, अब यहाँ समझना है बेटे, एक सिंपल तरीका है, बिल्कुल सिंपल, ज़्यादा दिमाग चलाना नहीं है, नंबर मिलेगा कि नहीं मिलेगा ये नहीं जानता, पर आंसर सही आ जाए। सर तो बुक वैल्यू पर शेयर कैसे निकालेंगे? बुक वैल्यू पर शेयर तो यार एक काम करो ना यार, इन दोनों का नेटवर्थ जोड़ दीजिए, तो 12 लाख और 4,50,000, यस, तो सर 12 और 4 16, सिक्सटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड लिख देते हैं सर, और नंबर ऑफ शेयर्स है 10, कुछ निकाला था हमने, हमने 109600, 109600, तो आ गया बुक वैल्यू पर शेयर। कहाँ बेकार में टेंशन ले रहे हैं, आ गया बुक वैल्यू पर शेयर और वो आ गया 15.05। ठीक, एक तो ये तरीका है, कुछ नहीं करना, पर इस पे नंबर मिलेंगे या नहीं मिलेंगे ये मैं नहीं जानता। तो दूसरा तरीका जैसे इंस्टीट्यूट करता, प्लीज इसको समझ लो, काम आएगा, एक नंबर भी मायने रखता। दूसरा तरीका जो इंस्टीट्यूट करता है, तो मैं किसी ये एग्जाम्पल का इस एग्जाम, ये जो मैंने बैलेंस शीट बनाया इसका इस एग्जाम्पल से कोई लेना देना नहीं है। ये रेगुलर क्लास में मैं बच्चों को समझाने की कोशिश कर रहा था कि देखो कैसे हो। मान लो ये कंपनी है जिसको हमें खरीदना है, अमलगमेशन याद दिला रहा था, amalgamation in the nature of merger की मैं बात कर रहा था, सर याद नहीं है, कोई बात नहीं, मैं याद दिला रहा हूँ। ये fix assets, current assets, liability, ये तो मर्जर में एक एंट्री पास करते थे जिसके में <clears throat> सारी एसेट्स और लायबिलिटी को आप टेकन ओवर करते थे। हाँ बोलो, हाँ, तो आप एंट्री क्या पास करते थे? Fix assets debit, current assets debit, 850, 150, liability भी टेकन ओवर करते थे और रिजर्व भी टेकन ओवर करते थे, याद है? और फिर पीसी लिखते थे। सर पीसी का मतलब क्या होता है कि बताओ आप कितने शेयर्स इश्यू कर रहे हैं, और कितने में शेयर्स इश्यू कर रहा है, ऐसा कुछ लिखते थे ना यार। अच्छा ये तो ये क्वेश्चन ही नहीं है तो कुछ और मैंने मन से लिख दिया, मन से मैंने कहा पीसी है 610, पीसी मन से लिखा कि शेयर इश्यू कर रहा है, तो यहाँ लिखते थे 610, और जो भी डिफरेंस आता था आप जनरल रिजर्व क्या करते थे, डेबिट, याद है। और amalgamation in the nature of purchase होता था तो गुडविल को डेबिट करते थे। सर ये ऐसा करना जरूरी है कि हाँ जी इंस्टीट्यूट ने ऐसे नहीं कर रखा, ऐसे कर रखा, इसलिए तो मैं समझा रहा हूँ। अब यार अब स-, समझ रहा हूँ मेरी बात मैं क्या कह रहा हूँ। इस क्वेश्चन में अगर फिक्स एसेट करंट एसेट की जगह मैं ऐसे डेबिट करूँ तो कोई दिक्कत है कि नहीं? इसको मैं नेटवर्थ बोल सकता हूँ कि यस सर, नेटवर्थ डेबिट किया, यस, मतलब मैंने कौन कौन सी चीज काट दिया, मैंने ये भी काट दिया, ये भी काट दिया, नेटवर्थ। सर रिजर्व तो क्रेडिट करना ही पड़ेगा, वो मैंने क्रेडिट कर दिया 650 और ये भी लिख दिया, तो जो डिफरेंस आएगा वो जनरल रिजर्व आएगा। यस, मैं एक ही बात बोल रहा हूँ यार, net worth debit to reserve and surplus सामने वाली कंपनी का टू पीसी, जो भी डिफरेंस आएगा वो जनरल रिजर्व हो जाएगा। यहाँ तक बात समझ में आ रही? अब ध्यान से इसी क्वेश्चन को आईसीएआई क्या कर बोले, सामने वाली कंपनी का नेटवर्थ लिख लीजिए। चलो देख, सामने वाली कंपनी का नेटवर्थ कितना, बोले चार लाख पचास हजार है, ठीक है ओके सर, तो चार लाख पचास हजार लिख लिया। मैंने कहा ठीक है जी, लिख लिया चार लाख पचास। बोले सामने वाली कंपनी का रिजर्व एंड सरप्लस भी लिख दीजिए। मैंने कहा ठीक है, वो भी लिख दिया। अब बोले आप कितने शेयर्स इश्यू कर रहे हैं? बोले नौ हजार छह सौ। मान लो फेस वैल्यू कितना है दस, तो बोले ये हो गया आपका पीसी। सामने वाली कंपनी का नेटवर्थ लिखा सामने, क्योंकि रिजर्व भी टेकन ओवर हो रहा है, सामने वाली कंपनी का रिजर्व भी लिखा और सामने वाली कंपनी का पीसी लिख दिया कि हम कितना दे रहे हैं, और जो भी आया जनरल रिजर्व मैंने इधर लिख दिया, बैलेंस डेबिट किया। ठीक, ये एंट्री क्यों है, ये एंट्री पास करनी पड़ेगी, कभी नहीं करनी पड़ेगी, बस मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब देखो बुक वैल्यू पर शेयर कैसे निकाला। बोले दस लाख, ये दस लाख कहाँ से आया, हमारी कंपनी का शेयर कैपिटल था, और फोर लाख एटी थाउजेंड ये, सर ये फोर लाख एटी थाउजेंड कहाँ से आया, सामने वाली कंपनी को चार लाख अस्सी हजार के हम शेयर इश्यू कर रहे हैं, तो ये हो गया फोर्टीन लाख एटी। ठीक, अब दो लाख रिजर्व कौन से, हमारी कंपनी के, पचास हजार कौन से, सामने वाली कंपनी के भी रिजर्व हमने टेकन ओवर किया, और उसमें से एटी थाउजेंड क्यों माइनस कर दिया, क्योंकि जनरल रिजर्व डेबिट हुआ है, तो ये आ गया, इन दोनों को आंसर उतने आया फिफ्टीन पॉइंट जीरो फाइव सिक्स। मेरी बात सम-, समझना, ये ऐसे नहीं समझा सकता मैं पाँच दस मिनट में, टाइम लगता है, पर जिन्होंने मुझसे क्लास लिया होगा उसको तो ये तुरंत समझ, जिन्होंने क्लास नहीं लिया प्लीज़ मैं यहाँ ज़्यादा कुछ कर नहीं पाऊंगा, बस मैंने आपको लॉजिक बताया, पर फिर भी समझ में ना आए तो आप ऐसे कर लेना। कहाँ गया ऐसे कर लेना जैसे मैंने पहले बताया था, पर उसका नंबर मिलेगा कि नहीं मिलेगा मैं नहीं कहता। तो जो दिक्कत होनी है ना इस कॉन्सेप्ट में, वो होनी है बुक वैल्यू पर शेयर में, और कुछ नहीं हो। चलिए जी आगे, Promoters holding after merger, merger के बाद प्रमोटर्स होल्डिंग कैसे नहीं, सिंपल है, सुनो ध्यान से। अभी हमारी, ये हमारी कंपनी है सामने वाली, अभी हमारे प्रमोटर्स होल्डिंग तीस हजार, इसमें तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, पर इनको शेयर्स इश्यू हो गए, कितने इश्यू हो गए शेयर्स जरा देखें, स्वैप रेशियो है पॉइंट टू फोर, इनको बीस हजार के बदले में point two four share issue हो गए, यस सर, तो ट्वेंटी थाउजेंड, तो सर फोर थाउजेंड एट हंड्रेड इनको शेयर्स इश्यू हो रहा है, तो टोटल मिलाकर आप प्रमोटर्स के पास शेयर्स कितने हो गए सर, three four eight double zero, thirty four thousand eight hundred. अब प्रमोटर्स के पास ये तो है ही है, और इनको पॉइंट टू फोर, इनको four thousand eight hundred share issue, और टोटल मिलाकर हमारी कंपनी में नंबर ऑफ शेयर्स है one zero nine six double zero, merger के बाद है हमारी कंपनी के one zero nine six double zero into hundred कर दो तो प्रमोटर्स होल्डिंग आ जाएगा in percentage thirty four eight hundred divided by one zero nine six double zero into hundred, तो प्रमोटर्स होल्डिंग आ जाएगा thirty one point seven five percent. ठीक, ये सिंपल है। प्रमोटर्स होल्डिंग पर free float market cap after merger, ये मेरे ख्याल से ये आपको हमेशा या तो परसेंटेज में मार्केट कैप बोल रहा तो रुपीस में निकाल लेना चाहिए फ्री फ्लोट मार्केट कैप। बहुत सारे तरीके सिंपल वाले तरीके से भी काम कर सकते हैं। तो सिंपल वाला तरीका क्या है, ये ध्यान से देखो, थर्टी फोर एट हंड्रेड प्रमोटर्स के पास है तो one zero nine six double zero minus thirty four hundred हमारे पास है, तो फ्री फ्लोट मार्केट कैप में है one zero six two double zero shares merger के बाद, और इसको मल्टीप्लाई किससे कर देना, एमपीएस आफ्टर मर्जर कहीं ना कहीं तो निकाला होगा, यस, इंटू किससे कर दोगे, इंटू फिफ्टी टू पॉइंट नाइन, तो free float market cap rupees में आ गया, रुपीस में ही निकाला जाता है, चाहो तो परसेंटेज में भी, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, ये तो निकल ही गया अभी समझाया। और ओहो मेरा कैलकुलेशन गलत हो गया, one zero nine six double zero में से थर्टी फोर हंड्रेड, तो ये है number of shares, number of share से मल्टीप्लाई किया तो ये पर और दूसरे तरीके से निकालना है तो दूसरे तरीके ये है प्रमोटर्स के होल्डिंग thirty one point seven five, तो फ्री फ्लोट मार्केट कैप आ गया sixty eight point two five percent, इससे मल्टीप्लाई किया टोटल मार्केट कैप से तो ये आ गया, आपकी मर्जी, आपको जैसे। इट मीन्स सर जो दिक्कत है वो दिक्कत कहाँ है, वो दिक्कत सिर्फ और सिर्फ बुक वैल्यू पर शेयर निकालने में, उसके अलावा दिक्कत।
चलिए जी, ऐसे आता है ये कॉन्सेप्ट। ऐसे मैंने दो क्वेश्चन निकाल के रखा, क्वेश्चन और भी है पर दो क्वेश्चन सफिशिएंट है हमारे लिए। दो क्वेश्चन अच्छे से कर लेते इस टाइप का कॉन्सेप्ट, दो तीन क्वेश्चन एक्चुअली। चलो जी पढ़े। यस, क्वेश्चन नंबर 24 लिखा, following information is providing relate provided relating to acquiring company E limited and target company H limited. ये टारगेट है, इसको मैं वेंडर बोल सकता हूँ। परचेस, नंबर ऑफ शेयर्स है, मार्केट कैप है। अब एक बात समझ लेना, जब भी क्वेश्चन करना है आपको धीरे धीरे काम करना पड़ेगा, आपको लिखते हुए काम करना पड़ेगा तभी होगा। ये आपको लिखना होगा। सर कैसे लिखा? सबसे पहले स्टार्ट किया यार, ये जो दिया है नंबर ऑफ शेयर्स दिया, तो मैंने सबसे पहले नंबर ऑफ शेयर्स लिख दिया, सब रुपीज इन लैक्स में लिख, ठीक है सर, नंबर ऑफ शेयर्स लिख, और मार्केट कैप भी दिया है तो मैंने कहा चलो मार्केट कैप भी लिख देते, मार्केट कैप भी लिख। अब यार नंबर ऑफ शेयर्स दिया है, है ना, और मार्केट कैप दिया है, तो अगर मैं मार्केट कैप को डिवाइड कर दूँ नंबर ऑफ शेयर्स से, चाहे मांगा हो चाहे नहीं मांगा हो, जो जो चीजें निकल सकती है निकालने की कोशिश कर। तो मार्केट कैप को अगर मैं डिवाइड कर दूँ नंबर ऑफ शेयर्स से तो क्या आ जाएगा, एमपीएस, ये एमपीएस निकाल सर, ठीक है। इसके अलावा प्राइस अर्निंग रेशियो दिया, अगर एमपीएस निकल गया है और प्राइस अर्निंग रेशियो दिया तो ईपीएस भी निकल जाएगा, वो भी निकाल। प्राइस अर्निंग रेशियो दिया तो मैंने ईपीएस भी निकाल, और अगर ईपीएस निकल गया है, ईपीएस को मल्टीप्लाई करेंगे नंबर ऑफ शेयर्स से तो क्या अर्निंग्स भी निकल जाएगा, अर्निंग्स भी निकाल, जरूरत पड़ने पे काम। अब रिजर्व एंड सरप्लस दिया है और इक्विटी शेयर कैपिटल तो ट्वेंटी इंटू टेन करके इक्विटी शेयर कैपिटल निकल सकता है, तो दोनों को जोड़ेंगे तो नेटवर्थ निकल जाएगा, यस। और नेटवर्थ को डिवाइडेड बाय करूँगा नंबर ऑफ शेयर्स से तो बुक वैल्यू पर शेयर निकल जाएगा। वाह मजा आया सर। अच्छा, प्रमोटर्स होल्डिंग नम इसमें दे रखा है, प्रमोटर्स होल्डिंग नंबर्स में, तो प्रमोटर्स होल्डिंग परसेंटेज में निकल सकती है कि यस सर निकल जाएगी। Promoters holding number of shares दिया तो परसेंटेज निकाल लिया मैंने। अगर प्रमोटर्स होल्डिंग परसेंटेज में निकल गया तो free float market cap in percentage में सर आराम से निकल जाएगा, बैलेंसिंग फिगर। इतनी चीजें मैंने निकाल कर रख लिया, मुझे नहीं मालूम कि कौन सी चीज कहाँ काम आ सकती।
करें काम। The board of director both the company have decided to give a fair deal to the shareholder. तो उन्होंने कहा कि जो हम स्वैप रेशियो निकालेंगे वो वेटेड एवरेज निकालेंगे, forty percent, twenty five percent, thirty, thirty five percent for EPS, book value per share और एमपीएस। तीन बेसिस लिया, ईपीएस के बेसिस पे, बुक वैल्यू पर शेयर के बेसिस पे और एमपीएस के बेसिस, और स्वैप रेशियो निकालना है। तो सर ये तो निकल जाएगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले बोला है कि पहले आप एमपीएस निकालिए, ईपीएस निकालिए, बुक वैल्यू पर शेयर निकालिए, जो ऑलरेडी हम निकाल चुके हैं, निकाल चुके हैं, फर्स्ट वाले पॉइंट में निकल चुके हैं। पॉइंट नंबर टू में आपको स्वैप रेशियो निकालना है, वैल्यू पर शेयर ऊपर वेंडर कंपनी नीचे परचेसिंग, और स्वैप रेशियो भी निकालने में मुझे नहीं लगता कि कोई दिक्कत होने वाली। और ये स्वैप रेशियो आपको निकल गया टू फोर पॉइंट एट और उसका वेटेड एवरेज किया तो two point five is to S. ठीक है सर, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। आगे चले, अब क्या मांगा सर? अब पॉइंट नंबर वन में तो कोई दिक्कत, स्वैप रेशियो निकल गए हैं, प्रमोट, अब सुनना ध्यान से, अब काम की चीज, अब मांगा है प्रमोटर्स होल्डिंग निकालिए आफ्टर एक्विजिशन। स्वैप रेशियो क्या हमारा निकल गया था? Yes, two point four five is to one. सोचते थोड़ा सा, तो प्रमोटर्स होल्डिंग मतलब सामने वाली कंपनी में शेयर्स कितने हैं? पंद्रह, और एक के बदले में हम टू पॉइंट फाइव शेयर्स इश्यू कर रहे हैं, पंद्रह इंटू टू पॉइंट फाइव मतलब सर इनको शेयर्स इश्यू कर रहा है थर्टी सेवन फाइव और हमारा तो बीस है, तो टोटल मिलाकर अब नंबर ऑफ शेयर्स आ गया फिफ्टी सेवन फाइव। प्रमोटर्स पे भी आते, promoters holding number of shares में दे रखा है तो इंटू टू पॉइंट फाइव, तो टेन इंटू टू पॉइंट फाइव तो सर ट्वेंटी फाइव प्रमोटर्स को, अब पहले से nine point five plus nine point five तो सर प्रमोटर्स के पास अब हो गया thirty four point five divided by fifty seven point five into hundred, तो प्रमोटर्स के पास सिक्सटी परसेंट होल्डिंग होनी चाहिए मेरे हिसाब से। यस, निकाला है सिक्सटी, बिल्कुल सही सिक्सटी। ऐसे कैलकुलेटर में कर सकते हो आप। और कुछ मांगा है कि आगे?
पोस्ट मर्जर ईपीएस वो तो ऐसे ही निकल जाएगा। पोस्ट मर्जर ईपीएस अर्निंग मालूम है कि दोनों का? यस सर 400 तो 400 डिवाइडेड बाय 57.5 तो पोस्ट मर्जर ईपीएस आएगा 6.956 this is post merger EPS यहाँ तक कोई उसके बाद post merger market price MPS कुछ नहीं बोला तो कौन सा प्राइस अर्निंग रेशो टेन ही यूज़ करेंगे तो इंटू टेन कर देंगे तो पोस्ट मर्जर एमपीएस भी आ जाएगा। Market cap after acquisition market cap मतलब इसको हमें नंबर ऑफ़ शेयर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। जो भी आएगा नंबर ऑफ़ शेयर से मल्टीप्लाई करेंगे पोस्ट मर्जर मार्केट कैप भी आ जाएगा। और फ्री फ्लोट मार्केट कैप मतलब सर कितना आएगा एक बार देख ले क्या? Six point nine five six six point nine five six ten fifty six point nine five six ये हो गया EPS post merger into ten into fifty seven point five तो sir post merger market cap आ गया three nine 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 point seven. Free float निकालना है, फ्री फ्लोट फ्री फ्लोट तो वैसे भी निकल सकता थर्टी फोर पॉइंट फाइव ये है प्रमोटर्स के पास, फिफ्टी सेवन पॉइंट फाइव में से थर्टी फोर पॉइंट फाइव प्रमोटर्स के पास। प्रमोटर्स के फ्री फ्लोट हो गया ट्वेंटी, नहीं यार, ये है किसका प्रमोटर्स के पास, ये है टोटल, तो बचा हुआ फ्री फ्लोट हो गया ट्वेंटी लैक्स, और मल्टीप्लाई कर दो into six point nine five six into ten, तो फ्री फ्लोट आ गया वन थ्री नाइन वन के आसपास आएगा। अब देख लेते हैं क्या हो रहा है। सर ये तो कुछ और ही आ रहा, देख लेते ना। मेरे ख्याल से पोस्ट मर्जर ईपीएस इसमें कोई दिक्कत नहीं है। मार्केट कैप ये भी हमारा निकल गया था, और उन्होंने कहा three nine nine seven into forty percent, ये भी सही है। या फिर मैं जो बोल रहा था फिफ्टी सेवन पॉइंट, इसमें से thirty four point five, fifty seven point five minus thirty four point five, twenty three, calculation mistake था, तो ट्वेंटी थ्री फ्री फ्लोट वाले के पास है into sixty nine point five six से किया तो आंसर आ ठीक। सर और एक क्वेश्चन करें क्या? यस, ये क्वेश्चन करना ज़रूरी है क्योंकि इसमें बोनस वोनस है। इस क्वेश्चन में बोनस वगैरह है, बोनस है और स्प्लिट कर रहा है शेयर्स को, तो ये क्वेश्चन करना ज़रूरी है। सर आपकी एनर्जी डाउन हो गई है तो आप ब्रेक ले लोगे कि हाँ जी मैं ब्रेक लूँगा, पक्का ब्रेक लूँगा।
पढ़े, एक बार क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, फिर चलेंगे आगे। The following information relating to the to the acquiring company, एक का नाम है अभिमान लिमिटेड और सर टारगेट कंपनी का नाम क्या है? Abhishek limited. Abhiman limited, Abhishek limited. Both the companies are promoted by multinational Trident limited. ठीक है, प्रमोटर्स होल्डिंग दे रखा है फिफ्टी परसेंट अभिमान में और अभिषेक का कितना है? Forty percent, fifty percent, forty percent. चलो अब यार देखो, मैं उस टेबल में नहीं जा रहा हूँ जो मैंने बनाया होगा, पर मैं सोच कर देखता हूँ क्या क्या निकल सकता है, क्या क्या हम उस टेबल में क्या क्या कैलकुलेशन। शेयर कैपिटल दिया है, ठीक है सर, और फ्री रिजर्व भी दिया है, तो इन दोनों को मिलाकर सर नेटवर्थ आ जाएगा, दोनों को मिलाओगे तो नेटवर्थ आ जाएगा। पेड अप वैल्यू पर शेयर दिया है, तो सर 200 डिवाइडेड बाय 100 करोगे तो नंबर ऑफ शेयर्स आ जाएगा, और नंबर ऑफ शेयर्स आ गया तो बुक वैल्यू पर शेयर भी आ जाएगा। काफी कुछ तो हो गया, ठीक है। फ्री फ्लोट मार्केट कैप दिया, अब सुनना यहाँ से कैसे जुगाड़ करेंगे। फ्री फ्लोट मार्केट कैप दिया 400 लाख, ठीक है, और सर प्रमोटर्स होल्डिंग है 50%। अब ध्यान से समझना मैं कैसे कहूँ सर, मतलब ये है कि ये कितना है सर, ये है 50%, मतलब बचा हुआ 50%। अगर प्रमोटर का है 40% तो ये कितना है 60% है ना। हाँ सर, अगर 400 डिवाइडेड बाय मैं 50% करूँ तो टोटल मार्केट कैप आ जाएगा कितना, 800 लाख टोटल मार्केट कैप। और 128 डिवाइडेड बाय 60% करूँगा, ओहो 128 डिवाइडेड बाय 60% हो गया। प्रमोटर का है 40, 128 डिवाइडेड बाय 60, तो फ्रैक्शन में आ रहा है। पर देखूँ क्या यार, मैं वही बनाने की कोशिश कर रहा था, ये दिया है, ये दिया, net worth, book value per share, F free float market cap, promoters holding, तो ये निकाल लिया 50%। अच्छा free float market cap 40% आएगा इनका, कैसे निकाला होगा सर, ये है 60%, तो वह है 40%, तो 120, ओहो ये गलत लिख दिया, ये 60% तो ये 40% हो जाएगा। हाँ सर समझ में आ गया, तो 128 डिवाइडेड बाय 40%, लिखने में गलती हो।
तो सर ये टोटल मार्केट कैप आ गया। अब टोटल मार्केट कैप आ गया आपका, यस, और नंबर ऑफ शेयर्स टोटल है दो लाख, तो इससे एमपीएस आ गया, प्राइस अर्निंग रेशियो दिया है तो ईपीएस। अच्छा, और निकल सकता था कि और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी निकल सकता है कि निकल सकता है? प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कैसे निकाला जा सकता है सर? ईपीएस मालूम है और ईपीएस को मल्टीप्लाई कर देंगे नंबर ऑफ शेयर से तो अर्निंग आफ्टर टैक्स आ जाएगा, वो भी निकल सकता था, वो भी निकाला होना चाहिए पर नहीं निकाला तो कोई ठीक है। सबसे पहले क्या किया, बोले स्वैप रेशियो निकालना, वेट है book value per share, EPS per share और मार्केट प्राइस और वेट ये ले। मेरे ख्याल से इसमें मुझे समझाना नहीं है, ये आपका आराम से काम हो चुका है और आपने निकाल लिया होगा सिक्सटी बाई और ये आ गया पॉइंट वन फाइव। ठीक ठीक है सर। उसके बाद आपसे post merger book value EPS और एमपीएस, तो पहले ईपीएस और एमपीएस, पोस्ट मर्जर ईपीएस निकालते। सर पोस्ट मर्जर ईपीएस कैसे निकालेंगे? कंबाइन अर्निंग, अर्निंग्स तो मैंने बताया कैसे निकालना है, यस सर। तो कंबाइन अर्निंग निकाल लिया मैंने, कहाँ नंबर ऑफ शेयर्स सामने वाली कंपनी में दस लाख है इंटू पॉइंट, तो सर ये आ गया वन पॉइंट फाइव और टू लाख और वन पॉइंट फाइव, तो टोटल नंबर ऑफ शेयर्स आ गया थ्री पॉइंट लाख। अब अब सुनना, अब ध्यान से समझना, मुझसे तीन चीजें मांगा, post merger book value per share, post merger EPS और पोस्ट मर्जर एमपीएस। अब ध्यान से काम करें, पोस्ट मर्जर ईपीएस और पोस्ट मर्जर एमपीएस में प्रॉब्लम नहीं आएगी, प्रॉब्लम जाएगी post merger book value per share. और sir book value per share का शॉर्टकट है मेरे पास, मैं ऐसे भी निकाल सकता था। कैसे निकाल सकता था? इन दोनों को मैं ऐड कर देता तो सिक्सटीन हंड्रेड आ जाता, divided by number of shares के लिए क्या करता, तो नंबर ऑफ शेयर्स आप भी मालूम है, total post merger number of shares हो गया थ्री पॉइंट फाइव, तो मैं इसको थ्री पॉइंट फाइव से डिवाइड कर देता, मतलब सर sixteen hundred divided by three point five, तो आंसर आ जाता four fifty seven point one four, ये आ जाता। पर सर हमको ऐसे नहीं करना है, हाँ हमें ऐसे नहीं करना, तो सर हमें कैसे करना, हमें करना कैसे है, तो सुनो ध्यान से कैसे करना। सबसे पहला काम ये है, आप एंट्री पास नहीं करना, सोच कर देखना, सोच के देखना पड़ेगा कि सर रिजर्व कितना। सबसे पहले शेयर कैपिटल लिखना है, शेयर कैपिटल लिखना कितना है sir, number of shares total मिलाकर मर्जर के बाद कितने हो गए, थ्री पॉइंट फाइव है ना यार, कहाँ से आया सर, ये है थ्री पॉइंट फाइव।
और मल्टीप्लाई किससे करना, यहाँ का जो भी फेस वैल्यू होगा, और फेस वैल्यू कहीं इसमें नहीं लिखा है पर कहीं ना कहीं लिखा होगा फेस वैल्यू, ये sir paid up value, paid up value किससे मल्टीप्लाई करना, हंड्रेड से। पहला काम तो हो गया। नंबर ऑफ शेयर्स यही है थ्री पॉइंट फाइव, हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया तो तीन सौ पचास, यहाँ तो कोई दिक्कत है कि। दूसरा रिजर्व मैंने कितना लिखा, एट हंड्रेड लिखा, बात समझ में आ रही है सर? एट हंड्रेड कहाँ से आया बताओ? ये वाला तो रिजर्व आएगा ही, पर ये मैंने सामने वाली कंपनी का फाइव हंड्रेड नहीं लिखा सर, वजह क्या है जरा बताओगे, वजह क्या है? अब वजह क्या है सुनो, पीसी सामने वाली कंपनी को कितने शेयर, अब ध्यान से समझना बेटे, एसेट को डे, मैंने कहा नेटवर्थ को डेबिट करते, नेटवर्थ है कितना छह सौ, मैंने बोला था नेटवर्थ को डेबिट करेंगे, यस, और इधर रिजर्व भी लिखेंगे, यस, रिजर्व कितना है फाइव हंड्रेड, और फिर मैंने बोला था यहाँ लिखेंगे पीसी, सामने वाली कंपनी को कितने शेयर्स इश्यू कर रहा है, तो सामने वाली कंपनी को हम one point five lakh shares issue कर रहा है, और एक शेयर का हमारा फेस वैल्यू कितना है, paid up value, sir paid up value है सौ रुपए, तो टोटल मिलाकर हम वन फिफ्टी किया, इन दोनों के बीच का डिफरेंस आ गया रिजर्व। तो मुझे ये रिजर्व तो लिखना है आठ सौ प्लस ये वाला रिजर्व टेकन ओवर है माइनस फिफ्टी करना पड़ेगा, मतलब फोर फिफ्टी करना, ठीक, लॉजिक मैं आपको दे दिया। तो ये आ गया, ये आ गया four fifty seven point one four, this is book value per share. तो थोड़ा सा टेंशन है सर, बाकी पोस्ट मर्जर ईपीएस आराम से निकाल लोगे, पोस्ट मर्जर एमपीएस भी आराम से निकाल लोगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। और तो कुछ मांगा तो पेज पे आए, और क्या मांगा है, ये वाला सारा काम हो चुका। Point number third, promoters holding holding नहीं मांगा उसने, चलो ठीक है, अच्छा पॉइंट नंबर थर्ड पे आ जाते हैं। बोल रहा प्रमोटर्स का रिवाइज्ड होल्डिंग निकालिए अभिमान में, लगा जुगाड़, यस सर। प्रमोटर, इस क्वेश्चन के बाद पक्का मैं ब्रेक ले लूं, फिर अगले क्वेश्चन में देख। प्रमोटर्स का रिवाइज्ड होल्डिंग निकालना है, किसमें निकालना, अभिमान। देखते हैं प्रमोटर्स, प्रमोटर्स, प्रमोटर्स का होल्डिंग था सर फिफ्टी परसेंट, मतलब देखा जाए तो उसके नंबर ऑफ शेयर्स टोटल कितने थे यहाँ एक लाख, और यहाँ प्रमोटर्स का होल्डिंग है सिक्सटी परसेंट, मतलब सर उसके पास नंबर ऑफ शेयर्स टोटल कितने थे छः लाख, और हमने शेयर्स इश्यू किया पॉइंट वन फाइव, तो six into point one five, उसके पास नंबर ऑफ शेयर्स हो गया पॉइंट नाइन, यस, तो टोटल वन लाख तो इसके थे ही और पॉइंट नाइन और, तो टोटल मिलाकर one point nine lakh share issue, agree. और टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं? टोटल नंबर ऑफ शेयर्स है थ्री पॉइंट फाइव, तो one point nine divided by three point five into hundred, तो प्रमोटर्स होल्डिंग आ गई फिफ्टी, अगर मेरा कैलकुलेशन गलत ना हुआ पर देखिए, यस फिफ्टी फोर पॉइंट टू nine. अब पूछ रहा free float market cap, simple है ये तो, three point five total number of shares है, उसमें से ये है प्रमोटर्स के पास, तो ये नंबर आए free float number of shares, market price से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया seventy seven three one point three six lakh. यहाँ कोई दिक्कत है क्या? ये भी हो गया। आगे चले, अब क्या मांगा है? अब अच्छा पॉइंट है, वन हो गया, टू हो गया, थर्ड, फिर से निकालना है number of shares, EPS and book value per share. Number of shares, EPS and book value per share. Condition क्या है? If after acquisition of Abhishek limited, बोले अभिषेक लिमिटेड को हम एक्वायर कर रहे हैं, ठीक है भाई, आगे क्या बोल रहा है? बोले दो कंडीशन एक साथ है, एक तो हम बोनस शेयर इश्यू कर रहे हैं हर दो के बदले में, एक्वायर कर लिया, अब हर दो के बदले में एक बोनस शेयर इश्यू कर रहा है। सर हर दो के बदले में एक बोनस शेयर इश्यू कर रहा है, मतलब टोटल मिलाकर नंबर ऑफ शेयर्स कितने थे? वो थे थ्री पॉइंट फाइव। अब हम बोनस शेयर्स भी इश्यू कर रहे हैं, आपको पता ना बोनस शेयर इश्यू करने से नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ जाएँगे, हाँ सर, और रिजर्व कम हो जाता है, तो बोलते हाँ सर याद है, three point five divided by two, तो सर बोनस शेयर्स और बढ़ गए, मतलब सर पहले तो ये शेयर्स थे, अब बोनस शेयर्स और बढ़ गए, तो three point five plus one point seven, three point five divided by two, one point seven five plus three point five, तो sir total number of shares हो गया फाइव पॉइंट टू फाइव। रिजर्व कम करना पड़ेगा कितने से, वन सेवेंटी फाइव लाख से, क्योंकि सौ रुपए का एक शेयर था। और फिर हमने स्टॉक को स्प्लिट कर दिया, मतलब पहले जो सौ सौ शेयर्स थे सौ सौ रुपए का, पाँच पाँच रुपए का एक एक शेयर कर दिया, मतलब सर एक शेयर को कन्वर्ट कर दिया हमने बीस शेयर्स में, यस, इंटू क्या कर देंगे ट्वेंटी, तो number of shares five point two five into twenty, sir एक सौ पाँच लाख शेयर्स हो गए।
पाँच का एक। देखते क्या किया है इन्होंने, हमें क्या निकालना, number of shares. Number of shares तो 105 लाख हो गए। उसके बाद ईपीएस, ईपीएस निकालेंगे 80 और 80 160 डिवाइडेड बाय 105, 1.523। उसके बाद बुक वैल्यू पर शेयर देखते हैं क्या किया है। तो सर 5.25 ये आ गया 105 लाख शेयर, ठीक है। इक्विटी शेयर कैपिटल 525 लाख हो गया, अब 1250 रिजर्व था। सर ये 1250 रिजर्व कहाँ था, तो याद दिला दूं, यहाँ देखो 1250 रिजर्व था, इसमें से 175 कम हो जाएगा, मैंने आपसे ये बोला था, यस। तो 175 हमने कम कर दिया तो 1075 लैक्स आ गया। ये नेटवर्थ आ गया, नंबर ऑफ शेयर से मल्टी, ये आ गया बुक वैल्यू पर शेयर, और ईपीएस तो निकल ही जाएगा, ठीक है। ठीक है सर, तो सर ब्रेक ले लें क्या? हाँ ब्रेक ले लेते हैं, और कम से कम अभी एक घंटे की क्लास और बाकी होगा, रिवीजन जो है एक घंटा बचा होगा, पहले ब्रेक ले लेते हैं, उसके बाद फिर हम आगे चल रहे हैं, ठीक है जी। चलो जी स्टार्ट करें। यस सर, तो मेरा ब्रेक ख़त्म हुआ, आप लोगों के पास तो ब्रेक के लिए टाइम ही नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 28 से अब हम आगे बढ़ रहे हैं, और सर करीब करीब 30 पेजेस और है, मतलब, मतलब यार ये समझ लो एक डेढ़ घंटा तो लगेगा, ठीक है। सारे ही क्वेश्चंस कर रहे हैं तो टाइम तो लगना है। बोले एक कंपनी है जिसका नाम है एक्स वाई जेड और उसके शेयर का प्राइस चल रहा है 24 और उसमें नंबर ऑफ शेयर्स है 10 लाख, ठीक। तो 10 लाख इंटू 24 सामने वाली कंपनी की या एक्स वाई जेड लिमिटेड की अभी वैल्यू है 24 लाख और उसके 40% शेयर्स प्रमोटर ने होल्ड करके रखे, मतलब प्रमोटर्स होल्डिंग हो गई 4 lakh shares. P Q R limited wishes to acquire, कोई पी क्यू आर है और वो एक्स वाई जेड को एक्वायर करना चाहते हैं क्योंकि एक्स वाई जेड में कुछ स्पेशल दिखाई दे रहा है। अगर मैं एक्स वाई जेड में पी क्यू आर हूं, अगर मैं सोच रहा हूं मैं एक्स वाई जेड को मिला लूं तो जितना प्रॉफिट कमा रहा है उससे ज़्यादा प्रॉफिट कमाएंगे, हम दोनों अलग-अलग जितना प्रॉफिट कमा रहे हैं उससे ज़्यादा, और जो प्रॉफिट कमाएंगे उसका प्रेजेंट वैल्यू उसको बोलते हैं सिनर्जी, और बोले वो है 80 लैक्स। अगर मैं सामने वाली कंपनी को खरीदता हूं तो मुझे 24 लाख 240 लाख रुपए दे सकता हूं, प्लस 80 लैक्स और दे सकता हूं मैक्सिमम, भाई जितना एक्स्ट्रा मिल रहा है उतना दे दूंगा, ठीक है ना।
इसके अलावा पी क्यू आर लिमिटेड को लग रहा है कि जो एक्स वाई जेड का मैनेजमेंट है, सामने वाली कंपनी का मैनेजमेंट, ठीक है, उसको जितना भी पेमेंट होना चाहिए लॉजिकली उससे ज़्यादा पेमेंट हो रहा है। मतलब यार उसमें कुछ कमियाँ हैं। अच्छा, क्योंकि मैं एक्स वाई जेड को एक्वायर करूँगा। बोले अगर आप एक्स वाई जेड को एक्वायर करते हैं तो कुछ बेटर मोटिवेशन, सैलरी, कुछ करके, कुछ भी करके आप सेविंग्स कर लोगे हर साल का 4 लाख रुपए। समझ रहे हो ना, मैनेजमेंट को जितना पैसा मिलना चाहिए लॉजिकली उससे ज़्यादा पेड हो रहा है। अगर आप सामने वाली कंपनी को एक्वायर करोगे तो मैनेजमेंट को कम सैलरी दोगे और उसकी वजह से आपका 4 लाख रुपए। और मैनेजमेंट में कौन है बोले? बोले मैनेजमेंट में प्रमोटर्स और उनकी फैमिली है, मतलब वो लोग हैं जिनके 4 लाख शेयर्स हैं, जिनके पास 4 लाख शेयर। खैर वो जो भी हो, क्योंकि यार 10 लाख में से 4 लाख मैनेजमेंट के पास है तो बाकी तो हमारे पास हो जाएँगे ना 6 लाख। और जो सेविंग्स करोगे 4 लाख रुपए साल का, उसका प्रेजेंट वैल्यू है 30 लाख रुपए। ये लो, ये भी एक सेविंग्स। अच्छा 80 लाख तो ये सेविंग्स है, 30 लाख ये सेविंग्स है प्रेजेंट वैल्यू, और 240 लाख मार्केट वैल्यू। अगर कोई पूछे कि मैक्सिमम एक एक शेयर पे आप कितना दे सकते हो, तो मैं कहूँगा ये प्लस 80 लाख प्लस प्लस 30 लाख, इतना दे सकता हूँ मैं। Following additional information is available P Q R, मतलब परचेसिंग कंपनी के लिए एडिशनल इंफॉर्मेशन है, तो देखो क्या क्या दिया हुआ है। बोले ईपीएस है 4 रुपए, ठीक है भाई, कौन सी कंपनी का बता रहा, पी क्यू आर। और नंबर ऑफ शेयर्स बोले हमारी कंपनी में है 15 लाख और हमारी कंपनी का शेयर का प्राइस है 40 रुपए, ठीक है। बताइए आप पी क्यू, आप एक्स वाई जेड को खरीदने के लिए मैक्सिमम कितना पैसा दे सकते हो? सिंपल है, मेरे ख्याल से मुझे अब समझाने की ज़रूरत नहीं है। 240 लाख तो उनका बनता ही बनता है, और 80 लाख और 30 लाख का सेविंग्स एनर्जी, तो टोटल हमारे हिसाब से सामने वाली कंपनी की मैक्सिमम वैल्यू है 350 लैक्स और नंबर ऑफ शेयर्स है 10 लाख सामने वाली कंपनी में, तो हम एक एक शेयर पर 35 रुपीज़ दे सकते हैं मैक्सिमम, एक शेयर पर 35 रुपीज़ का पेमेंट कर सकते हैं। ठीक है सर। दूसरा, minimum price per equity share at which the management of X Y Z limited will offer to controlling interest. अब क्या पूछ रहा, पूछ क्या रहा सर? भाई साहब ऐसा है, ये जो मैनेजमेंट है जिनके पास कितने शेयर्स है, 4 लाख।
इनसे पूछा जा रहा भाई आप बताओ आपको कितना चाहिए। बोलते सुनो हम भी अपने शेयर्स बेच सकते, ले लो पूरा, कंट्रोलिंग इंटरेस्ट आपके हाथ में। बोले ठीक है कितना? बोले देखो चौबीस रुपए के हिसाब से तो आपको देना ही पड़ेगा। हमने कहा ठीक है ये लो चौबीस, चौबीस तो आपको देना ही पड़ेगा, तो बनता है हमारा। प्लस क्योंकि कंट्रोलिंग इंटरेस्ट आपके पास चला जाएगा, क्योंकि हम भी अपना शेयर्स बेच रहे हैं, तो हमको जो लॉस होने वाला है तीस लाख रुपए, वो तीस लाख भी आपको देना पड़ेगा। इट मीन्स मिनिमम हमें कितना चाहिए? मिनिमम आप खुद सोचो ना यार, मैं हूँ मैनेजमेंट, मैं सोच रहा हूँ एक शेयर चौबीस रुपए मैं मार्केट में बेचूँगा तो ट्वेंटी फोर का बिकेगा बिकेगा, और प्लस मुझे जो मिल रहा था फ्यूचर में वो तो अब नहीं मिलेगा, तो उसका प्रेजेंट वैल्यू मुझे थर्टी लैक्स और चाहिए, मिनिमम इतना चाहिए। और अगर सैनर्जी वगैरह भी कंसीडर करूँ तो और भी ज्यादा होता, पर मैं सैनर्जी तो चलो आपका प्रॉब्लम है, मेरा प्रॉब्लम नहीं है। जो अस्सी लाख है ना वो आप सोच रहे हो, आप कैसे सोच रहे हो वो मैं नहीं जानता, पर एक तो ये पैसा मुझको चाहिए ये वाला, और साथ में तीस लाख और चाहिए, मिनिमम मुझे इतना इतना चाहिए। तो वही बात कर रहा है और यहाँ वही बात, मिनिमम प्राइस पर इक्विटी शेयर प्रमोटर्स चार लाख इंटू ट्वेंटी फोर ये भी चाहिए, और ये सैलरी, तो टोटल ये नंबर ऑफ शेयर्स, तो इतना हमें थर्टी वन पॉइंट फाइव जीरो चाहिए। चाहिए क्वेश्चन सीरियसली अच्छा। और एक क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, ये क्वेश्चन तो बहुत है। इस ये जब क्वेश्चन आया था तो एक चीज़ मिसिंग थी, वो मिसिंग चीज़ लिख लेता हूँ। प्रमोटर्स होल्डिंग नहीं था इसमें प्रिंट, फिर इंस्टीट्यूट ने सुधार लिया था। प्रमोटर्स होल्डिंग एटी परसेंट, ठीक है। अब क्वेश्चन पढ़ूँगा तो आपको मजा आएगा सुनने में। यस, पढ़ते हैं। बोले company Intel limited, important question है ये। एक कंपनी है जिसका नाम है Intel limited, promoted by transnational companies, listed है भाई, ये कंपनी लिस्टेड है, और कहाँ लिस्टेड है? स्टॉक एक्सचेंज लिस्टेड, ठीक है। The value of floating stock 45 crore, मतलब सर इसको हम बोल सकते हैं वैल्यू, वैल्यू मतलब फ्री फ्लोट मार्केट कैप बोल सकते हैं 45। यस, मतलब प्रमोटर का होल्डिंग क्वेश्चन में लिखा होना चाहिए था, नहीं लिखा है तो ठीक है हम समझ गए। इसका मतलब sir free float market cap 20% है, इसे क्या टोटल मार्केट कैप निकल सकती है 45 डिवाइडेड बाय 20%, तो सर टोटल मार्केट कैप है 225, अगर लगेगा जरूरत पड़ेगी तो सोचें। और मार्केट प्राइस पर शेयर है 150, तो मार्केट प्राइस पर शेयर है 150, तो नंबर ऑफ शेयर्स निकल सकता है।
दो सौ पच्चीस लाख डिवाइडेड बाई एक सौ, तो नंबर ऑफ शेयर्स है मेरे ख्याल से एक लाख पचास, तो टोटल नंबर ऑफ शेयर्स है एक लाख पचास, ठीक है। उसमें प्रमोटर्स के पास कितना है? तो प्रमोटर्स के पास है एटी परसेंट, है ना, एक लाख पचास हजार का एटी परसेंट। प्रमोटर्स के पास है एक लाख बीस हजार शेयर्स और बाकी हो गया free float market thirty thousand shares. ये मैंने ऐसे निकाल लिया। टोटल इस कंपनी में नंबर ऑफ शेयर्स है one lakh twenty thousand, thirty thousand है अदर देन प्रमोटर्स, और प्रमोटर्स के पास है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। मतलब परसेंटेज में बोलो तो कितना परसेंटेज है, एटी परसेंट। कैपिटलाइजेशन रेट है ट्वेंटी परसेंट, मतलब सर कैपिटलाइजेशन रेट के ही पता नहीं किस काम आएगा, ठीक है। आगे चले, तो promoter holding is to be restricted to seventy five percent as per the norms of listing requirement. The board of directors have decided to fall in the line, restrict the promoter holding to 75% by issuing bonus shares to minority interest while maintaining. ठीक, वो क्या बोल रहा है सुनो भाई, क्या किया जाए सर। इनका प्रॉब्लम यह है कि आप सेबी गाइडलाइन ये आया कि आप 80% प्रमोटर्स के नहीं रख सकते, इसको घटाकर आपको 75% करना है। कैसे करें सर? ये अपने शेयर्स इनको बेच दे, वैसा होने वाला नहीं है। एक ये भी तरीका है, अपने कितने परसेंट, फाइव परसेंट शेयर इनको बेच दे, बोले ऐसा नहीं होगा, तो फिर कैसा होगा? बोले यहाँ आप एक काम करो, बोनस शेयर इश्यू कर दो। तो सर बोनस शेयर तो दोनों का इश्यू होगा ना, बोले दोनों को नहीं, सिर्फ और सिर्फ इन लोगों को बोनस शेयर्स इश्यू कर दो, और इतने शेयर्स इश्यू कर दो कि ये जो है ये, ये 25% हो जाए और ये 75% हो जाए। तो जुगाड़ कैसे लगाएँगे मालूम है? वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड तो फिक्स है ना यार, यस, और इसको हमको कितना रखना है, 75%, मान लो ये है 75%, तो one lakh twenty thousand divided by seventy five, तो टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितना रखना है हमको, एक लाख साठ हजार। तो सर दस हजार बोनस शेयर इश्यू करना पड़ेगा, यस, मतलब सर तीन के बदले में एक, यस सिंपल। तो बोनस रेशियो बोला है, बोनस रेशियो निकल गया तीन के बदले में एक। सर उसके बाद बोला MPS after issue of bonus share, अब हमको एमपीएस चाहिए, कैसे निकालेंगे?
आपको पता है? यस। क्या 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 क्या, आगे बढ़ते हैं। The board of directors has decided to fall in the line, restrict the promoters holding 75 by issuing bonus share to minority and while maintaining the same price earning ratio. मतलब सर प्राइस अर्निंग रेशियो से नहीं, पर प्राइस अर्निंग रेशियो के लिए हमको चाहिए ईपीएस। ये कैसे निकल ईपीएस और प्राइस अर्निंग रेशियो? किसी जमाने में प्राइस अर्निंग रेशियो का फॉर्मूला पढ़ा था वन डिवाइडेड बाय के। अच्छा सर यस, तो one divided by twenty, price earning ratio आ गया फाइव टाइम्स, ये तो आ गया फाइव टाइम्स। ईपीएस कैसे निकालोगे सर? अब देखो ईपीएस कैसे निकाल, क्या मार्केट प्राइस पता है? यस। और प्राइस अर्निंग रेशियो तो फाइव है, तो one one fifty divided by five, EPS कितना आ गया तीस, और नंबर ऑफ शेयर्स मालूम है तो एक लाख पचास हज़ार इंटू तीस कर दिया तो ये आ गया चार लाख फोर्टी फाइव लाख, और forty five lakh divided by one lakh sixty thousand किया होगा। सर दिखा दो, इतना टाइम नहीं है हमारे पास, अब डिस बनाने लगे क्वेश्चन, तो बनाने नहीं लगा, मैं समझा रहा था। तो मेरे ख्याल से ये बात समझ में आ गई, ये मैंने एक्चुअल में लिखा कि क्या क्या हो गया। अब प्रमोटर्स होल्डिंग, मैंने कहा कि भाई प्रमोटर्स के पास कितने शेयर्स है, बोले 120 लाख, जो कि है 75%, तो उस हिसाब से हमको 160 लाख शेयर्स रखना पड़ेगा। मतलब हमको 10 लाख शेयर्स इश्यू करना पड़ेगा किसको, माइनॉरिटी को। तो मतलब तीन, और ऑलरेडी उनके पास 30 लाख है तो तीन के बदले में एक, तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। अब उसने बोला एमपीएस ऑफ आफ्टर इश्यू, तो पहले मैंने गिवन है केई, केई से प्राइस अर्निंग रेशियो निकाला, प्राइस अर्निंग रेशियो से ईपीएस निकाल लिया, और ईपीएस से टोटल अर्निंग निकाल लिया, और टोटल अर्निंग से वापस हमने ईपीएस निकाल बोनस के बाद, और ईपीएस को मल्टीप्लाई किया तो ये एमपीएस आ गया, सिंपल था। और सर फ्री फ्लोट मार्केट निकल जाएगा, अब नंबर ऑफ शेयर्स हो गया चालीस, एक शेयर का प्राइस ये है, तो ये आंसर है। अच्छा क्वेश्चन है, प्लीज इसको करके जाना, एग्जाम में आता है। चलिए आगे। ओहो, ये क्वेश्चन बड़ा वाला क्वेश्चन, बैंक वाला, कभी सुना है ना मर्जर में अपने सीनियर से या अपने साथियों से जब सुनोगे कि कहोगे एक बैंक वाला क्वेश्चन है, यस, उसमें एक ही समस्या है, बाकी समस्या नहीं। सर डिस्कस कर ले क्या? हाँ डिस्कस कर लेते हैं। बड़े बड़े क्वेश्चन अब स्टार्ट हो गए आपके।
बोले बैंक आर 2005 में इस्टेब्लिश हुआ था इंडिया में, और बैंक की स्थिति बहुत ही नाजुक है बैंक आर की, डू और डाई वाली सिचुएशन, करो या मरो। उसका ग्रॉस एनपीए 40% है, एनपीए का मतलब पता है सर, नॉन परफॉर्मिंग एसेट, और कार है कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो, कैपिटल ये फॉर्मूला गलत है, कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो क्या होता है? Capital employed divided by risk weighted asset, ये फॉर्मूला गलत दे दिया था उन्होंने। Capital employed divided by risk weighted asset, ऐसा फॉर्मूला है कार का। कैपिटल मतलब सर जितना एसेट्स है उसमें हमारा कैपिटल कितना लगा है, है कितना टाइम्स या परसेंटेज में निकाल लो, मतलब सर जितना एसेट्स है उसमें हमारा पैसा कितना है, बोले सिर्फ 4%। एनपीए यार कम होना चाहिए और हमारा पैसा ज्यादा लगना चाहिए तभी तो मजा है। कार क्या होना चाहिए, ज्यादा होना चाहिए। कार 1 कार 2 ऐसा पढ़ा था बैंकिंग में आपने, पर खैर नेटवर्थ ऑफ बैंक की अच्छी नहीं है और शेयर रेगुलरली ट्रेड नहीं हो रहा है। लास्ट वीक में 8 रुपए पर, कौन सा बैंक है? Bank are. Condition खराब हो चुकी है पूरी तरह से बैंक। और आरबीआई ने सजेस्ट किया कि बंद करो या तो किसी के साथ मर्ज कर दो। एक बैंक आया जिसका नाम है P, bank P, professionally managed bank with low gross NPV 5% और नेट एनपीए 0%। और यहाँ भी ग्रॉस दिया तो ग्रॉस के साथ ग्रॉस करो, मतलब सर यहाँ एनपीए किस कितना है इसका, सिर्फ 5%, और जो बैंक की कंडीशन खराब है उसका एनपीए था 40%। कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो यहाँ कितना था, 4% सिर्फ, और यहाँ कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो है 16%, बताओ कितना है। और यहाँ शेयर का प्राइस कितना है 128, और यहाँ शेयर का प्राइस कितना था 8 रुपए। The board of director of bank P has submitted a proposal to RBI to take over, बोले टेक ओवर कर लीजिए, ठीक है। बैंकिंग बिजनेस में जैसा बैलेंस शीट बनाना चाहिए था वैसा बैलेंस शीट बनाया। मैं बैलेंस शीट पढ़ने के चक्कर में ज़्यादा नहीं हूँ, सीधे काम की बात कर। It was decided to issue shares, shares जो इश्यू किया जाएगा वो बुक वैल्यू पर किया जाएगा, किसको? Bank P to the share. मतलब सर ये परचेसिंग बैंक हो गई, परचेसिंग कंपनी बोल दो, और ये है वेंडर कंपनी। काम बहुत सावधानी से करना, क्योंकि जितने अभी तक क्वेश्चन आए थे पहले इधर लिखा था परचेसिंग, इधर लिखा था वेंडर, इस बार इधर है परचेसिंग, इधर है वेंडर। हो जाएगा सर, हो जाएगा।
All assets and liabilities are to be taken over at book value. बस इस बात से मुझे समस्या, इससे लग रहा है ये amalgamation in the nature of merger है, जबकि इस बैंकिंग वाले जितने भी क्वेश्चन है इंस्टीट्यूट ने amalgamation in the nature of purchase से किया है। हे भगवान सर प्लीज इतना हैवी शब्द यूज ना करो तो ज्यादा ठीक है। देखते हैं और जरूरत क्या है मर्जर और परचेज की, बताऊंगा। चलो जी, स्वैप रेशो वेट दिया है एनपीए के बेसिस पे, कार के बेसिस पे, एमपीएस के बेसिस पे, बुक वैल्यू के बेसिस पे निकाल लेंगे। फिर ऊपर आता है वेंडर कंपनी, नीचे आता है परचेसिंग। बस एक समस्या है, अब सुनना पड़ेगा। हम कार के बेसिस पे कर लेंगे, हम लोग एमपीएस के बेसिस पे कर लेंगे, हम लोग बुक वैल्यू पर, पर एनपीए के बेसिस पे सोचो यार, सोचना ध्यान से आराम से। इसका एनपीए कितना है? बोले चालीस परसेंट, और इसका एनपीए कितना है? चार परसेंट। हमारी कंपनी का एनपीए है चालीस, चार परसेंट, सिर्फ चार परसेंट, और सामने वाली कंपनी ओहो फोर्टी परसेंट बहुत ज्यादा है। अगर मैं स्वैप रेशो निकालूं और आपको कहना ये ऊपर लेना चाहिए तो फोर्टी डिवाइडेड बाय फोर हो गया, मतलब एक शेयर के बदले में दस शेयर दे रहे हैं। मान लो, मान लो अगर सामने वाली कंपनी का एनपीए, सामने वाली बैंक का एनपीए और ज्यादा होता तो और बुरा कंपनी है ना यार। और मान लो सर ये अस्सी परसेंट होता तो फिर फॉर्मूला अस्सी डिवाइडेड बाय चार और फिर सर बीस से आ जाता। यस यार, कितनी बेवकूफी वाली बात नहीं हो जाती। NPA, NPA non performing asset, loss एक टाइप का, और अगर लॉस है तो यार लॉस ज्यादा होगा तो हम उसको ज्यादा शेयर्स देंगे, क्या बेवकूफी है यार। It means क्या कहना चाहते हो, एक बात याद रखना, सिर्फ इसी में दिक्कत है, बैंकिंग वाली जो भी मर्जर आएगा उसमें एनपीए में फॉर्मूला उल्टा लगेगा। मतलब वैसे तो वेंडर कंपनी ऊपर होता है, परचेसिंग कंपनी नीचे होता, लेकिन जहां एनपीए आएगा वहां परचेसिंग कंपनी ऊपर हो जाएगा और वेंडर कंपनी नीचे हो जाएगा। That's it, बाकी और मुझे कुछ समझाना नहीं है। तो यहाँ लिखा है, मैंने सब लिख लिया, एनपीए, कार, एमपीएस और बुक वैल्यू पर। एनपीए के बेसिस में मैंने फाइव डिवाइडेड बाय फोर्टी किया।
लिख भी दिए एनपीए कंपनी का लॉस है, इस कंडीशन में फॉर्मूला रिवर्स हो जाएगा। और बाकी सारी चीजें on the basis of CAR, on the basis of MPS, और वेट भी साथ साथ मल्टीप्लाई किया तो स्वैप रेशियो आ गया point one two five is to one. अब कोई दिक्कत नहीं, बस एक ही चीज याद रखना, ठीक है सर, बात खत्म हो। तो पहला तो काम हो गया स्वैप रेशो। क्या स्वैप रेशो में याद रखने वाली बात है? यस। और कौन सी चीज याद रखने वाली बात है? एनपीए। नंबर ऑफ शेयर्स कितना इश्यू करेंगे तो हो जाएगा ये भी। एक शेयर कितने का है? दस का, तो सामने वाली कंपनी में कितने शेयर्स है? पचास, और पॉइंट वन फाइव आया था, पचास इंटू पॉइंट वन फाइव, तो सेवन पॉइंट फाइव शेयर्स इश्यू करेंगे, सेवन पॉइंट फाइव लैक्स, वो तो निकल गया हो। नहीं गड़बड़ कैसे हो गया? पॉइंट वन टू फाइव आया क्या swap ratio? Point one two five है, सॉरी पॉइंट वन फाइव ले ले। साम-, सामने वाली कंपनी ये नहीं है, यही गड़बड़ तो यही हो रहा है ना, आप ही से हो रहा है सर। फोर्टीन है, fourteen, fourteen into point one two five, तो वन पॉइंट सेवन फाइव, ठीक, तो one point seven five lakh issue, ये भी हो गया। आगे क्या मांगा है? आगे मांगा है बैलेंस शीट आफ्टर मर्जर। तो बैलेंस शीट आफ्टर मर्जर कुछ नहीं करना है भाई, बैलेंस शीट को बैलेंस शीट देखकर बनाना है, कुछ स्पेशल नहीं। मतलब इन दोनों को जोड़ देंगे क्या? क्या इसको भी जोड़ देंगे? यस। क्या इन्वेस्टमेंट भी जोड़ देंगे? यस। क्या एडवांस भी जोड़ देंगे? यस। क्या अदर एसेट भी जोड़ देंगे? तो एसेट्स में तो कुछ है नहीं, सब जोड़ जोड़ के लिखना। ये वाले में कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब ऐड, और इधर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ तक, यहाँ से समस्या सर, इसमें क्या समस्या? पहले से शेयर था पचास, फिफ्टी, ये वाला ना यार फिफ्टी, यस, और हमने नया शेयर इश्यू किया वन पॉइंट सेवन फाइव इंटू दस, तो फाइव वन सेवन। कोई प्रॉब्लम है क्या? कोई प्रॉब्लम नहीं। अब रिजर्व एंड सरप्लस क्या करना है? अब रिजर्व एंड सरप्लस का जनरली हम क्या करते थे? हम करते थे सर रिजर्व एंड सरप्लस में काम क्या करते थे, कुछ याद आया? बुक वैल्यू पर शेयर निकालते थे, वो कैसे करते थे मैं याद दिला देता हूँ सर। हम पहले लेते थे नेटवर्थ, नेटवर्थ को डेबिट करते थे, यस बिल्कुल सही बोल रहा। अब नेटवर्थ क्या है? तो सामने वाली कंपनी का नेटवर्थ ये, यस, एक सौ चालीस प्लस सत्तर।
तो सर डेबिट करते थे टू वन ज़ीरो, एग्री ना यार, टू, और यहाँ लिखते थे रिजर्व एंड सरप्लस लेते थे सर, याद करो, हाँ कितना लेना है रिजर्व, सेवेंटी टू परचेस कंसिडरेशन लिखते थे। अब हम कितने शेयर इश्यू कर रहे हैं, वन पॉइंट सेवन फाइव, और हमारी कंपनी का शेयर कितने का है, दस का, तो सर यहाँ सेवनटीन पॉइंट फाइव हो जाता था, दस का है ना यार, दस का शेयर। अब डिफरेंस निकल, seventy plus seventeen point five minus one zero, seventeen point five आ रहा कि वन सेवन ज़ीरो, पर बस वो देखना, वन पॉइंट सेवन फाइव, हाँ ठीक है, तो सेवनटीन पॉइंट डिफरेंस इधर आएगा सर, और इधर आएगा तो इसको भी हम जनरल रिजर्व ही लिखते थे, याद है, yes, two one zero minus seventy minus seventeen point five, और यहाँ आ जाता है वन ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव, ठीक है। और फिर हम करते क्या थे सर, हम ये रिजर्व लेते थे, ये वाला फिफ्टी फाइव हंड्रेड प्लस रिजर्व ये भी सेवेंटी ऐड हो जाएगा, प्लस डिफरेंस आता था तो माइनस कर देते, यहाँ प्लस है तो वन ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव, ऐसा ही मैं करता। लेकिन बैंकिंग के जितने भी क्वेश्चन है इंस्टीट्यूट ने ऐसा नहीं किया, इनका कहना है ये amalgamation in the nature of purchase, और वो लोग क्या कर रहे हैं, बस इस पे मेहनत करना है। बोले amalgamation in the nature of purchase में रिजर्व टेकन नहीं, टेकन ओवर नहीं होता। बोले मतलब, बोले मतलब ये है कि टू यहाँ सीधा बिजनेस परचेस लिख देना और कितना लिख देना सेवनटीन पॉइंट फाइव बस, और बचा हुआ जो डिफरेंस इधर आता तो गुडविल और इधर आता तो सीधा कैपिटल रिजर्व लिख देना, और कैपिटल रिजर्व आ गया two one zero minus seventeen point five, capital reserve लिख देना one ninety point five zero अगर मेरा कैलकुलेशन। तो बोले रिजर्व सामने वाली का, बोले सामने वाली का रिजर्व हम लिखेंगे नहीं, सिर्फ फिफ्टी फाइव हंड्रेड लिखेंगे। उन्होंने क्या किया, सामने वाली कंपनी का रिजर्व लिखा और कैपिटल रिजर्व निकाला। कैसे निकाला वो मैं आपको समझा चुका हूँ, और ये बैलेंस शीट का टोटल बराबर होना, ठीक है। तो अगर बैंकिंग वाले क्वेश्चंस में दो प्रॉब्लम आपको, दो चीज़ें समझाएँ जो आपको याद रखना पड़ेगा। पहला प्रॉब्लम कौन सा, वही वाला, हाँ सर याद आया, और दूसरा प्रॉब्लम ये वाला। आगे चले सर, पहला प्रॉब्लम कौन सा, बोला एनपीए वाला ना भाई, अच्छा अच्छा ठीक।
तो sir point number A B C तो हो गया था, आगे कुछ नहीं, आगे और है क्या सर? हमसे क्या पूछा, बोले कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो निकालिए और एनपीए निकालिए in percentage after merger. Capital adequacy ratio formula क्या था sir? Formula capital adequacy ratio का capital employed divided by risk weighted assets. अब एक बात बताओ, क्या इसका मुझे रिस्क वेटेड एसेट पता है? नहीं, होता क्या वो भी नहीं मालूम, पर इन दोनों का क्या कैपिटल एम्प्लॉयड पता है? हाँ सर। क्या इन दोनों का कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो पता है? यस सर। इसका है 16%, नहीं इसका है 4%। कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो निकला था ना यार, इसका है 16% सर और इसका शायद 4% होगा कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो। यस 4%। तो जब हमें कैपिटल एम्प्लॉयड पता है और कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो मर्जर से पहले पता है, तो इससे क्या रिस्क वेटेड एसेट निकल जाएगा? यस सर। फिर रिस्क वेटेड एसेट को जोड़ देंगे और कैपिटल एम्प्लॉयड तो ऑलरेडी हमारा निकला हुआ है, तो काम हो जाएगा। कैसे निकला हुआ है सर? बैलेंस शीट में देखोगे तो ये कैपिटल एम्प्लॉयड आपको दिख जाएगा, कैपिटल एम्प्लॉयड काम हो जाएगा क्या? यस सर। तो चलो देखिए कैसे। तो इसका 210 और 6000 अलग अलग ले लिया सबसे पहले मैं, यस, उसका 4%, तो ये आ गया मेरा रिस्क वेटेड एसेट। इन दोनों को जोड़ा तो ये आ गया और इन दोनों को जोड़ दिया तो ये आ गया। चाहो तो इनको एक साथ जोड़ सकते हो, ठीक है। और परसेंटेज निकाला तो ये आ गया 14.53% कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो आफ्टर मर्जर। ऐसे उसने एनपीए आफ्टर मर्जर बोला, तो एनपीए, एनपीए, एनपीए किस पे निकलता है सर? एडवांसेस पे निकलता है एनपीए। और एडवांसेस है कि हमारे पास? हाँ सर। और जो बचा वो बैड डेट्स, मैं बैड डेट्स ही बोलता हूँ अभी। तो सर यहाँ का एनपीए करीब करीब 40% है और इसका एनपीए शायद 5% है या 4% है, वो देख लेना आप, 5% है, 5%। तो सर अगर मैं एडवांसेस से मल्टीप्लाई करूं तो बैड डेट्स निकलेगा या एनपीए इन रुपीस निकल जाएगा? यस, और इन दोनों को जोड़ देंगे, बात खत्म, सिंपल है।
तो 3500, 27,000, इसका ये आ गया एनपीए इन रुपीज, इन दोनों को जोड़ दिया, इन दोनों को जोड़ दिया, बात खत्म हो गई। सर ये परसेंटेज में निकालना है कि वैसे तो क्वेश्चन में बोला भी नहीं है और इंस्टीट्यूट ने किया भी नहीं है परसेंटेज में, पर हम जब इतना किया तो एक काम और कर देंगे और हमने परसेंटेज, ठीक, तो आपका मर्जर खत्म हुआ। ये भगवान, सर बड़ा टॉपिक है, बड़ा टॉपिक नहीं है यार, पर वो छोटा सा टॉपिक है, एग्जाम में आती, इसलिए मैंने थोड़ा डिटेल में समझा दिया, टेंशन नहीं। ठीक है सर, अभी आगे चले। यस सर, एक क्वेश्चन मैंने कहा था कि एक क्वेश्चन होगा, वो होगा D merger, question number thirty, question number thirty two मुझे करवाना है, अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से करना पड़ेगा। तो डी मर्जर का एक ही क्वेश्चन है, पढ़ते हैं, क्वेश्चन रीड करने में टाइम लगता है। तो following information relating to Fortune India Limited, एक कंपनी जिसका फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड, आपको याद आ जाएगा क्वेश्चन, ये पिक्चर भी आपका बना होगा। एक कंपनी जिसका नाम है फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड, उसके दो डिवीजन है, एक है फार्मा डिवीजन और एक है एफएमसीजी। तो दो डिवीजन ले लेते हैं, एक कौन सा है फार्मा डिवीजन और एक कौन सा है एफएमसीजी। सर ये जो बीच में लिखा वो सब आ जाएगा, ये मेरे पास ऑलरेडी बना हुआ, बच्चों को बनाया तो वही डिस्कस। फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड के दो डिवीजन हो गए, फार्मा और FMCG. Paid up share capital of Fortune India Limited तीन लाख शेयर है, एक रुपए का एक है। तो फॉर्च्यून इंडिया के तीन हजार लाख शेयर्स हैं और एक रुपए का एक है। यहां तक क्वेश्चन पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं हो रही। Fortune India Limited decided to demerge pharma division as Fortune Pharma from first April 2009। यही समझने की बात। वो क्या समझाने की कोशिश कर रहे, वो ये समझाने की कोशिश कर रहे फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड में दो था, एफएमसीजी और फार्मा। तो बोले फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड में बस एफएमसीजी रहेगा और फार्मा डिवीजन को हमने अलग कर दिया, डीमर्ज कर दिया, और मैंने कहा आपका अलग नाम है और आपका नाम हो गया pharma limited, Fortune pharma limited. ये डिवीजन मतलब सर ये कंपनी एग्जिस्टिंग कंपनी है जिसमें सिर्फ एफएमसीजी रह जाएगा और एक नई कंपनी बन इसी का पार्ट है और जिसका नाम है फार्मा, फॉर्च्यून फार्मा लिमिटेड। और ये डीमर्ज कब किया, बोले एक अप्रैल 2009 को हमने डीमर्ज कर दिया। यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है, आगे चले।
फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड डिसाइड क्या नाम हो गया, फार्मा डिवीजन का फॉर्च्यून फार्मा लिमिटेड बोल रहा है। डिटेल्स दे रखा फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड का thirty first March Fortune India limited, और ये डिटेल कब का है, थर्टी फर्स्ट मार्च दो हजार नौ। मतलब सर इसमें दोनों लोग हैं क्योंकि ये मर्जर से पहले का है, एक दिन पहले का। मतलब ये जो एसेट्स और लायबिलिटी दे रखा है वो दोनों डिवीजन का, एफएमसीजी का भी है प्लस फार्मा का भी है। और ये जो डिटेल दे रखा है ये एक अप्रैल का, मतलब इसमें फॉर्च्यून। अब ध्यान से मैं आपसे पूछ रहा हूँ, जरूरत नहीं है कहाँ पड़ेगी जरूरत, सब सोचेंगे। ये दोनों का मिलाकर है, हाँ सर, और ये सिर्फ फॉर्च्यून फार्मा का है, तो क्या बचा हुआ निकल सकता है? यस सर। अब जो बचा हुआ होगा वो किसका होगा, एफएमसीजी का होगा। सोचेंगे आगे रिक्वायरमेंट क्या है। रिक्वायरमेंट आगे लिखा है, board of director of company has decided to issue necessary equity shares of Fortune Pharma Limited of rupees one each without any consideration to shareholder of Fortune India Limited. For sir ये बोल क्या रहा है, बस यही तो समझाना है बच्चे, बाकी काम हो चुका। अब ध्यान से समझना मेरी बात को, मैं क्या बोल रहा हूँ। ये भाई साहब कौन है, ये है शेयर होल्डर्स। कौन सी कंपनी के, इसी के थे फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड। एफएमसीजी भी इन्हीं का था, फार्मा भी इन्हीं का था, बहुत खुश थे। अब इन भाई साहब ने डीमर्ज कर दिया और ये कह गए ऐसे कैसे डीमर्ज कर दोगे, मतलब यार हमारी चीज आपने कंपनी अलग बना दी, एक डिवीजन अलग कर दिया, और डिवीजन अलग कर दिया तो हमारा तो इसमें हक है और हमको तो इस कंपनी के शेयर्स मिलना, और एक पैसा नहीं देंगे, पैसे मत मांगना क्योंकि तो हमारा ही है। इट मीन्स आप कह रहे हो कि यार दो कंपनी कर दे रहा है, ठीक है, हम तो शेयर होल्डर पहली वाली कंपनी के, हम तो शेयर होल्डर जो है वो इसी के हैं, एफएमसीजी वाले के। पर अगर आप फार्मा को अलग कर रहे हो तो वो तो हमारा ही है ना भाई, तो हमको तो शेयर इश्यू करना पड़ेगा। यस, और शेयर फ्री में इश्यू करना पड़ेगा, पैसे नहीं मांग सकते। बोले ठीक है। अब सवाल ये है कि कितने शेयर्स इश्यू करेंगे और ये है कितने लोग, ये तो वैसे तीन हजार लाख लोग हैं, कितने शेयर्स इश्यू करेंगे, सवाल बस इतना। कौन इश्यू करेगा, फॉर्च्यून फार्मा लिमिटेड। इनको, ये शेयर होल्डर किसके हैं सर, ये share holder Fortune India Limited के, तो वही पूछ रहा है, वही मांगा भी है question. Board of director company decided necessary shares, necessary shares Fortune Pharma के without any consideration to share holder of Fortune India Limited. और इसके लिए ट्रांसफर करोगे एसेट लायबिलिटी का बुक वैल्यू पर, प्रॉफिट दे रखा है 2009-10 का 11,400, एस्टिमेटेड दे रखा है, एस्टिमेटेड का मतलब, अ, पास्ट का नहीं फ्यूचर का प्रॉफिट, किस किस का, फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड और फॉर्च्यून फार्मा लिमिटेड।
चलो पहुँचे। फॉर्च्यून इंडिया कौन है? फॉर्च्यून फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड का प्रॉफिट दे रखा है ग्यारह हजार चार सौ और फॉर्च्यून फार्मा लिमिटेड का प्रॉफिट दे रखा है fifteen hundred lakhs. Price earning ratio भी दिया है इसका फोर्टी टू और इसका है प्राइस अर्निंग रेशियो दिया है कि नहीं, इसका प्राइस अर्निंग रेशियो दिया है कि एमपीएस दिया है? सर इसका तो मार्केट प्राइस ही दे दिया ना twenty four point five zero इसका फॉर्च्यून, और प्राइस अर्निंग रेशियो भी है। चलो जो है पहले उसे लिख ले क्या, इसका एमपीएस भी है, ये भी है और ये भी, ये इन्फॉर्मेशन दी। अब जरा सोचते आराम से सोचते यार सर ये प्रॉफिट है, ये एमपीएस है, प्राइस अर्निंग रेशियो है, इससे क्या ईपीएस निकल सकता है? यस, फ्यूचर का twenty four point five divided by twenty five, तो ईपीएस आ गया सर पॉइंट नाइन एट। अब ईपीएस है और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, और आपको मालूम है कि profit after tax divided by EPS करोगे ये एक शेयर पर, तो टोटल चौदह सौ सत्तर कितने शेयर्स पे, तो sir one four seven zero divided by point nine eight, तो नंबर ऑफ शेयर्स इस कंपनी के निकलेंगे पंद्रह सौ लाख। तो मतलब यार इनको जो शेयर इश्यू हो रहा है वो तीन हजार लाख नहीं हो रहा है, टोटल शेयर इश्यू हो रहा है पंद्रह सौ लाख। तो पहले नंबर पे शायद वही पूछा है कि बताइए कितने शेयर्स इश्यू कर रहे हैं, कौन इश्यू कर रहा है? फॉर्च्यून फार्मा लिमिटेड, किसको? फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड के शेयर्स को। निकल जाएगा क्या? यस, तो वही काम किया होगा। तीन हजार लाख ये तो निकल गया सर, ये पंद्रह सौ लाख शेयर, ठीक है, मतलब एक के बदले में पॉइंट फाइव। एमपीएस निकालना है फॉर्च्यून फार्मा लिमिटेड, एमपीएस निकल सकता है फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड, मतलब उस कंपनी का। एमपीएस कैसे निकलेगा सर? पैट मालूम है, यस, और यहाँ तीन हजार लाख शेयर्स है, तो इसके बदौलत ईपीएस निकल जाएगा, प्राइस अर्निंग रेशियो से मल्टीप्लाई करोगे एमपीएस, ये भी कोई दिक्कत की बात नहीं। और बुक वैल्यू पर शेयर में ये बस इतना कहना कि टोटल एसेट ले लिया मैंने सत्तर हजार, किसका है सर ये सेवेंटी थाउजेंड, सत्तर हजार मैंने कैसे लिया होगा, इन सबको ऐड करके ले, और उसमें से फॉर्च्यून इंडिया का मैंने हटा दिया, ये वाला लिया मैंने। इसमें कौन-कौन थे, एफएमसीजी भी था, एफएमसी, और सर इसमें क्या था, फार्मा। अगर मैं फार्मा को हटा दिया तो बचा क्या, सिर्फ एफएमसीजी, और फॉर्च्यून इंडिया लिमिटेड में तो सिर्फ एफएमसीजी है, तो book value per share assets minus liability करोगे तो बुक वैल्यू पर शेयर हो जाएगा। कोई किया है उन्होंने, टोटल दिया था, उसमें से फार्मा हटा के एफएमसीजी आ गया। हाँ सर ये तो हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन में क्या खास बात थी, कुछ खास बात नहीं थी, बस क्वेश्चन समझने में दिक्कत।
क्वेश्चन नंबर थर्टी। डीमर्जर का क्वेश्चन खत्म हो गया कि बस डीमर्जर का वही एक क्वेश्चन था जो खत्म हो गया। अब थोड़े इधर उधर के क्वेश्चन है वो भी करते हुए चलते हैं, ठीक है जी। चले काम करें, टाइम नहीं है, करना पड़ेगा हम लोग करते हैं। बोले mister X intent value of business पता करना चाहते हैं किसका, पी क्यू आर लिमिटेड। कोई कंपनी है पी क्यू आर लिमिटेड और उसका जो फ्यूचर में कैश फ्लो आने वाला है उससे वैल्यू ऑफ बिजनेस पता करना चाहते हैं। सर उसका प्रेजेंट वैल्यू निकाल लेंगे, यस। और आफ्टर टैक्स कैश फ्लो दिया है this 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 this, और it is further estimated that पाँच साल के बाद कैश फ्लो का जो ग्रोथ रेट है वो आठ परसेंट हो जाएगा। सर ये तो हमने कॉर्पोरेट वैल्यूएशन में किया हुआ है। और परपेचुअल कैश फ्लो कितना आ जाएगा, दस हजार दो सौ साठ at the end of fifth year. तो निकाल ले, कुछ नहीं है। डिस्काउंटिंग कितने परसेंट, डिस्काउंटिंग करना आपको ट्वेंटी परसेंट, तो वैल्यू ऑफ बिजनेस निकल सकता। पहले जो भी है ये जो है इसको कितने परसेंट से डिस्काउंटिंग किया, बीस परसेंट से। और फिर F C F F five six दिया है आपको वन जीरो टू सिक्स जीरो, ये आ गया। कुछ बच्चे ना मालूम है क्या समझ रहे थे, ये दस हजार दो सौ साठ को परपेचुअल टर्मिनल कैश फ्लो समझ, टर्मिनल वैल्यू समझ रहे थे, समझ रहे हो ना, मतलब इसी, इसी को समझ रहे थे value of firm fifth year का। क्यों, मैंने पूछा क्यों समझ रहे हो भाई, उनका कहना है सर इतना बड़ा फिगर है बाकी सब छोटे छोटे फिगर है, ये क्या लॉजिक हो। ठीक है सर, तो जो आया ये आ गया वैल्यू ऑफ बिजनेस। मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं जाएगी। आगे बढ़े, फर्म के पास डेट है तीन हजार छह सौ बीस और कैश एंड बैंक बैलेंस है टू सेवन वन जीरो। तो share holder value, value per share निकालना अगर सामने वाली कंपनी में one fifty one point five zero lakh shares है, वैल्यू पर शेयर कुछ नहीं करना भाई, जो वैल्यू ऑफ बिजनेस आया उसमें से वैल्यू ऑफ डेट माइनस कर देना तो आएगा value of equity, divided by number of shares करोगे तो वैल्यू पर शेयर। आगे क्या मांगा था, बोले अगर फर्म को टेक ओवर बिड है दो सौ पच्चीस रुपए में शेयर मांगा जा रहा है, आपके पास जो शेयर है उसकी वैल्यू कितनी है सर, उसकी वैल्यू है टू फोर्टी वन और इससे इस इसका मांगा जा रहा है टू टू फाइव में, क्या हमें ऑफर एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए हंड्रेड परसेंट, वही उसने लिखा है। तो इसमें समझाने वाला कुछ नहीं था, इसलिए हम स्पीड से चल दिए, क्योंकि वैल्यू ऑफ बिजनेस ना जाने हमने कॉर्पोरेट वैल्यूएशन में ढंग से कर रखा। चले जी आगे, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन बोल रहा है Yes limited wants to acquire, किसको खरीदना है? No limited. Yes limited no limited को खरीदने वाला। तो cash flow of Yes limited and merger, याद रखना ये नो लिमिटेड का नहीं है, मर्ज एंटिटी का कैश फ्लो है। ये कैश फ्लो दे रखा, कैश फ्लो दे रखा है और उसके बाद परपेचुअल ग्रोथ दे रखा है। अगर यस लिमिटेड मर्जर नहीं करता है तो बोले ग्रोथ रेट कितना है? पाँच परसेंट, और मर्ज एंटिटी का ग्रोथ रेट है छः percent. Cost of capital discounting किससे करना है? Fifteen. Number of shares outstanding in both the company before the merger is the same. बोले नंबर ऑफ शेयर्स सेम है दोनों कंपनी में, मतलब सर एक कंपनी का एक लाख है तो दूसरी कंपनी का भी एक लाख होगा, सेम। एक का दो लाख है तो दूसरी का भी दो लाख होगा, ठीक है। And the company agree to exchange ratio point five shares, मतलब सामने वाली कंपनी को जितने हमारे शेयर्स है मर्जर के बाद दूसरी कंपनी के शेयर ठीक हमारी कंपनी के आधे रहेगी। संभाल लिया ना। प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर पंद्रह परसेंट के हिसाब से दिया हुआ है। सबसे पहले मांग रहा है value of Yes limited before and after. अगर हम मर्जर नहीं करते, अगर हम मर्जर कर लेते तो बिल्कुल ध्यान से समझना, यस लिमिटेड का वैल्यू निकल सकता है मर्जर से पहले, यस, और मर्ज एंटिटी का वैल्यू निकल सकता है, yes. Compute the value of Yes limited before merger and after merger. Sir पहले निकाले क्या? यस। देखिए कुछ नहीं है, डिस्काउंटिंग कितने परसेंट से करना ये आपको मालूम है, बस यहाँ पाँच परसेंट का ग्रोथ कर लेना, तो ये आ गया थ्री सिक्स सेवन फाइव और उसका प्रेजेंट वैल्यू निकाला तो फाइनल आंसर आ गया यस लिमिटेड का मर्जर से पहले वैल्यू था two seven zero eight point nine one. और सर अगर मर्जर कर लेते हैं तो, मर्जर कर लेते हैं तो याद, याद रखना मर्ज एंटिटी का कैश फ्लो दिया है और ये आ गया five three zero eight point four. ठीक है सर, मुझे ये समझाना नहीं है, ये खूब कर लिया है तो इस पे हम टाइम नहीं लगा। ठीक है सर, ये तो हो गया। आगे क्या हो, वैल्यू ऑफ एक्विजिशन। सर ये क्या चीज़ है, सोच के देखते हैं। यस लिमिटेड जब अपने अक, बिना मर्जर के काम हो रहा था अपना अपना, तो वैल्यू कितना आया था टू सेवन जीरो एट, जब मर्ज कर दिया तो फाइव, तो जो एक्स्ट्रा वैल्यू बढ़ी ना वही तो वैल्यू ऑफ एक्विजिशन है, वही पैसा हम सामने वाली कंपनी को दे सकते हैं। तो दिस डिवाइडेड बाय दिस, तो आंसर आ गया two five nine nine point five six. ठीक है।
Sir gain to share holder of Yes limited कैसे निकाल, सुनोगे। जस्ट जब यस लिमिटेड था तो उसकी वैल्यू कितनी थी, 2708.91, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। जब मर्ज किया तो वैल्यू कितनी आ गई सर, ये आ गई वैल्यू। पर ये अकेले यस लिमिटेड के शेयर होल्डर की नहीं है, ये नो लिमिटेड के भी शेयर होल्डर की है। और साफ साफ है कि शेयर एक्सचेंज रेशियो 0.5 है। हमारी जितने शेयर्स है उसके आधे शेयर्स नो लिमिटेड के, तो प्रपोर्शन कर सकते हैं कि यस प्रपोर्शनेट कर सकते हैं, वही मैंने प्रपोर्शनेट किया। तो मर्जर के बाद हमारे, हम सिर्फ हमारे शेयर होल्डर की वैल्यू ये आ गई। तो बताओ गेन कितना आ गया, 830। सर ऐसा भी तो पूछ सकता है गेन बताना share holder of no limited, वो भी पूछ सकता है, वो भी मैंने शायद करवाया होगा। बस काम की चीज़ है इसलिए करवाया हूँ। मैंने लिखा suppose value of no limited before merger 16 lakh था, 1600 ये लिख लिया। और इसको भी प्रपोर्स, मतलब वैल्यू जो मर्जर के बाद होगी उसको हम प्रपोर्शनेट कर देंगे, तो ये आ गया। तो बताओ नो लिमिटेड को कितने का गेन हो रहा है, 169.49। यहाँ तो कोई दिक्कत है क्या नहीं। अब आप आगे एक बो-, बात बोलना चाहता हूँ, अक्सर आ रहा है आजकल एग्जाम में, और उसका नाम बोलते हैं वो ट्रू कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। ये शब्द आ रहा है true cost of acquisition. Sir ये ट्रू कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन क्या है? सीधी सी बात है, मैं सामने वाली कंपनी को खरीद रहा हूँ तो मैं जो पैसा दे रहा हूँ, यार ये गुडविल में पड़ा है, यार सामने वाली कंपनी की वैल्यू मान लो 50 लाख है, जब खरीद रहे थे तब वैल्यू 50 लाख है, और जो अब हम पेमेंट कर रहे हैं तो 55 लाख, तो जो 5 लाख एक्स्ट्रा है ना वही कहलाता आपका कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, कंसोलिडेशन में पड़ा हुआ है वही चीज है। लेकिन इंस्टीट्यूट किसी दूसरे तरीके ऐसा भी किया है एक आध क्वेश्चन में, पर अल्टरनेटिव सभी क्वेश्चन में वो कैसे कर रहा वैसा करवाना मेरी मजबूरी। सर क्या है उनका ये कहना है भाई, नो लिमिटेड को आपने खरीदा, प्लीज सुन लेना, तो नो लिमिटेड का मर्जर से पहले वैल्यू कितना था, 1600, ठीक। अब मर्जर के बाद वैल्यू कितना हो गया, बोले 1769.49। तो यार उनको तो फायदा हो गया, यस हमारी वजह से। मर्जर के बाद वैल्यू ये हो गया मर्जर, तो बोले एक्स्ट्रा कितना उनको फायदा हुआ, बोले वहां, और जो उनको फायदा है जो उनको गेन है वो हमारा कॉस्ट। अजीब ही तरीका है और मजबूरी है करना पड़ेगा। और वो उन्होंने निकाला अगर कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन बोलेगा तो हमें 169.49 ही निकालना पड़ेगा, ठीक।
अरे question, question number 43, yes sir, बोल रहा Elrond limited plan to acquire, किसको खरीद रहे हैं? Doom limited. Relevant financial detail of two firm prior to the merger announcement are. एक कंपनी ये है, इसको मैं बोल सकता हूँ परचेसिंग कंपनी, और ये कौन सी है? Vendor company, purchasing company vendor. Market price of number of shares दिया हुआ है, तो परचेसिंग कंपनी की वैल्यू पचास इंटू बीस सर एक हज़ार लाख रुपए, और इसकी वैल्यू है 250। ठीक है। मर्जर जो ex-, expected to generate gain, अगर आप मर्जर करते हैं तो सिनर्जी है 200 lakh. What is the true cost of merger from the point of view of Elrond? True cost of merger पूछा। सबसे पहले मुझे ये बताओ, अगर मर्जर कर लिया जाता है तो वैल्यू ऑफ मर्ज एंटिटी क्या होगा? सर 1000 ये प्लस 250 ये प्लस 200 ये, तो 1000 प्लस 250 प्लस 2, सर ये होगा 1450। इसमें प्रोपोर्शनेट वैल्यू बताओगे किसका? इसका। सर इसको हम कितने शेयर्स इश्यू कर रहे हैं, कहीं ना कहीं लिखा होगा। यस सर 0.5, मतलब सर हम 5 लाख शेयर इश्यू करेंगे, तो टोटल मिलाकर इस कंपनी में 5 लाख शेयर और टोटल मिलाकर 25 लाख। प्रोपोर्शनेट निकाल लिया मैंने, समझ रहे हो? टोटल मिलाकर 25 लाख शेयर है, पर इसका जो बनता है वो तो 5 लाख शेयर है, तो 1450 इंटू 5 डिवाइडेड बाय 25, तो 290 वैल्यू हो गया किसका? डूम लिमिटेड का मर्जर के बाद। जबकि पहले वैल्यू कितना था 250, इनका कहना है 40 लाख है ट्रू कॉस्ट ऑफ मर्जर, और आपको ट्रू कॉस्ट ऑफ, uh, एक्विजिशन और आपको याद करना पड़ेगा, ऐसा वही किया है मैंने। ठीक है, ओके सर, क्वेश्चन नंबर 1 पे आ जाते हैं। थक गया? हाँ सर, पर कोई ऑप्शन भी तो नहीं है। एक और एक थोड़ा सा वाटर ब्रेक ले लेंगे, ड्रिंक वाटर ब्रेक के बाद 2 मिनट का, और उसके बाद फिर स्टार्ट करेंगे और ख़त्म ही करेंगे। और मेरे ख्याल से अब 10 पेजेस बचे हुए, 10-15 पेजेस तो। Question number 1, Long Limited is planning to acquire Tall Limited with the following. Long Limited मतलब ये है परचेसिंग कंपनी और टॉल लिमिटेड। ईपीएस दिया, डीपीएस दिया, नंबर ऑफ शेयर्स।
करंट प्राइस पर शेयर भी देकर रखा है एक सौ अस्सी और एज पर एस्टिमेट टॉल लिमिटेड, तब ये इस एक्सपेक्टेड टू ग्रोथ रेट कितना है सिक्स परसेंट, पर अगर मर्जर कर लिया जाए तो उसकी वजह से कितना हो जाएगा एट परसेंट, मतलब वैल्यू निकालना पड़ेगा, प्राइस बढ़ रहा है छः परसेंट के हिसाब से, मतलब ये पचास रुपये बढ़ जाएगा। बोले छः परसेंट के हिसाब से, पर मर्जर के बाद तो ग्रोथ, तो पहले हमें नेट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन निकालना पड़ेगा। अगर आप साठ रुपए पैट कर रहे हो, कैश में पैट कर रहे हो तो दिक्कत नहीं है, तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन अगर आप साठ रुपए पैट कर रहे हो तो, तो सुनो उन्होंने क्या किया, बोले सामने वाली कंपनी में नंबर ऑफ शेयर्स कितने, बोले अठारह लाख, तो अठारह लाख इंटू साठ हमने इतना पेमेंट किया, ठीक है, और सामने वाली कंपनी की वैल्यू कितनी है, केस दिया है क्या सर फिफ्टी, अठारह लाख इंटू फिफ्टी ये वैल्यू है, तो इसको बोला जाता है कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। यहाँ से मैं सहमत हूँ। और सर अगर हम पॉइंट नंबर टू ध्यान से देखना, पॉइंट नंबर टू कैसे कर रहा, पॉइंट नंबर वन में कोई दिक्कत नहीं, पॉइंट नंबर टू समझने की, ये भी अल्टरनेटिव और ये मुझे सही भी लगता पर मैं दूसरा तरीका भी बताऊँगा, ठीक है। उन्होंने कहा मान लो यार हम वन शेयर इश्यू कर रहे हैं हर तीन के बदले में, तो सामने वाली कंपनी में नंबर ऑफ शेयर्स कितने इश्यू कर रहे हैं हम लोग, छह लाख, और कितने के हिसाब से हमारे शेयर 180, तो एक्चुअल में पेमेंट ये हो गया, यस, और सामने वाली कंपनी की वैल्यू कितनी थी नौ लाख, तो अठारह लाख। इट मीन्स वो कह रहा कि अगर हम कैश डील करें तो ट्रू कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन ये आएगा, अगर हम स्टॉक डील करें तो ट्रू कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन ये आएगा। लेकिन ये, ये कॉन्सेप्चुअल सही है, पर ऐसा हर क्वेश्चन में नहीं बनाया है। मतलब सर दूसरा भी अल्टरनेटिव है, हाँ, जैसा मैं पिछले क्वेश्चन में आपको बता रहा था, उसमें क्या करते हैं, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, पॉइंट नंबर वन में कोई दिक्कत नहीं, पॉइंट नंबर टू में वो क्या करते हैं सुनो, पहले वो वैल्यू निकालते हैं मर्जर के बाद। वो कैसे निकलेगा, बोले पहले प्राइस निकाल लेते, और प्राइस कैसे निकलता है, D divide D one divided by K E minus G. और क्या डी वन हमको पता है, बोले हाँ तीन रुपए, के ई पता है क्या, और जी भी नहीं पता, हालाँकि जी अब हमको कितना लेना आठ। पहले वो के ई निकालते हैं, सर कैसे निकालेंगे के, बोले एक काम करो डी वन ले लो तीन रुपए, पी जीरो ले लीजिए पचास रुपए और ग्रोथ ले लीजिए सिक्स परसेंट। इससे क्या निकाल लीजिए, बोले इससे निकाल लीजिए आप के ई।
और फिर क्योंकि के ई मिल गया तो फिर आप वैल्यू निकालिए 75, और फिर वैल्यू ऑफ टॉल लिमिटेड 75 के हिसाब से ये आ गया और लॉन्ग लिमिटेड का तो उतना है, तो ये आ गया total value of merge entity. उसमें अब हमारा प्रपोर्शनेट देख लेते हैं कि सिक्स ये वैल्यू है कितने लाख शेयर्स, 36 लाख। सर 36 लाख कहाँ से आए जरा बताओगे? बताया होगा ना कितने के बदले में कितने शेयर इश्यू कर, हाँ कितने के बदले में कितने बोला है, 3 के बदले में 1। सामने वाली कंपनी में कितने शेयर्स है, 18 लाख, 18 डिवाइडेड बाय 3, 6 लाख शेयर्स। तो उस हिसाब से प्रोपोर्शनेट उन्होंने वैल्यू निकाल लिया, ये आ गया। और ये तो मालूम ही है इस हिसाब से आ गया, ये आया नेट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन। ऐसे भी कर रखा है सर एग्जाम में हमको कैसे कर, देखो मैं आपसे बोल रहा हूँ कि इस क्वेश्चन में उन्होंने ये कर रखा, लेकिन बहुत सारे क्वेश्चन है जिसमें नेट कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन में उन्होंने ऐसे ही कर रखा, तो प्लीज ऐसे ही कर लेना ना यार, कटना पड़ेगा पर कर लेना। और कुछ मांगा था क्या सर? गेन फ्रॉम एक्विजिशन। अब यार ये गेन फ्रॉम एक्विजिशन भी अजीब तरीके से निकाला, कैसे? बोले एक्विजिशन के बाद वैल्यू ऑफ मर्ज एंटिटी निकाल, ये निकाला बारह रुपये पाँच रुपये, ये जो अर्निंग लिया प्राइस अर्निंग रेशियो से मल्टीप्लाई किया तो ये, और फिर मार्केट वैल्यू बिफोर मर्जर निकाल ली, आंसर आ गया। मतलब इसने टोटल में कर रखा। अगर गेन फ्रॉम एक्विजिशन बोलता तो मैं क्या करता, मैं एमपीएस एमपीएस अलग लिखता बिफोर मर्जर, वैसे भी कर सकती हो, उन्होंने टोटल में कर रखा है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 1 थोड़ा अजीब सा था, पर मैंने आपको बताया कि क्या सीन है। मतलब सर रटने वाला क्वेश्चन था क्या? हाँ, आप ऐसा समझ सकते हो रटने वाला। क्वेश्चन नंबर 44 समझे एक बार। P limited is considering take over R limited, मतलब ये हो गया सर पर, ये भी रटने वाला क्वेश्चन है, प्लीज अच्छे से करना इसको। परचेसिंग कंपनी वेंडर, रटना प-, पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं, कुछ भी कर रखा पर करना पड़ेगा यार। लास्ट वाले क्वेश्चन स्पेशल क्वेश्चन है बिल्कुल।
और इश्यू करा four new shares for every five shares, तब फोर बाय ये आ गया शेयर। और प्रॉफिट बिफोर टैक्स दिया, नंबर ऑफ शेयर्स दिया, प्राइस अर्निंग रेशियो दिया, टैक्स दिया। सबसे पहले market value of both company निकल सकता है कि market value sir before tax दिया तो उसको हम आफ्टर टैक्स करें, निकल जाएगा सर, उसका तो कोई दिक्कत नहीं। ये बिफोर टैक्स दिया, टैक्स प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, नंबर ऑफ शेयर्स है तो ईपीएस है, प्राइस अर्निंग रेशियो दिया, एमपीएस है, नंबर से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया मार्केट। इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, ये वैसे भी बन जाता, मेरी मदद की जरूरत थी। ये शब्द क्या बोल रहा है, value of original share holders, value of original share holder क्या मांग रहा हो? ये एक नया शब्द आ गया, बस यही तो प्रॉब्लम है। ये क्या होता है सर, मुझे खुद को नहीं मालूम। अगर मैं वैल्यू निकालूँगा ओरिजिनल शेयर होल्डर्स, इन्होंने क्या किया, मर्ज किया। मैं फिर मैं समझा देता हूँ इन्होंने क्या करा। इन्होंने कहा देखो भाई हमारी कंपनी में पहले से नंबर ऑफ शेयर्स कितने थे, बोले ये 25, और सामने वाली कंपनी में 4 के बदले में 5 शेयर इश्यू किया। ठीक है सर, ये हमको समझ में आता है। ये आ गया post merger number of shares, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। और उन्होंने इन दोनों वैल्यू को ऐड कर दिया बिना कोई सिनर्जी, बेनिफिट, गेन, प्राइस कुछ नहीं, इन दोनों को ऐड किया। और बोले इसमें चलो प्रोपोर्शनेट करते हैं, इसको बोला वैल्यू ऑफ पी लिमिटेड और इसको बोला वैल्यू ऑफ आर लिमिटेड, ठीक, और इसको बोला value of original share holders. इसका क्या लॉजिक है? कोई लॉजिक नहीं। इसके बाद बोला प्राइस पर शेयर निकालिए आफ्टर मर्जर, ये सही है। प्राइस पर शेयर सर कैसे निकालते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। इसमें सॉल्यूशन नहीं है, बुक में होगा, मैं बुक का भी आपको पीडीएफ दे देता हूँ। इसमें सॉल्यूशन नहीं है पर ये सिंपल है और ये लॉजिक है। सर कैसे निकालोगे प्राइस? क्या मुझे अर्निंग आफ्टर टैक्स मालूम है? यस। इन दोनों को ऐड कर देंगे, इसको हम बोल देंगे पोस्ट कंबाइंड अर्निंग, और डिवाइड किससे कर देंगे? 37 से। Post merger number of shares तो sir 10.5 plus 9.45 divided by 37, तो सर ये आ जाएगा EPS 0.5392। EPS को इसी प्राइस अर्निंग रेशो से मल्टीप्लाई करेंगे अगर अलग से कुछ नहीं दिया होगा तो।
नहीं दिया है, प्राइस अर्निंग रेशियो से मल्टीप्लाई कर दोगे तो पोस्ट मर्जर एमपीएस आ जाएगा। दैट्स इट, वही मांगा था उसने, price of share after merger. और फिर क्या बोलेगा, इम्पैक्ट ऑन मर्जर बोलेगा, तो इम्पैक्ट ऑन मर्जर तो आप निकाल ही लोगे। पॉइंट नंबर, समस्या कहाँ जाए, बस ये एक नई चीज आ गई यार, वैल्यू ऑफ ओरिजिनल, ये आपको रटना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा, ऑप्शन नहीं है आपके पास। ठीक है सर, आगे चले, क्वेश्चन नंबर 39 पढ़े। हाँ sir, H limited agree to buy over business of B limited. H limited है परचेसिंग कंपनी जो बी लिमिटेड को खरीद रहा है। तो summarise balance sheet of H limited and B limited as on thirty first March 2012 R S. H limited sir purchasing company हो गई और ये टारगेट कंपनी हो गई या वेंडर कंपनी, ठीक है। शेयर्स दे रखे हैं, इक्विटी शेयर 100 का एक, 10 का एक, रिजर्व एंड सरप्लस, तो ये थर्टीन हंड्रेड एक्स और ये थर्टी वन पॉइंट फाइव, और ऐसी एसेट से दे रखे, डेफर्ड टैक्स एसेट्स भी दिया। आगे लिखा H limited proposes to buy out, buy out B limited and the following information is provided to you as a part of scheme of buying. ये क्वेश्चन कवर हो जाना चाहिए था कॉर्पोरेट वैल्यूएशन में, पर यहाँ कर रहे हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं। बोल रहा है the weighted average post tax maintainable profit, future maintainable profit दे रखा है, एफएमपी याद होगा, एफएमपी दोनों का एफएमपी दे रखा है और दोनों का कैपिटलाइजेशन रेट दे रखा है 8%। क्यों दिया है सर पता नहीं। इसके अलावा कॉन्टिंजेंट लायबिलिटी दे रखा 300 करोड़, किसका, एच लिमिटेड का। अब आगे क्या बोल रहा है, H limited issue of rupees 100 each to shareholder of B limited in term of exchange ratio. और एक्सचेंज रेशियो कैसे निकालोगे, बोले फेयर वैल्यू के बेसिस पर हम एक्सचेंज रेशियो निकालेंगे। फेयर वैल्यू, तो सर फेयर वैल्यू है क्या, बोले हम वेट देंगे 1 और 3 को, और 1 और 3 क्या, 1 और 3 वेट देंगे किसको, बोले एक तो वैल्यू निकालना आप नेट एसेट बेसिस से और एक निकालना अर्निंग कैपिटलाइजेशन, और उन दोनों से वेटेड एवरेज निकालना तो निकलेगा फेयर वैल्यू, और फिर एक्सचेंज रेशियो वगैरह निकाल लेना। ठीक है, सबसे पहले नेट एसेट वैल्यू, तो कुछ करना नहीं, एसेट्स माइनस लायबिलिटी। सर एसेट्स कहाँ से आए, ये है एसेट्स, ठीक है। और सर लायबिलिटी में क्या आ जाएगा, लायबिलिटी में, लायबिलिटी में कुछ है ही नहीं है, इसमें भी कुछ नहीं है, एक कॉन्टिंजेंट लायबिलिटी वो माइनस हो जाएगा।
Divided by number of shares करेंगे तो वैल्यू पर शेयर हो जाएगा। एक तो एक्सचेंज रेशियो हमको इस पे, दूसरा अर्निंग कैपिटलाइजेशन मेथड, कुछ है ही नहीं है, अर्निंग को हमने कैपिटलाइज किया, डिवाइडेड बाय नंबर किया तो ये आ गया वैल्यू पर शेयर। और फिर हमने वेट निकाला, हमने वेट, इसको कितना वेट देना है वन और इसको देना है टू, वन, शायद गलत तो नहीं निकल, वन और थ्री, अच्छा इसको वन इसको थ्री, तो यहाँ वैल्यू इसको वन इसको वन इसको थ्री, और फिर निकाला तो ये आ गया शेयर एक्सचेंज। ठीक है सर, और कुछ मांगा है कि और, तो दो मिनट का ब्रेक ले लेते हैं, फिर बड़ी मुश्किल से हाफ एन आवर की क्लास बची है, मतलब दस पेजेस और करना है, हमारा टॉपिक खत्म हो जाए, तो ब्रेक हो जाएगा। चलो जी आओ खत्म करें। यस सर, ब्रेक हो गया है क्या? हाँ। तो रेसिडुअल टॉपिक है, अलग-अलग चीज़ें हो सकती है अलग-अलग क्वेश्चंस में, तो मैं बात करता हूँ। सबसे पहले जो मैं बात करूँगा वो बात करूँगा क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पे। अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आया हुआ था कि यस नया क्वेश्चन आया था, एग्जाम में आया था नवंबर दो हज़ार बीस में, बच्चों की हालत ख़राब हो गई थी। आखिर क्वेश्चन क्या कह रहा था ये समझ में नहीं, एक बार डिस्कस कर लेते फिर सोचेंगे क्या करना। लिखा ICL is proposing to take over SVL, मतलब सर आईसीएल हो गया परचेस कंपनी और एसवीएल हो गया vendor company, with an objective to diversify ICL profit after tax. जो आईसीएल का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है बोले अठारह परसेंट से ग्रोथ होगा, अठारह परसेंट, और एसवीएल का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो है वो फिफ्टीन परसेंट से ग्रो होगा। अलग-अलग ग्रोथ रेट दिया एटीन परसेंट। वो the company पे डिविडेंड रेगुलरली और समराइज पीएनएल अकाउंट दे रखा है, सेल्स, पीबीटी, ये प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है और डिविडेंड। ठीक, आगे बढ़े क्या? इसके अलावा ग्रोथ रेट तो दिया, आईसीएल, एसवीएल का, आईसीएल का कितना दिया है, आईसीएल का दिया है सर एटीन परसेंट और इसका फिफ्टीन परसेंट। आगे बढ़ रहा है, इसके अलावा फिक्स एसेट्स हैं, land and building, plant and machinery, furnitures, ये सब मिलाकर 1650। करंट एसेट्स और फिर करंट लायबिलिटी का टोटल दिया है, ये माइनस किया current assets minus current liability, तो अगर नेट एसेट्स और शेयर कैपिटल भी दिया हुआ है 1300 और बोरिंग दिया तो ये 1955। वो बताने की कोशिश कर रहा है कि देखो ये बैलेंस शीट अजीब टाइप से दिया है, हमें जो चाहिए हम ले लेंगे। और मार्केट प्राइस दिया इसका 52 और इसका 75। मतलब यार सर ये आईसीएल का है क्या? हाँ, आईसीएल का 52 और एसवीएल का 75। यार सर एक काम करते हैं ना, मांगा क्या है पहले वो सबसे पहला काम है रिक्वायरमेंट, फिर वापस पढ़ेंगे क्वेश्चन। हमें निकालना है, you are required to determine the premium using net worth adjusted for current value of land and building plus the estimated average profit after tax for the next 5 years. Sir ये क्या मांग रहा है? प्रीमियम बोला, ये प्रीमियम का मतलब क्या है? प्रीमियम बोले साहब अब सुनना ध्यान से, वन बाय वन, यहाँ से रिक्वायरमेंट, यहाँ से ICL management wants to determine the premium on the shares over the current market price which can be paid on the acquisition of SVL. अब समझना ठीक से मैं क्या बोल, रिक्वायरमेंट ऐसी है कि एसवीएल का प्राइस कितना है, बोले 75, 75। बोले आप वैल्यू निकालिए और वैल्यू इस मेथड से निकालिए, क्या बोला हम बाद में समझ। और मान लो वैल्यू आ गया हंड्रेड, हंड्रेड, जबकि एक्चुअल में प्राइस कितना है 75। तो बताओ कितने रुपए ज्यादा है, 75 माइनस 100 डिवाइडेड बाय 75। प्रीमियम पूछ रहा है कि मार्केट प्राइस से वैल्यू कितने ज्यादा है, वो परसेंटेज बता दीजिए। करना सिंपल है, सबसे पहले आपको वैल्यू निकालना है और प्रीमियम निकालना। अगर इस मेथड से काम करते हैं तो, अगर dividend growth formula method use करते हैं तो वैल्यू निकालना, तो हमें वैल्यू निकालना शेयर का। और वैल्यू कौन कौन सा मेथड निकालना, बोले नेटवर्थ से निकालना, डिविडेंड ग्रोथ से निकालना, तो ठीक है हम लोग तैयार हैं। और किसका निकालना है, हमें एसवीएल का निकालना है, हमें इसका निकालना। इसी के मुद्दे पे बात करेंगे तो ज्यादा अच्छा होगा। बोल रहा ICL land and building are stated at current price. बोले आईसीएल का हमें लैंड एंड बिल्डिंग से के वैल्यू से मतलब नहीं है, हमें मतलब है एसवीएल। बोले एसवीएल का लैंड एंड बिल्डिंग जो है वो 3 साल पहले रिवैल्यू हुआ था। लैंड एंड बिल्डिंग कहाँ है?
बोले गलत वैल्यू, ये तीन साल पहले का वैल्यू है, तो तीन साल में लैंड एंड बिल्डिंग पे कुछ ना कुछ तो चेंज हुआ होगा। बोले हाँ, बोले तीस परसेंट पर एनम का वैल्यू बढ़ा है, मतलब वन नाइन जीरो में हमको बढ़ाना पड़ेगा तीस परसेंट सिर्फ लैंड एंड बिल्डिंग। और एसवीएल में ग्रोथ रेट कितना ले लेना, एटीन परसेंट, वो शायद डिविडेंड ग्रोथ मॉडल में काम आए। Net worth adjusted for the current value of land, बोले लैंड एंड बिल्डिंग का करंट वैल्यू लीजिए और नेटवर्थ निकालिए। तो क्या नेटवर्थ दिया है क्वेश्चन में, चेक करोगे नेटवर्थ तो सर ये दोनों है मिलाकर है, यस। नेटवर्थ कितना सेवन एटी। अब लैंड एंड बिल्डिंग कितने से बढ़ा है उसको भी लेना पड़ेगा आपको, चलो ले लेते हैं। अभी कितना है land and building, seven eighty five कहाँ से लिया समझ में आ गया ना यार, यस। इसमें मैंने old value of land and building की माइनस कर दिया, क्योंकि यार वो नेटवर्थ में जुड़ा है, मुझे तो वो इंक्रीज वाला पार्ट निकालना है ना, यस। तो मैंने वन नाइन जीरो माइनस कर दिया। अब मैंने कहा लैंड एंड बिल्डिंग की अभी वैल्यू कितनी है, वन नाइन जीरो को तीस परसेंट, तीस परसेंट, तीस परसेंट, मतलब फैक्टर निकाल ले कि one point three zero into equal to equal to two point one nine seven, और फैक्टर में तीस परसेंट का तीन साल का फ्यूचर वैल्यू फैक्टर निकालना, नहीं भी निकालता तो चल जाता, यहाँ दिया होता कहीं ना कहीं। हाँ सर ये तो दिया टू पॉइंट वन नाइन, ठीक टेबल में दिया, मतलब मुझे इन दोनों के बीच का डिफरेंस लेना था, मैंने इसको माइनस कर दिया, इसको प्लस कर दिया, कोई दिक्कत है क्या? नहीं, यहाँ तक तो। प्लस उसने बोला है आप प्रॉफिट आफ्टर टैक्स लेना अगले पांच साल, अगले पांच साल का, आने वाले पांच साल का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है कहाँ आखिर? प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स तो दो सौ पचास है, बस ये हमको मालूम है। ये तो लिखा है ना सर, एसवीएल का प्रॉफिट हर साल पंद्रह परसेंट से बढ़ेगा। It means अभी प्रॉफिट कितना है सर? अभी प्रॉफिट है टू फिफ्टी। तो हमें करना क्या है, टू फिफ्टी प्लस पंद्रह परसेंट से यहाँ बढ़ाओगे जो भी आएगा, फिफ्टीन परसेंट से बढ़ाओगे जो भी आएगा, फिफ्टीन परसेंट से बढ़ाओगे जो भी आएगा, फिफ्टीन परसेंट, और इन सब का एवरेज कर लेना डिवाइडेड बाय फाइव। क्या कुछ ऐसा होता फ्यूचर वैल्यू एन्युटी फैक्टर बोलते, क्या ऐड किया जा सकता है? यस। और उसने फ्यूचर वैल्यू एन्युटी फैक्टर दिया फिफ्टीन परसेंट का पांच साल।
ओके, तो सर ये मिलाकर आप वैसे भी कर सकते हो, ये सब मिलाकर इसको ऐड कर दिया तो ये टोटल मिलाकर पाँच साल का प्रॉफिट आया फिफ्टीन फिफ्टीन बढ़ाकर, और डिवाइडेड बाय फाइव कर दिया तो ये आ गया एवरेज प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। और फिर ये जो आया divided by number of shares कर दिया, किसके number of shares, number of shares यहाँ लिखा होगा नंबर ऑफ शेयर्स सर 125 और 10 का एक है तो 12.5 से डिवाइड कर दिया तो वैल्यू पर शेयर आ गया। और जबकि ये है 75 तो परसेंटेज निकल गया 49.33 परसेंटेज। अच्छा क्वेश्चन है ये वाला कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा है, बेहतरीन कॉन्सेप्चुअल है, रटने वाला कोई काम। ठीक है सर। और दूसरे एक तो इस, इस तरह से प्रीमियम निकालने की बात किया था, दूसरा बोले डिविडेंड ग्रोथ मॉडल यूज कर लेना। तो डिविडेंड ग्रोथ मॉडल कैसे निकालते हैं sir? P zero is equal to D one divided by K minus G. क्या मुझे डी वन पता है? हाँ सर, कहीं ना कहीं तो दिया होगा, ये दिया है डिविडेंड 125 डिवाइडेड बाय 1.25, दस रुपये आ गया, पर ये डी जीरो हुआ। ग्रोथ ऐड करना पड़ेगा और ग्रोथ कितना ऐड करें, कहीं लिखा था शायद ग्रोथ रेट कि आगे कितना होगा। हाँ, ग्रोथ रेट 18% ले लेना। तो सर 10 निकला है इंटू 1.18, सर के ही नहीं मालूम, याद है क्वेश्चन में पी जीरो दिया है क्या? हाँ सर 75 दिया। तो इस 75 को लेके पहले मैं के ही निकालूँगा पुराने ग्रोथ पे, पुराना ग्रोथ कितना 15%। एक क्वेश्चन में किया है ऐसा तो मुझे नहीं लगता कि दिक्कत होगी। पहले मैंने 75 लेकर 10 लेकर के ही निकाला, ओके, और फिर के ई पता लग गया तो के ई को यहाँ लिखकर आ, ये निकाला, क्या चीज़ निकाला, के प्राइस निकाला, और फिर मैंने प्रीमियम निकाल लिया। और बोले दोनों में से पूछ क्या रहा लास्ट वाला पॉइंट, लास्ट वाला पॉइंट पूछ रहा है हमसे कि आईसीएल को, आईसीएल को परचेस करना भाई, नेगोशिएशन करना, आईसीएल मतलब परचेसिंग कंपनी, तो क्या कौन सा मेथड अच्छा है, इससे प्रीमियम आ रहा, आईसीएल कौन सी कंपनी है सर, ये है, इससे प्रीमियम आ रहा 49% और डिविडेंड ग्रोथ से प्रीमियम आ रहा 27, तो आईसीएल कम से कम देना चाहेगी, तो बोले ये वाला मॉडल अच्छा है, डिविडेंड ग्रोथ मॉडल। ठीक।
चले आगे। यस, ये क्वेश्चन अच्छा, क्वेश्चन नंबर 40 के नाम से तो बच्चे वैसे भी परेशान रहते। क्वेश्चन नंबर 40, चलो सर बात करें क्वेश्चन नंबर 40, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 40, तो रिवीजन लंबा नहीं चला गया, क्या करे, ऑप्शन है कि कुछ? अगर मैं चार पाँच चार घंटे में भी ख़त्म नहीं कर पा रहा हूँ तो मैं कुछ नहीं कर सकता यार। मैंने सारे ही क्वेश्चंस कवर कर रखे, मैंने आपको पहले भी बोला था। बोल रहा एएफसी लिमिटेड एक्वायर किसको करना चाहते हैं हम? BCD limited. The share issue by two company, और इसके नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं? 10 लाख, और इसके नंबर ऑफ शेयर्स है 5 लाख। अच्छा क्वेश्चन है, बच्चों की बैंड बज गई इसमें। Calculate the increase in value of BCD Limited resulting from the acquisition on the basis of following condition. बोल रहे जो BCD Limited है इसकी वैल्यू में इंक्रीज कितना होगा ये बता दो। अभी ग्रोथ रेट कितना है? 7%, और इसको कंसीडर करके ग्रोथ रेट कितना है? 8%। तो समझ गए ना आप, पहले पुराने वाले और प्राइस भी दिया ही होगा, यस, इसका BCD का मेन फोकस करना 20 रुपए, तो पहले पुराने वाले ग्रोथ से क्या निकाल लेना, केई, और केई को यूज करके फिर नया वाला प्राइस निकाल लेना। ऐसा किया है, अभी किया था जस्ट। अच्छा, और डिविडेंड भी दे दिया, कितना डिविडेंड दिया? 0.6। बीसीडी की वैल्यू में कितना बढ़ेगा ये निकालना परसेंटेज रुपीस। तो सर हो जाए क्या? चलो हो जाए, बस बात खत्म। पहले पॉइंट में यही तो बोला उसने, कैलकुलेट द इंक्रीज। ठीक है सर, तो हम एक काम करते हैं, पहले डी वन, पहले क्या निकाला केई, और इस केयू को यूज करके प्राइस निकाल लिया 20। तो बताओ कितने रुपए से बढ़ गया बीसीडी? सर पहले प्राइस था 30 रुपए, अब है, पहले बीस था 20 पुरानी ग्रोथ से, और अब हो गया 30, और नंबर ऑफ शेयर्स 5 लाख है, तो 50 लाख से वैल्यू इंक्रीज हो गई। तो समझाने वाली बात थी। ये वाला पॉइंट रिपीट हुआ है, ऐसे 3-4 क्वेश्चंस हो गए, तो ये वाला point important. Point number 2, on the basis of aforesaid condition calculate the gain और loss to shareholder of both the company if AFC were to offer 1 share for every 4 share. मतलब यार 0.25 इज टू 1, क्या दिक्कत, गेन और लॉस निकाल सर, ये एमपीएस में निकालना कि एमपीएस में तो हो जाएगा ये तो।
पोस्ट मर्जर तो निकालना पड़ेगा ना यार, तो पोस्ट मर्जर निकालना पड़ेगा, पोस्ट मर्जर ईपीएस निकालना पड़ेगा कि एमपीएस निकाल। ईपीएस की तो कुछ इंफॉर्मेशन ही नहीं है, तो पोस्ट मर्जर हम एमपीएस निकाल रहे हैं। कैसे निकाल रहे हैं? बोले दस लाख इंटू सौ, यस पोस्ट मर्जर, और पाँच लाख इंटू तीस, सर तीस क्यों आया? बोले शेयर का प्राइस बढ़ जाएगा। और टोटल किया तो हमारा आंसर आ गया वन जीरो टू पॉइंट। यहाँ तक कोई दिक्कत है क्या? तो एएफसी का मर्जर से पहले प्राइस कितना था? हंड्रेड, अब हो गया वन जीरो टू पॉइंट। और बीसीडी का मर्जर से पहले था प्राइस ट्वेंटी और अब हो गया ट्वेंटी फाइव पॉइंट टू टू। याद रखना हमें स्वैप रेशो से मल्टीप्लाई करना। यहाँ इस क्वेश्चन को आईसीएआई ने किसी और तरीके से कर रखा, इक्विवेलेंट कोई और तरीके से कर रखा। सर वो कैसे कर रखा है? उन्होंने क्या किया, बोले यार ये कितने शेयर्स का है? चार। हाँ यार चार कितना था? हाँ चार शेयर का ना, चार के बदले में एक शेयर। तो देखा जाए, सुनो ना सुनो ना सुनो, ये जो प्राइस है ये एक्चुअल में इसके लिए बीसीडी के कितने शेयर सेक्रीफाइस हो रहे हैं? चार। तो उसने कहा कि इसको हम एज it is रहने देते हैं, बस इसको हम बीस इंटू चार कर देते हैं, सौ। अभी भी तो इक्विवेलेंट है, अभी भी इक्विवेलेंट है, वो भी गलत नहीं है। सिर्फ एकमात्र क्वेश्चन में वो ऐसा कर रहा और ऐसा तो हमको आता है। तो इक्विवेलेंट आप किसी भी तरीके से कर, या तो इसको इंटू फोर कर दीजिए या तो इसमें पॉइंट टू फाइव से मल्टीप्लाई, इक्विवेलेंट ही तो करना है। सर एग्जाम में कैसे करें? अगर याद रहेगा कि यार इस क्वेश्चन में इंस्टीट्यूट ने ऐसे किया है तो आप ऐसे कर सकते हो, बाकी इसमें कोई गुनाह नहीं है, आंसर सही, ठीक। और ज्यादा मन कर रहा तो इसमें इंटू फोर कर देना, पर जरूरत नहीं है यार, जैसा कर रहे थे वैसा। ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। और आगे कुछ बोला है कि पॉइंट नंबर वन हो गया था, last point number three, calculate the gain to the share holder of both the companies. फिर से निकालना है गेन। अगर एएफसी बाईस रुपए दे रहा है बीसीडी के शेयर होल्डर तो ये तो सीधा सीधा है। बीसीडी के शेयर का प्राइस कितना है? ट्वेंटी, और हम कितना दे रहे हैं? ट्वेंटी टू, तो सीधा सीधा बीसीडी वाले को तो दो रुपए का फायदा। इस बार स्टॉक डील नहीं, इस बार कैश में हो रहा है। ठीक है सर, सीधा सीधा बीसीडी वालों को तो दो रुपए का फायदा हो गया। अब बात और सुनो, यहाँ कौन सा डील है? कैश। बीस रुपए पकड़ो, काम खत्म। हमारे शेयर जितने थे उतने ही रहे, पर पैसे आएंगे कहां से? तो बोले प्राइस अर्निंग रेशियो एएफसी का चेंज नहीं होगा तो पोस्ट मर्जर एमपीएस निकाल लेंगे। ईपीएस यहां दिया, ईपीएस कितना है? आठ रुपए, और बीसीडी का ईपीएस कितना है? दो रुपए पचास पैसे। तो अर्निंग कंबाइन कर लेते हैं, वही किया होगा उन्होंने, उन्होंने कंबाइन कर लिया अर्निंग। बोले यार इसका अर्निंग ये तो हमारा है और सामने वाले का भी हमारा।
अब यार अब सुनना ध्यान से, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, हमने बीसीडी को खरीदा पैसे देकर पाँच लाख इंटू ट्वेंटी टू, तो इतना पैसा हमारे जेब से गया कैश। अगर इस कैश को हम बीसीडी को खरीदने में नहीं लगाते तो इस कैश को कहीं और यूज करते, और यूज करते तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कितना है दस परसेंट। अब वो दस परसेंट का मेरा इनकम नहीं होगा, इसलिए मैं कहता हूं कि टोटल अर्निंग बीसीडी को खरीदा तो टोटल अर्निंग ये हो गई, लेकिन एक कॉस्ट हमारा ये भी, फिर से शब्द यूज करूं, अगर हम बीसीडी को नहीं खरीदते तो हमारा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट होता टेन परसेंट। ये पैसा हमने बीसीडी को खरीदने में लगा दिया, इस बार शेयर्स में डील नहीं हो रहा, पैसे दे दिए तो पैसे दे दिए वो कहीं और लगे थे, उसको उठाकर इधर लगा दिए, तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है, तो वो मैंने माइनस कर दिया। तो अब ये आ गए अर्निंग पोस्ट मर्जर, और नंबर ऑफ शेयर्स तो उतने ही रहेंगे, तो पोस्ट मर्जर ईपीएस आ गया आठ रुपये पच्चीस पैसे, प्राइस अर्निंग रेशो से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया एक सौ। और पहले कितना था सर? पहले सर प्राइस अर्निंग रेशो कैसे निकाला ये तो निकाल लोगे आप, कोई दिक्कत नहीं। तो पहले कितना था? पहले था हंड्रेड, अभी एक सौ तीन, तो यहाँ three point one two five का गेन हो। अच्छा क्वेश्चन है, देखा जाए सर इसमें कुछ अजीब सी बात है कि कोई भी अजीब सी बात नहीं लगी मुझे, क्वेश्चन अच्छा है, बाकी अच्छा, मजा आया सर इस क्वेश्चन में, अच्छा क्वेश्चन है, मैंने पहले ही बोला। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स पढ़े जी। C and P both companies operate in same industry, decided to merge and form a new entity S Limited. ये कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है स्टेट। बोले सी और पी लिमिटेड दोनों कंपनी अलग अलग है, और बोले दोनों मिलकर एक नई कंपनी है, ऐसा लग रहा है मुझे, पर ऐसा एक्चुअल में नहीं है। एग्जाम एमटीपी में डाला अप्रैल दो हज़ार इक्कीस का क्वेश्चन, और यहाँ C limited, P limited, annual earning, profit after tax दिया, नंबर ऑफ शेयर्स दिया, प्राइस अर्निंग रेशियो दिया, merger will be affected by means of swap ratio, ठीक है, स्टॉक डील। अब यहाँ बोला तीन शेयर इश्यू करेंगे हम एक के बदले में, तो भाई ये हो गई परचेसिंग और ये है वेंडर। अब क्वेश्चन सिंपल हो तो ठीक है, क्या हमें post merger number of shares निकल सकते हैं? यस, सेवन थाउजेंड अगर जरूरत पड़ी तो। बस एक चीज पर गड़बड़ देखा, after the merger it is expected that due to synergy effect annual earning are expected to आठ percent higher than sum of earning of two companies individual. बोले दोनों की अर्निंग को जोड़ देना, जोड़ दिया सर दस हजार और पांच हजार आठ सौ, और बोले जितनी अर्निंग है उससे आठ परसेंट ज्यादा कर लेना।
ज़्यादा कर लिया तो ये आ गया अर्निंग एनर्जी मिलाकर, ठीक है। और बोले प्राइस अर्निंग रेशियो जो रहेगा वो लेना average price earning ratio of two company before the merger. मतलब सर इन दोनों का एवरेज कर देंगे कि यही तो बोला है, इन दोनों का एवरेज कर देना, तो सर एवरेज कर दिया और ये क्या आ गया पोस्ट मर्जर ईपीएस एवरेज करने से आ गया पोस्ट मर्जर, ठीक है। और ये बात और क्या पूछ, evaluate the extent to which to which share holder of P limited will, बताओ पी लिमिटेड के शेयर होल्डर पी लिमिटेड का पहले एमपीएस कितना था? सर पी लिमिटेड का पहले एमपीएस था 58, अब कितना हो गया 65.28। इक्विवेलेंट निकाल रहे हैं ना, ये है पी लिमिटेड। पहले पी लिमिटेड के एंगल से बात करो बोल रहा है, पी लिमिटेड ये है, इसका ईपीएस पहले कित-, एमपीएस कितना था 58, अब इक्विवेलेंट निकाल लिया तो इतना, तो क्या गेन हो रहा है? यस 7.8। तो ये भी क्वेश्चन थोड़ा सा अलग था। हाँ ये क्वेश्चन जितने भी करवा रहा हूँ सब आप ये ना समझो कि मैं रिपीट क्वेश्चन करवाते जा रहा हूँ, सब क्वेश्चन, सारे क्वेश्चंस अलग अलग। हे भगवान ये कैसा क्वेश्चन, जबरदस्त क्वेश्चन नहीं दिख रहा आपको? क्वेश्चन नंबर 33, क्या ये बहुत बड़ा क्वेश्चन होगा? 100%। दो क्वेश्चन है, करवाऊंगे छोड़ दूं? तो जब इतना करवा चुके हो, इतना टाइम हमारा बर्बाद कर चुके हो, 5-10 मिनट में कुछ होने वाला नहीं है, करवा दो सर, चलते। इतना कहानी तो नहीं पढ़ सकता, काम काम की चीजें पढ़ता हूँ। तो बोले एक कंपनी है डिस्ट्रेस लिमिटेड, क्योंकि क्वेश्चन मेरा पढ़ा हुआ है और आपका भी पढ़ा हुआ होगा, क्योंकि इसको पढ़ने में कम से कम आधा घंटा निकल जाएगा समझने में, उतना टाइम हमारे पास नहीं, तो मैं इसका क्रक्स आपके सामने रख। तो एक कंपनी है डिस्ट्रेस लिमिटेड और फाइनेंशियल डिफिकल्टीज है। अब डिस्ट्रेस लिमिटेड क्योंकि बंद होने वाली है तो इसी कंपनी का कोई मैनेजमेंट, जनरली कोई कंपनी बंद हो जाती तो उसी का मैनेजमेंट खरीद लेता है, उसको मालूम है यार मैं तो चला लूंगा, तो इसका मैनेजमेंट सोचता है क्यों ना इस डिवीजन को मैं ही खरीद लेता हूँ, बाई आउट कर लेता हूँ, बाई आउट बोल रहा है, लेवरेज बाई आउट नाम है इसका, बोले इसको हम खरीद लेते हैं।
क्या नाम है जो पर्सन खरीद रहा है उसका नाम है, उसका नाम है मिस्टर स्मिथ। तो भाई मिस्टर स्मिथ है पैसे? बोले यार पैसों की ही तो दिक्कत है, तो हमें, हमको इसके लिए बहुत सारा पैसा लगेगा और पैसा के लिए हम वेंचर कैपिटलिस्ट के पास चले गए। और वेंचर कैपिटलिस्ट कौन होते हैं? जो इतने रिस्क, क्योंकि कंपनी में लॉस चल रहा भाई, तो वेंचर कैपिटलिस्ट बोलते हैं हम पैसा लगाने को तैयार है, बदले में हमें इक्विटी चाहिए, बदले में हमें इंटरेस्ट, मतलब कुछ भी बोल सकते हैं। ठीक, एक वेंचर कैपिटलिस्ट है वेनकैप, जो बोलता है चलो जी आप बाई आउट कीजिए, हम इसको फाइनेंस करने को तैयार हैं। और डिस्ट्रेस लिमिटेड जो है वो बेच, वो बोल रहा है डिस्ट्रेस लिमिटेड बिकने को तैयार है कितने में, 180 करोड़। 180 करोड़ चाहिए भाई मिस्टर स्मिथ, कुछ पैसे हैं आपके पास? तो मिस्टर स्मिथ बोलता है साहब ऐसा है कि हमको और 180 तो सिर्फ उसको खरीदेंगे, और मिस्टर स्मिथ ये बोल रहे हैं 85 करोड़ और लगेगा। क्यों? क्योंकि इसको लायक बनाया जाए। तो टोटल पैसों की कितनी जरूरत है? बोले X one eight zero plus eighty five, total पैसों की जरूरत है टू सिक्सटी फाइव करोड़। बोले लाएँगे कहाँ से? बोले देखो ऐसा रहेगा कि मिस्टर स्मिथ बोलता है कि भाई देखो 60 करोड़ तो मेरे पास रखे हुए हैं, ठीक, मैं लगा दूँगा, बदले में नो डाउट मैं इक्विटी ही लूँगा। अब वैन कैप बोले आपको सारा लगाना पड़ेगा। बोले चाहिए कितना? बोले चाहिए 265, उसमें 60 तो बचा हुआ बोले आप लगाइए। तो वैन कैप भी बोल रहा ठीक है इक्विटी के रूप में इतना लगाएँगे, डिबेंचर के रूप में इतना लगाएँगे और 8% लोन के रूप में इतना लगाएँगे। और इसमें आपका अटैच है वारंट। वारंट का मतलब, वारंट का मतलब डिबेंचर, वारंट का मतलब इन्होंने बताया है कि डिबेंचर पे आपको ब्याज देना पड़ेगा, डिबेंचर का पैसा भी वापस करना पड़ेगा, पर एक वारंट है और उस वारंट को हम कभी भी शेयर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, ऐसा कुछ बताया। कितने साल बाद वो बताएगा। बोले जो वारंट है डिबेंचर का तो आपको पैसा वापस करना पड़ेगा, ऐसा नहीं है कन्वर्टिबल डिबेंचर नहीं है। आप बच्चे ना इस क्वेश्चन को समझते ही गलत है, बोलते कन्वर्टिबल डिबेंचर है, कन्वर्टिबल डिबेंचर नहीं है, डिबेंचर अलग है और वारंट अलग है, मतलब इसी के साथ अटैच है। इसका तो भाई साहब मिस्टर स्मिथ आपको पैसा देना ही पड़ेगा। वो जो वारंट है डिबेंचर उसको कभी भी आप शेयर्स में कन्वर्ट कर सकते, ठीक है। 4 साल बोले शेयर्स में कन्वर्ट कर लेना और आपको 120 रुपए के हिसाब से शेयर्स मिल जाएगा, पैसे देने पड़ेंगे उसके, ऐसा नहीं। और जो लोन है, लोन उसको रिपेबल करना, लोन कौन सा, ये वाला, बोले सीधा सीधा 8 साल बाद रिपे कर देना। और जो डिबेंचर है वो इक्वल इंस्टॉलमेंट में रिपेमेंट होगा और कितने साल में, 6 साल में। ये इक्वल इंस्टॉलमेंट निकालना आपको आना चाहिए तभी काम होगा। उस पर इंटरेस्ट का कैलकुलेशन बहुत खेल है यार इस क्वेश्चन।
मिस्टर स्मिथ वो का टारगेट है कि हम डिविडेंड प्रपोज करेंगे किसी भी हालत में जो डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट है चार साल का 12.5 परसेंट से ज़्यादा डिविडेंड नहीं देंगे। और ईबीआईटी दे रखा है एस्टिमेटेड। ठीक है सर, मांग क्या आ रहा है सर, अभी बात कर रहे हैं ना, टैक्स का रेट है थर्टी फाइव परसेंट जो पाँच छः साल तक चेंज नहीं होगा। बोले अब वैन कैप से फंड चाहिए मुझे, वेंचर कैपिटलिस्ट से फंड चाहिए। तो अब हम मिस्टर स्मिथ को बता रहे हैं कि सुनो सुनो वैन कैप प्लीज हमें पैसे दे दो, आपको विश्वास नहीं होगा, हम आपको बता रहे हैं कि जो हमारा अभी बुक वैल्यू है इक्विटी का, उससे आने वाले चार साल बाद हर साल बीस परसेंट से बढ़ेगा, ट्वेंटी परसेंट का ग्रोथ हो जाएगा। लगाइए पैसा यार, आज जो बुक वैल्यू दिख रहा, आज जो नेटवर्थ दिख रहा, नेटवर्थ बोलूं, नेटवर्थ वो देखना चार साल बाद ट्वेंटी परसेंट से ऊपर चला जाए, हर साल नहीं, चार साल बाद ट्वेंटी परसेंट से ऊपर। आगे बढ़ते हैं, यहाँ लिखा नहीं पर एनम, देखते हैं क्या होगा। ऑल्दो वैनकैप है सोन दे, हाँ हालाँकि वैनकैप जो है वो पैसा लगाने को तैयार है, पर भाई साहब इस मिस्टर स्मिथ ये जो ग्रोथ आप बोल रहे हो ना कितना ट्वेंटी परसेंट, इस पे थोड़ा सा शक है, ट्वेंटी परसेंट सही है कि नहीं। इसके अलावा वैनकैप जो शेयर वारंट है, कन्वर्टिबल वारंट, वो दस दे रहे थे। दस कहाँ लिखा था, यहाँ कहीं लिखा था कि दस शेयर्स में कन्वर्ट कर, हाँ यहाँ लिखा था, एक वारंट दस शेयर्स में कन्वर्ट हो रहा, तो वैनकैप बोल रही कि भाई साहब आपको अठारह शेयर्स देने पड़ेंगे, एक वारंट के अठारह। क्वेश्चन पढ़ना, मैंने इतने कम समय में आज तक क्वेश्चन नहीं पढ़ा जो अभी पढ़ा हूं। मांगा क्या बात करें, आपको डिटरमाइन करना है क्या वाकई ग्रोथ रेट बुक वैल्यू में बीस परसेंट का होगा पर ईयर, यहां लिख दिया बीस परसेंट पर ईयर, मैं वही सुनना देखना चाहता था। और आपको ये भी पूछा जा रहा है कि वो जो डिमांड कर रहा है ना कि नहीं हमको दस शेयर नहीं हमको अठारह शेयर चाहिए, तो क्या उसकी डिमांड को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। सबसे पहले हमको निकालना पड़ेगा बुक वैल्यू, मतलब नेटवर्थ। और नेटवर्थ कैसे निकलता है sir, share capital plus reserve and surplus या रिटर्न अर्निंग। अब यार शेयर कैपिटल में तो ठीक है, अब रिटर्न अर्निंग कैसे निकालेंगे, क्योंकि वो बोल रहा है कि जितना कमाते हैं हर साल हम डिविडेंड भी देंगे, कितना 12.5 परसेंट बचा हुआ बचा लेंगे। तो हमको देखना पड़ेगा ना यार, शेयर कैपिटल में रिजर्व निकालना पड़ेगा, हर साल का रिटर्न अर्निंग निकालना पड़ेगा, और रिटर्न अर्निंग के लिए हमें स्टेटमेंट बनाना पड़ेगा, और चार ही साल का बनाएंगे सर। क्यों? क्योंकि चार साल बाद प्रॉब्लम किस में प्रॉब्लम है, बोले चार साल में बीस बीस परसेंट का ग्रोथ होगा, तो चेक करने के लिए कि वाकई ग्रोथ होगा कि नहीं होगा।
ये स्टेटमेंट क्यों बना रहा हूँ? सिर्फ रिटर्न अर्निंग निकालने के लिए। ईबीआईटी दिया हुआ है, तो डिबेंचर इंटरेस्ट कैसे है उसके लिए तो भाई साहब आपका वर्किंग नोट बनाना पड़ेगा। और ये देखो टोटल कितना है 22.50 करोड़ और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है 9%, 6 साल। तो हम प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर निकालेंगे, क्यों? क्योंकि हमें इंस्टॉलमेंट अमाउंट निकालना, इंस्टॉलमेंट। तो हर साल इसमें इंक्लूडिंग इंटरेस्ट, हर साल इतना इंस्टॉलमेंट है और इस पे इसमें इंटरेस्ट भी है, इसमें प्रिंसिपल भी है। तो इंटरेस्ट कितना, तो बोले 22.50 करोड़ का 9% निकाल लो। तो बोले ये जो इंस्टॉलमेंट जा रहा है उसमें इंटरेस्ट का इतना पोर्शन है और बचा हुआ प्रिंसिपल का। सर इंटरेस्ट क्यों अलग कर रहा है? क्योंकि वो स्टेटमेंट में लगेगा। अब ये जो प्रिंसिपल है, अगले बार अब मैं बैंक से पूछूँगा कि भाई कितना बकाया, तो उसमें से ये प्रिंसिपल में से टोटल आउटस्टैंडिंग में से ये माइनस कर देंगे, बोले अब इतना आउटस्टैंडिंग है। अगली बार जो इंटरेस्ट लगेगा वो इस पे लगेगा, इस पे लगेगा 9%। फिर वही है ये इंस्टॉलमेंट, इस तरह से काम होगा। ये किया हुआ है लीजिंग वगैरह या हाई परचेस करके टॉपिक है उसमें किया, तो रिवीजन में तो बनता नहीं है क्वेश्चन। तो सर ये इंटरेस्ट हो गया क्या, और ये वाला इंटरेस्ट यहाँ से माइनस किया। सर ये क्वेश्चन आने की उम्मीद ना के बराबर, पर क्या करना पड़ेगा? हाँ, इसलिए कि मैं ये कहता हूँ कि कुछ नहीं छोड़ा, सब करवा दी, इसलिए करवा रहा हूँ। आने की उम्मीद नहीं है पर करो, क्योंकि नई चीज है। सर लोन पे इंटरेस्ट तो ईबीटी आ गया, टैक्स माइनस के अर्निंग आफ्टर टैक्स आ गया, और जितना अर्निंग आफ्टर टैक्स है उसका 12.5% क्या दिया जा रहा है, डिविडेंड। तो सर रिटर्न अर्निंग आ जाएगा, यस। अब देखो ये आ गया रिटर्न अर्निंग। ऐसे ही हर साल का मैं रिटर्न अर्निंग निकालूँगा और इसको इसके साथ जोड़ूँगा, यहाँ जो आएगा उसको यहाँ, यहाँ जो आएगा इसको ये आ गया, ये आ गया रिटर्न अर्निंग। कोई दिक्कत है? अब मैं ग्रोथ निकालने की कोशिश करूँ, कहाँ गया भाई? पहले बुक वैल्यू ऑफ इक्विटी कितना था सर? 60 करोड़ तो मिस्टर स्मिथ के पास था इक्विटी और वैन कैप के पास था 22.50। तो पहले इक्विटी था 82.50 और अब इक्विटी रिटर्न अर्निंग ये है, निकाला होगा ऊपर, और ये इक्विटी तो जितना की उतना है, तो बुक वैल्यू नेटवर्थ पहले ये था, नेटवर्थ अब ये हो गया। तो कंपाउंडेड ग्रोथ निकाल सकते हो क्या? यस, और ये आता है आपको आंसर आ गया 23.96%। It means mister Smith Venkap को बोल रहा था 20% का ग्रोथ और है एक्चुअल में 23.96% पर एनम। सर इस क्वेश्चन को छोड़ सकते कि छोड़ सकते?
पर मैं अपनी ड्यूटी पूरी। दूसरी बात उससे पूछा गया था अगर एक वारंट के बदले में 18 शेयर्स मिल जाते तो क्या आप एग्री हो? तो मिस्टर इन्होंने कहा देखो अगर मिस्टर स्मिथ एक्सेप्ट कर लेता ये डिमांड तो अभी मिस्टर स्मिथ के पास 6 करोड़ शेयर्स हैं, वैन कैप के पास अभी 2.25 करोड़ शेयर्स है, और अब इनको 18 शेयर्स जो डिबेंचर है उसके 18 शेयर्स के हिसाब से उनके पास 4.05 करोड़ शेयर्स और हो जाएगा। अठारह एक डिबेंचर पे 18 शेयर्स, ठीक है, तो उसके हिसाब से 6.30 करोड़, 6.30 करोड़ शेयर्स, क्या इनका कंट्रोलिंग इंटरेस्ट चला जाएगा? यस, जितना स्मिथ के पास है उससे ज्यादा वैन कैप के पास हो जाएगा शेयर्स। ठीक है सर, तो एक्सेप्ट करना चाहिए कि नहीं? बोले एक्सेप्ट नहीं करना, रिजेक्ट कर देना चाहिए। ठीक है, कुछ पावर कट का इश्यू है, एक क्वेश्चन प्लीज आप कर लेना, क्वेश्चन नंबर 36 सिंपल और डिम्पल वाला कर लेना, आ सकता है एग्जाम। एक ही होमवर्क दे रहा हूँ और ये आइए सिंपल क्वेश्चन है, मुझे नहीं लगता कि दिक्कत है, मैं क्लास ओवर कर रहा हूँ, नहीं तो फिर आज क्लास अपलोड नहीं हो पाएगी, कुछ टेक्निकल इश्यू आ रहा है। Thank you so much, bye bye. Sir merger का वीडियो, मर्जर का वीडियो कल आ जाएगा, आई होप कल आ जाए, और टेस्ट कल आखिरी वीडियो रहेगा तो टेस्ट भी अनाउंसमेंट हो जाएगा। Thank you so much, bye bye.